ये स्टोरी है एक ऐसे बंदे के बारे में जिसने कि अपने लास्ट पंद्रह साल में कुछ नहीं किया, सिर्फ पूरे दिन सोने के अलावा, और इसी वजह से उसको लेज़ी प्रिंस का टाइटल मिल जाता है। पर वो जब उठता है, अपने आप को मोटिवेट करता है, अपने आप की रियल पोटेंशियल को पहचानता है, तो वो बन जाता है सबसे स्ट्रॉन्गेस्ट स्वॉर्ड्समैन। तो इसमें स्टोरी में क्या होगा हम जानने के लिए पूरी वीडियो लास्ट तक देखना। और मैं थोड़ी सी आप लोग को एक इन्फॉर्मेशन देना चाहता हूँ कि यहाँ पे हमें हमें जितने बंदे देखते हैं उसमें से सिर्फ एट परसेंट लोग ही सब्सक्राइब करते हैं, बाकी नाइन्टी टू परसेंट लोग सब्सक्राइब नहीं करते। तो अगर आपने सब्सक्राइब नहीं किया तो आप सब्सक्राइब कर लीजिए, क्योंकि ऐसी अच्छी अच्छी वीडियोस हमारे पास आती रहेंगी, हमारे चैनल पर डलती रहेंगी। अब हम स्टार्ट करते हैं। स्टोरी की स्टार्ट होती है, हमें एक बंदा बताता है कि बहुत समय पहले हमारे विलेज में एक अजीब सा बंदा आता है जिसको पहली बार में ही देखकर उसको कोई पसंद नहीं करता है। उसकी आंखें ऐसी लग रही थी कि उसने बहुत ही बुरा टाइम को फेस किया हुआ है। पर्सनली मैं चाहता था कि वो हमारे गांव में ना रहे और यहाँ से जल्दी से जल्दी चला जाए, पर हमारे जो विलेज के चीफ थे उसने उस स्ट्रेंजर को वेलकम किया हमारे विलेज में, और दूसरों की तरह ही मुझे भी अपने चीफ की बात माननी पड़ी और मैंने अपने आप को समझा लिया कि मैं उस बंदे को कुछ गलत चीज़ें ना बोल दी। और दिखाया जाता है कि चार दिन बीत चुके हैं उस बंदे को यहाँ पर हमारे विलेज में सेटल हुए, और वो बहुत शांत रहता है, ऐसा लगता है कि वो एग्जिस्ट ही नहीं करता है। और कुछ कपल हैं ग्रुप विलेज के जो कि उसके बारे में बहुत क्यूरियस है कि वो कैसा बंदा है, बट मुझे पर्सनली उसके अंदर थोड़ा सा भी इंटरेस्ट नहीं है। जिसके बाद दिखाया जाता है कि हफ्ते बीत गए और दस दिन बीत गए वो बंदे को विलेज में आए हुए, और अभी भी मुझे नहीं पता है कि वो किस तरह का बंदा है और वो किस तरह का काम कर रहा है। पर अगर कुछ छोटे बच्चों की बात माने जो उन्होंने उस बंदे को सीक्रेटली देखा था, तो वो बताते हैं कि वो एक प्रैक्टिस करता है शॉट को हर दिन लगातार उसी तरह से जैसे जब से वो आया वैसे वो कर रहा है, और ऐसा लगता है कि वो बहुत ही कॉम्प्लिकेटेड पाथ से गुजरा है और साथ ये सच में उसके लिए काफ़ी बुरी है। पर मुझे उसके अंदर अभी बिल्कुल इंटरेस्ट नहीं है। पर और दिखाया जाता है कि एक और महीना बीत गया है अब उसके यहाँ पर रहते हुए, और वो जो बंदा है वो अभी भी अपनी प्रैक्टिस को जारी किया हुआ है अपने यार्ड में। और मैं आज उसको जा रहा हूँ देखने कि वो क्या करता है, और मैं उसको कुछ बोलूँगा और चला आऊँगा देख करके। और फिर ऐसे दिखाया जाता है कि और महीने बीतते चले जाते हैं और वो बंदा बिल्कुल चेंज नहीं होता, वो अपनी ट्रेनिंग हमेशा जारी रखता है। और कुछ लोग कह रहे हैं कि वो प्लान कर रहा है अपना रिवेंज लेने का, कुछ कह रहे हैं कि वो एक ऐसा फॉलन नाइट है जिसे अबेंडन कर दिया गया, कुछ लोग कह रहे हैं कि वो एक मर्सरी है जिसका बहुत नाम था, पर वो अब अपनी लाइफ को ऐसे नॉर्मल जीना चाहता है। पर ये सब मुझे रूमर्स ही लगते हैं, मुझे नहीं लगता कि वो ऐसा बंदा होगा। तो मैं डिसाइड कर रहा हूँ कि कल मैं उसको जा कर के देखूँ कि वो किस तरह की स्वॉर्डमैनशिप की ट्रेनिंग कर रहा है। उस बंदे को यहाँ पर आकर ट्रेनिंग करते हुए आधा साल हो चुका है और वो बंदे ने सिंगल डे भी अपनी ट्रेनिंग को मिस नहीं किया। और ये पॉइंट पर ये सच में बहुत हार्ड है कि आप उसके बारे में क्यूरियस ना हो। मैं देखना चाहता हूँ वो कितनी तेज ट्रेनिंग करता है, वो कितना स्ट्रॉन्ग है। मैं देखना चाहता हूँ कि उसकी ट्रेनिंग से उसकी स्किल कितनी अच्छी हुई है, वो जो इतना इफ़ेक्ट लगा रहा है अपनी स्किल में, और मैं वो कल जाकर जानकर ही रहूँगा। और दिखाया जाता है कि ये बंदा अगले दिन आया होता है और उसकी ट्रेनिंग को देख करके बहुत डिसअपॉइंटेड हो गया होता है और कहता है कि जो बंदे शॉर्ट के बारे में नहीं जानते वो इस बंदे को देख करके बहुत खुश हो जाएंगे, क्योंकि ये बंदा जानते नहीं है कि शॉर्ट को कैसे यूज़ करी जाती है। और ये बंदा जो है वो मुझे पागल नहीं बना सकता, क्योंकि मैंने एक शॉर्ट की स्टोर पर काम किया था और मैं इसको देखकर बता सकता हूँ कि ये गलत तरह की ट्रेनिंग कर रहा है, इसकी ट्रेनिंग का कोई फ़ायदा ही नहीं है। मतलब जो इसने इतना इफ़ेक्ट लगाया इतने सालों में, इतने पास्ट में इसके, वो सच में काफ़ी बेकार जाएगा इसकी ट्रेनिंग की वजह से। और इसके पास खुद का एक ऐसा रीज़न है, पर्सनल रीज़न, जो कि इसके पास्ट में है, जो कि शायद बहुत ही बुरा हुआ हो, जिसकी वजह से इसका हार्ट भी अब काफ़ी रोने को इग्नोर कर रहा है। और ऐसा लगता है कि ये अपने इफ़ेक्ट्स लगा करके अपनी प्रॉब्लम्स को सॉल्व करने की कोशिश कर रहा है। पर ये काफ़ी बेकार चीज़ है कि आप ऐसे बेकार सी प्रैक्टिस करते रहो जिसके बारे में आपको पता ही ना हो। और ये बंदा यहाँ से चला जाता है और बताता है कि इस यहाँ पर एक और नई फैमिली आ चुकी है हमारे विलेज में, एक रिटायर मर्सनी की, जो अपने बेटे और बेटी के साथ आए। इसकी बेटी का नाम है रीमा, जो इसके काफ़ी अच्छे बाल हैं और ये बिल्कुल एक एंजल की तरह हंसती है। मैंने अपने आप को समझा लिया है कि मैं इससे जाकर कल बात करूंगा, चाहे कुछ भी हो जाए। और दिखाया जाता है कि ये काफ़ी टाइम तक उसको लेटर लिखता है रीमा के लिए ये बंदा, और बताता है, और ये बंदा लेटर लिख रहा होता है और बताता है कि दो साल हो गए जब मैंने रीमा से पहली बार मिला था और मैंने उससे शादी कर ली, अब हम अपनी लाइफ को काफ़ी हैप्पीली जी रहे हैं। पर ये अभी भी बहुत स्ट्रेंज है कि वो बंदे ने अभी भी, मैं उस बंदे के बारे में सोचना बंद नहीं कर पा रहा हूँ, वो बंदा अभी भी अपनी ट्रेनिंग कर रहा होगा। और ये कम से कम पाँच साल बीत चुके हैं जब से वो बंदा हमारे विलेज में आया और लगातार ट्रेनिंग कर रहा है। उस बंदे ने एक दिन भी अपनी ट्रेनिंग को मिस नहीं किया, उसने अपनी शॉट को वापस वापस घुमाना जारी रखा है। वो जैसे ऑर्डर में कर रहा है वो वैसे ही करता है, हर दिन करता है। और मैं जाकर कल चेक करूँगा कि वो बंदा है भी कि नहीं।
और पाँच साल एक महीना और बीस दिन बीत जाते हैं वो बंदे को ट्रेनिंग करते हुए। फिर दिखाया जाता है पाँच साल चार महीने और फिफ्टीन डेज़ बीत जाते हैं और फिर दिखाया जाता है कि छः साल दो महीने अट्ठारह दिन बीत जाते हैं और फिर दिखाया जाता है छः साल नौ महीने और तीस दिन बीत जाते हैं। लेकिन ये बंदा अभी भी अपनी ट्रेनिंग कर रहा होता है और अब दिखाया जाता है कि रीमा ने अब एक बच्ची को जन्म दे दिया है जिसका नाम लूरा है और ये विलेज में सारे बंदे गैदर हुए हम लोग को कॉन्ग्रेचुलेशन करने के लिए, पर वो बंदा अभी भी अपनी ट्रेनिंग को कंटिन्यू रखा हुआ है और ये सच में सात साल दस महीने और बीस दिन हो चुके हैं उस बंदे को अपनी ट्रेनिंग करते हुए। और यहाँ दिखाया जाता है कि वो बंदा बारिश में भी अपनी ट्रेनिंग कर रहा होता है और ये ईयर भी अब बीतने ही वाला है, पर वो बंदा अपनी ट्रेनिंग कर रहा है। और अब दिखाया जाता है कि ये जो बंदा होता है, जो स्टोरी अभी तक हम लोग को एक्सप्लेन कर रहा होता है, अब उसकी एज भी काफ़ी हो गई है और वो कहता है कि वो बंदे ने अभी भी अपनी ट्रेनिंग को एकदम बंद नहीं किया। ये ऐसा लग रहा है कि जैसे कोई नेचर का लॉ हो, जैसे कि सुबह होती है और रात होती है, वैसे उस बंदे की ट्रेनिंग होती है और ख़त्म होती है। और ये सच में बहुत मीनिंगलेस है अगर वो अच्छे से ना कर पाया अपनी ट्रेनिंग। और दिखाया जाता है कि अब ये बंदा काफ़ी बूढ़ा हो चुका है और इसको इसके ग्रैंडसन ग्रैंडपा ग्रैंडपा करके उठाता है और ये बंदा उठ जाता है। तभी इसकी डॉटर लूरा आ जाती है जो कहती है कि फादर अब आपको बाहर जाना चाहिए और मार्केट से कुछ सामान लेना चाहिए हमारे लिए, जिस पे कि ये बंदा मान जाता है और बाहर जाने लगता है और कहता है कि आज जाकर मैं थोड़ा सा विलेज का राउंड ले लेता हूँ। और यहाँ पे दिखाया जाता है कि ये बंदा बोलता है कि आज काफ़ी अच्छा ब्यूटीफुल डे है। और यहाँ पर ये सारे बंदे अब इस बंदे को विलेज चीफ बोलने लगे हैं, मतलब कि इतना टाइम बीत चुका है कि ये बंदा एक नॉर्मल विलेजर से विलेज चीफ बन चुका है। और ये बंदा जा कर के राउंड ले रहा होता है और यहाँ पर उसी बंदे के घर के पास आ जाता है और कहता है कि थर्टी सेवन ईयर्स बीत चुके हैं और देखता है कि वो बंदा आज अपनी ट्रेनिंग रोक करके अपने शॉर्ट के पास सर लगा करके बैठा होता है जैसे कि वो मर गया हो। और दिखाया जाता है कि ये अपनी आंख अभी भी खोला हुआ है और इसने अपने अंत तक अपनी शॉट को अपने से दूर नहीं किया और मैं इसकी हेल्प नहीं कर पाया और ये बहुत लंबा टाइम बीत चुका है। और यहाँ पर ये बंदा उसकी शॉट को लिटाता है और कहता है कि जब इसका ऑरा इसके हट जाएगा शरीर से, तब मैं इसकी आंखों को बंद करके इसके लिए हमेशा के लिए इसको रेस्ट इन पीस कर दूंगा, जिससे कि अब अपनी लाइफ पीस में जी सके। एक बच्चा अपने सपने से डर कर उठ जाता है और कहता है कि ये कैसा ड्रीम था। और उसी के बाद सीन शिफ्ट होता है और हमें ये यहाँ पर एक किंगडम का सीन दिखाया जाता है जिसका नाम होता है फेरेला किंगडम। और इसके बारे में बताया जाता है कि फेरेला किंगडम की लोकेशन साउथ पार्ट के हाईले किंगडम में बेस्ड है और ये काफ़ी फेमस है अपने कनेक्शन के बारे में, जो कि इसने अपने अगल बगल के किंगडमों से बनाकर रखा हुआ है। पर ये जगह उससे भी ज़्यादा फेमस है बैरॉन फिरला के बच्चों के बारे में कि उसके जो बच्चे और स्पेशली उसकी जो छोटी बेटी है जिसका नाम लेडी कायरल है, वो सिर्फ 11 साल की ही है और उसको ऑफिशियली टाइटल मिल चुका है सॉर्सरर का। और ये बात ये तीनों सोल्जर कर रहे होते हैं जो अपनी ड्यूटी पे होते हैं। और इसमें से एक बंदा बोलता है कि ऐसा मत कहना कि उसको फर्जी ही रॉयल फैमिली के द्वारा अपॉइंट कर दिया गया है। तो जिसपे कि ये बंदा गुस्सा कहता है कहता है कि मैं सच बोल रहा हूँ और तुमको नहीं पता वैल्यू के बारे में एक सॉर्सरर की। तो जिसपे ये बंदा बोलता है कि नहीं नहीं मुझे पता है सॉर्सरर की वैल्यू के बारे में, मैंने सुना है कि सॉर्सरर मैजिशियन से ज़्यादा रेयर और पावरफुल होते हैं। जिसपे कि ये बंदा बोलता है कि हाँ, और ये बंदा बताता है कि उससे भी ज़्यादा जो ये लेडी कह लिया उससे भी ज़्यादा बैरोन का पहला बेटा ज़्यादा फेमस है जिसका नाम है लॉर्ड आयरन, जो कि फर्स्ट सन है इस किंगडम का। और उसके बारे में ऐसा कहा जाता है कि उसको सब लेज़ी लॉर्ड कहते हैं क्योंकि जब से उसने अपनी माँ को खोया है बहुत छोटी उम्र में, तब से वो पंद्रह साल से सिर्फ सो ही रहा है और उसने कुछ नहीं किया है अपने बेड पे सोने के अलावा। और ये सच में काफ़ी बुरा होगा क्योंकि वो बंदे ने अपनी आँखों के सामने अपनी माँ को खोया था, तो ये उसके लिए होगा ही। और तभी वहाँ पे ये लोग चेहरा घुमाते हैं जहाँ पर ले, लेडी कैरल आ जाती है और अपनी माँ के साथ जिसका नाम अमेलिया है, और अमेलिया बैरॉन की सेकंड वाइफ है। और ये और कैरल बोलती है कि ये सब तुम क्या कर रहे हो अपनी ड्यूटी के टाइम पर, और गुस्सा करने लगती है इन सोल्जर्स पे। तो ये उनको माफ़ी मांगते हैं, कहते हैं कि प्लीज़ हमें माफ़ कर दीजिए। कैरल बोलती है कि तुम लोग को ये सब काम नहीं करना चाहिए ऐसी प्लेस पे, और तुम लोग को अपनी ड्यूटी को अच्छे से निभाना चाहिए, जिन पे इन तीनों सोल्जर्स के पसीने छूटने लगते हैं। और अमी और अमेलिया बोलती है कि चलो कैरल कैरल बहुत हो चुका है, अब इन लोग को रहने दो, मैं श्योर हूँ कि ये गलती ये लोग दोबारा नहीं करेंगे। और अमेलिया बोलती है कि मुझे नहीं पता कि तुम लोग क्या बात कर रहे थे, पर नेक्स्ट टाइम से ध्यान देना कि तुम अपनी प्राइवेट टॉक को जब ड्यूटी तुम लोग की ख़त्म हो जाए उस टाइम पर करो। और ये लोग यहाँ से चले जाते हैं, जिसपे कि ये लोग अपने सांस में सांस लेते हैं और बोलते हैं कि लेडी कैरल तो काफ़ी गुस्से वाली थी, मुझे लगा तो आज हम जाएंगे मर ही जाएंगे, पर ये अच्छी बात है कि वो बहुत इंटेलिजेंट है और लगता है कि जो फेरेला का स्टेट है वो अच्छे हाथों में जाने वाला है, जिसका नाम एरिन है। ये अपनी नींद से उठ जाता है और कहता है कि मैं आज क्यों सो नहीं पा रहा हूँ, नॉर्मली तो मैं बहुत जल्दी सो जाता था, पर आज मेरे लिए सोना क्यों बहुत मुश्किल हो रहा है, मैं तो पूरे दिन सोता रहता था, पर ये क्यों ऐसा हो रहा है, मैं ऐसे बेकार सपना क्यों देख रहा हूँ और ऐसा क्यों लग रहा है कि मैंने वो सपने को जिया हो। और मैं जब भी सोने की ट्राई करता हूँ मैं उस सपने में अपने पसीनों को सच में फील करता हूँ, मेरी बॉडी के हर मसल पूरी जैसी एग्जॉस्ट हो चुकी है, जैसे कि रियल लाइफ में उसी तरह वो पेन करती है और मोस्ट इम्पोर्टेंटली मेरी पूरी बॉडी कांप रही है दर्द से। और तभी यहाँ पर एक बंदा आ जाता है और ये बोलते हैं जो कि माय लॉर्ड आपको कुछ चाहिए, जो कि ये आयरन का एक सेवक होता है आयरन का, जिस पर आयरन इसे बताता है कि ये काफ़ी बियर्ड चीज़ें हो रही हैं मेरे साथ, मुझे एक शॉर्ट चाहिए। और ये बंदा सुनकर गए काफ़ी हैरान हो जाता है कि क्या शॉर्ट चाहिए। जिसके बाद सीन शिफ्ट होता है और हमें यहाँ पर एक हॉल का सीन दिखाया जाता है जो कि ट्रेनिंग हॉल होता है फेरियल फैमिली का। और यहाँ पर सारे लोग इकट्ठा हुए होते हैं ट्रेनिंग के लिए, जहाँ पर कुछ बच्चे भी आए होते हैं। और तभी यहाँ पर हमारा प्रिंस आ जाता है, जिसको सब लेज़ी प्रिंस बोलते हैं, जो कि अनाउंस होता है कि लेज़ी प्रिंस यहाँ पर आ चुके हैं ट्रेनिंग हॉल में। और इस लेज़ी प्रिंस का नाम आयरन है। और यहाँ पर ये एक शॉर्ट को अपने लिए चुनने लगता है, जिसको देखकर कि ये गार्ड बोलते हैं कि ये बंदा यहाँ पर सडनली क्यों आ गया, क्या ये प्रॉबेबली यहाँ पर ट्रेनिंग करने आया है और ये सच में पॉसिबल तो है ही नहीं। और उसको देखो तो, और यहाँ पर ये शॉर्ट चुनने लगता है आयरल, तो उसका जो कि असिस्टेंट होता है और सर्वेंट होता है वो बोलता है कि यंग मास्टर जो शॉर्ट है ये वुडन शॉर्ट की तरह नहीं है सेम, ये डिफरेंट है टाइप में, साइज़ में और लेंथ में, तो आप प्लीज़ ये ठीक रखिएगा और ये बात अपने दिमाग में रखिएगा और तब अपनी शॉर्ट को चुनिएगा। और ये जो स्वॉर्डमैनशिप है ये एक आर्ट है जिसको कि आप थोड़े समय में नहीं सीख सकते हैं और आपको काफ़ी सारी चीज़ों से गुजरना पड़ेगा। जिस पर कि आर्यल बोलता है कि चलो ठीक है मैं ठीक हूँ, मुझे चुनने दो। जिस पर कि ये बंदा भी हैरान हो जाता है आर्यल को ऐसा देखकर पहली बार। और आर्यल जा कर के बहुत बड़ी शॉर्ट को ले लेता है जिसको वेट में भी काफ़ी बड़ी होती है, जिसको देखकर कि ये गार्ड बोलते हैं कि मैं ड्रीम तो नहीं देख रहा हूँ कोई, मुझे अपने आप को खींचना चाहिए कि क्या पता ये सपना हो, पर ये कोई सपना नहीं होता। और वो दोनों गार्ड लड़ने लगते हैं और ये और वो शॉर्ट को आर्यल चुन लेता है। और दिखाया जाता है कि आर्यल अभी शॉर्ट से प्रैक्टिस करने लगा, जिसको देख कर के उसका सर्वेंट भी काफ़ी हैरान होता है और कि ये इतनी अच्छी शॉट को कैसे स्विम कर रहा है। और यहाँ पर हमें दिखाया जाता है कि ये अपनी प्रैक्टिस को आर्यल जारी रखता है, जिसको देख कर के दो बंदे वहाँ खड़े होते हैं जो बोलते हैं कि मैंने ये एक्सपेक्ट नहीं किया था, ये काफ़ी हॉरिबल है। इसका मतलब है कि ये एक एक लेज़ी किड है जो कि हमेशा सोता ही रहता है पूरे दिन और कुछ नहीं करता, पर ये फिर भी इतना स्किल है स्वॉर्डमैनशिप में और इसके देखो प्रैक्टिस का तरीका, पर ये अचानक से क्यों डिसाइड किया है ट्रेनिंग करने का। तो इस, मैं बेट करता हूँ कि ये इसलिए है क्योंकि लॉर्ड गेरून ने, जिसको पूछता है ये बंदा कि क्या लॉर्ड गेरून ने क्या किया था, तो दूसरा बंदा बताता है कि पिछले महीने लॉर्ड गेरून जो नेबर हैं इस स्टेट के, उन्होंने बेइज्जती कर दी थी लॉर्ड एरिन के उनके मुंह पर ही। और तुमको पता है क्या हुआ था, मुझे याद है कि उसको सुनने के बाद भी लॉर्ड एरिन ने उसको कुछ भी नहीं बोला उसको जवाब देते हुए। और मुझे लगता है कि ये समय उन सबने जो भी हुआ, ये सब वही सोच रहे थे कि उसने कैसे उनके मुंह पर बेइज्जती कर दी, इसीलिए उन्होंने डिसाइड किया था अब अपने आप को ट्रेन करने का। और ये चीज़ सेंस भी बनाती है और ये अच्छी बात भी है। और ये दोनों बंदे जाने लगते हैं और कहते हैं कि चलो देखते हैं कि ये कितनी देर ये काम करते हैं, कि ये चीज़ जो भी कर रहे हैं ये प्रैक्टिस की कितने दिन चलेगी। और ये लगता है ऐसा कि तीन दिन, तो ये बंदा बोलता है कि नहीं ये सिर्फ तीस मिनट चलेगी, मैं बेट करता हूँ। जिस पर कि लॉर्ड एरिन का सर्वेंट सुन रहा होता है, कहता है कि ये कितने बेकार लोग हैं, कैसी बातें कर रहे हैं, हमारे लॉर्ड पूरी बातें इन लोग की सुन रहे हैं। और ये बोलता है लॉर्ड को कि मेरे लिए लॉर्ड ये जो स्वॉर्डमैनशिप है ये एक आर्ट है जिसके लिए आपको काफ़ी प्रैक्टिस करनी पड़ेगी और आपको काफ़ी सारी डिफ़िकल्टी फेस करनी पड़ेगी अगर आप अकेले ट्रेन करते हैं। इसीलिए मुझे अलाउ कीजिए कि मैं आपके लिए एक एक्सीलेंट ट्यूटर को ले आऊँ जो आपको सिखा सके और आप कल से ही अपनी ट्रेनिंग को स्टार्ट कर दीजिएगा। जिस पर कि ये बोलते हैं एरिन की नहीं रहने दो, मैं कि जब भी अपनी शॉट को घुमाता हूँ तो मेरी पूरी इंटायर बॉडी की मसल्स दर्द होने लगती है और मेरी आर्म्स ऐसे रहते हैं जैसे कि वो चिल्ला रहे हों दर्द के मारे, पर ये फिर भी मुझे क्यों पता नहीं खुशी देती है। और ऐसे ये ट्रेनिंग करते करते थक कर लेट जाता है और ऐसा लगता है कि मैं ऐसा फील कर रहा हूँ कि जैसे मैं मिट चुका हूँ और फिर खड़ा होकर ट्रेनिंग करने लगता है। और कहता है कि जब भी मैं ट्रेनिंग करता हूँ तो मुझे क्यों उस ड्रीम की याद आने लगती है, ऐसा लगता है कि कोई बहुत बड़ा सा चीज़ मेरे दिल पर रखा हो जो कि एक बर्डन टाइप का है। जब भी मैं अपने शॉट को घुमाता हूँ तो जो मेरी बुरी मेमोरीज होती हैं वो मेरे दिल से वैनिश हो जाती हैं और मेरा दिल एकदम क्लियर हो जाता है। इसीलिए मैं अपनी शॉट को घुमाना रोक नहीं सकता हूँ, मैं घुमाता रहूँगा। और यहाँ पर बहुत ज़्यादा ये एरिल कर रहा होता है जिस पर कि उसका सर्वेंट रोकता है और कहता है कि लॉर्ड आज के लिए बहुत हो गया, मुझको लगता है कि आज के लिए ये इतना काफ़ी अच्छा था और अब अंधेरे होने का टाइम हो गया है तो हमें चलना चाहिए। जिस पर कि एरिल कहता है क्या अंधेरा हो गया, तुम्हारा इससे क्या मतलब है। और तभी यहाँ पर बेहोश होकर के लॉर्ड एरिल गिर जाता है, जिस पर कि उनका सर्वेंट उसको पकड़ लेता है और कहता है कि आपने अपने आप को बहुत ज़्यादा आज पुश किया। और दिखाया जाता है कि अब थोड़ा सा शाम टाइप का सीन हो गया है। और यहाँ पर ये एरिल बोलता है कि तुम यहाँ पर मेरे लिए हमेशा क्यों खड़े रहते हो, आज तो तुम्हारी सारी काफ़ी मीटिंग थी पर तुम वहाँ पर नहीं गए और मेरे लिए पूरे टाइम यहाँ पर खड़े रहे, तुमने मुझे छोड़कर यहाँ से चले जाना चाहिए था। जिस पर कि ये सर्वेंट बोलता है कि आप ये क्या कह रहे हैं, मैं अपनी लॉर्ड को कैसे छोड़कर जा सकता हूँ, एक्चुअली मैंने आपको काफ़ी बार बुलाया काफ़ी लंबे टाइम से, पर आपने मेरी बात को नहीं सुनी। और बोलता है एरिल की और ये सर्वेंट बोलता है कि देखिए मैं यहाँ पर किसी को बुला लूँगा ये सबको यहाँ जगह को क्लियर करने के लिए, आप प्लीज़ मेरे साथ चलिए और रेस्ट करिए माय लॉर्ड। और ये ग्रेट है कि आपने ट्रेनिंग किया, पर आप अपने आप को बहुत ज़्यादा पुश मत कीजिए, जिसके एरल भी सुन करके मान जाता है और कहता है कि मुझे नहीं लगता कि अब मैं इसको और करूँगा। और यहाँ पे हमें दिखाया जाता है नाइट का सीन, जहाँ पे एरल अपने बेड पर लेटा होता है और बहुत दर्द से चिल्ला रहा होता है, कहता है मेरी पूरी बॉडी बहुत पेन कर रही है और ऐसा लगता है कि वो जो ड्रीम है वो मेरे पूरे शरीर को दर्द देने के लिए बार बार आता है। और ऐसा मैं बेट कर सकता हूँ कि मैं अब लग रहा हूँ प्रॉपरली आज सो नहीं पाऊँगा इस दर्द के कारण। पर पाँच मिनट बाद ही दिखाया जाता है कि एरल बहुत गहरी नींद में सो गया होता है, जिसको देखकर काफ़ी फनी सीन लग रहा होता है। और कुछ दिन बादों का सीन दिखाया जाता है जहाँ पर एरल होता है जो जल्दी जल्दी खाना खा रहा होता है और उनका सर्वेंट देखकर बोलता है कि मैंने आपको ऐसा कभी नहीं देखा कि आप आज भी ट्रेनिंग करने जा रहे हैं, जिस पे एरल बोलता है कि हाँ, जिस पर कि ये बंदे बोलते हैं, ये बंदा जो सर्वेंट होता है वो बोलता है कि जिस पे ये बंदा बोलता है कि आज भी आप ट्रेनिंग करेंगे, जिस पर कि एरल बोलता है कि हाँ। और एरल बताता है कि काफ़ी दिनों से मुझे वो जो अजीब सपना आता है वो मुझे हंट कर रहा है, इसीलिए मुझे अपनी बॉडी को सेटिस्फाई करने के लिए सेटिस्फाई करने के लिए ये ट्रेनिंग करनी होगी, मेरे पास कोई दूसरी चॉइस नहीं है शॉर्ट को घुमाने के अलावा। मुझे अपनी सारी चीज़ें पुट कर देनी होंगी अपनी ट्रेनिंग में और मुझे अपने माइंड को क्लियर करना होगा और मुझे अपने आप को फील प्राउड करवाना होगा, जो कि ये करने से ही मुझे मिल रहा है। और मैं और भी आज खाना खाऊंगा, वो जो भी हो सैंडविच और मिल्क सब ले आओ, मैं और खाऊंगा। जिसको खाने के बाद यहाँ पर आ जा, यहाँ पर ट्रेनिंग हॉल का फिर सीन दिखाया जाता है जहाँ पर ये सब गार्ड्स होते हैं और कहते हैं कि मुझे नहीं लगता है कि आज कौन जीतने वाला है। और यहाँ पर मैं आपको बता दूं कि ये तीनों जो बंदे हैं उन्होंने ये बेट लगाई हुई है कि जो एरल अगर वो तीन दिन से ज़्यादा आएगा तो वो उसको पैसे देने पड़ेंगे और अगर नहीं आएगा तो इसको पैसे देने पड़ेंगे। इन लोगों ने अपने में ही वेट लगाई हुई है, उसी की ये लोग बात कर रहे होते हैं। तभी यहाँ पर एक ओल्ड सेंट आ जाते हैं जो इनसे पूछते हैं कि सर बता दीजिए आप मुझे कि ट्रेनिंग हॉल कहाँ है। तो जिस पे ये पूछते हैं कि आप हो कौन और आप यहाँ पर क्यों आए हो। तो ये बंदा बताता है कि मैं एक वंडरिंग नाइट हूँ और एक फॉर्मल स्वॉर्डमैन हूँ जो अब रिटायर हो चुका है, इसीलिए मैं यहाँ पर घूमने आया हूँ। मेरी विश ये है कि मैं एक ई स्टेट के ट्रेनिंग हॉल को देख सकूं और मैंने प्रॉपर पेपर्स भी रिसीव कर दिए हैं, जिस पर कि ये बंदे भी मान जाते हैं और उनको ले के अंदर जाने लगते हैं। और उस बंदा जो ओल्ड मैन होता है वो देखता है यहाँ पर फेरेला ई स्टेट ट्रेनिंग हॉल को पहली बार और काफ़ी हैरान होता है। और अंदर देखते हैं यहाँ पर जहाँ पर लॉर्ड एरेल अभी भी ट्रेनिंग कर रहा होता है और ये चौथा दिन होता है इसके ट्रेनिंग का, जिसको देख करके ये बंदा दूसरे गार्ड को चिढ़ाने लगता है और कहता है कि देखो देखो मैंने जीत गया, लॉर्ड एरल आज भी ट्रेनिंग करने के लिए आए हैं, तो जैसा तुमने प्रॉमिस किया था पैसे देने का वैसे अब तुम मुझे दे दो। और यहाँ दे देता है इसको ना चाहते हुए वे भी।
और ये बोलता है कि किसको पता था ये बंदा ट्रेनिंग करने हॉल में चौथे दिन भी आएगा, लगातार चार दिन आएगा। और ये ऐसा लगता है कि, और ये बताता है कि ये इसलिए है क्योंकि जो विंसेंट ग्रियून है उन्होंने हमारे जो लॉर्ड आयरल है उनको बहुत ह्यूमिलिएट किया था, इसीलिए ये बंदे काफ़ी प्रैक्टिस के लिए अब डेली आते हैं। जिस पे दूसरा गार्ड गुस्सा हो जाता है और कहता है कि तुमने ये बात मुझे पहले क्यों नहीं बताई थी, मेरे साथ तो ये गलत चीज़ हो गई, तुमको पहले से पता था कि ये बंदा अब अपने रिवेंज लेने के लिए डेली प्रैक्टिस करने आएगा, इसीलिए तुमने बेट लगाई थी उन पर चौथे दिन भी वो आएंगे ट्रेनिंग करने, ये तो काफ़ी गलत बात है। और ये लोग ऐसे ही बहस कर रहे होते हैं फालतू की। पर ये जो ओल्ड मैन होता है वो जो कि एरल को देखता है और कहता है कि ये सच में बहुत बेकार नहीं दिख रहा है, ये काफ़ी अच्छी प्रैक्टिस कर रहा है, ये एक ऐसा बंदा है जो प्रैक्टिस कर रहा है, एक इडियट की तरह टाइम पास नहीं कर रहा है। और इसकी स्वॉर्डमैनशिप भी काफ़ी पैटेंटिक है, इसकी पूरी मसल्स भी काफ़ी दर्द हो रही है पर और इसकी जो शरीर है वो इस स्वॉर्ड का वेट नहीं उठा पा रही है, पर ये बंदा फिर भी अपनी ट्रेनिंग को कंटिन्यू कर रहा है। इसकी जो सांसें है वो भी काफ़ी बार टूट जा रही हैं और इसके पास इतना इनफ स्टेमिना भी नहीं है। और मोस्ट इम्पोर्टेंटली ये कितनी देर ये कर सकता है ये देखना काफ़ी इंटरेस्टिंग होगा। इसने अपनी ट्रेनिंग को स्टार्ट किया है अपने जो स्प्लिट है अपनी बॉडी की उसके ऊपर, और ये जो यंग लॉर्ड है जो कि बगल के स्टेट के हैं उनका भी जो ये ट्रेनिंग शॉर्ट मैन है वो भी एक लाइटली और काफ़ी इम्प्रॉपर मूवमेंट के साथ करते हैं, जो कि एक काफ़ी प्रॉब्लम है। पर ये एक बढ़िया स्वॉर्डमैनशिप बन सकते हैं आगे चल करके, तो इनको अपनी ट्रेनिंग जारी रखनी चाहिए लॉर्ड एरल को। और तभी वहाँ पर हवा चलने लगती है और सब लोग आसमान में देखते हैं, जहाँ पर देख करके वो लोग शौक, काफ़ी लोग शौक हो जाते हैं। और यहाँ पर एक दिखाया जाता है कि एक बर्ड होती है जिसका नाम लेजेंडरी बीस्ट ग्रिफिन होता है, उसके ऊपर कायरल बैठी होती है जो कि यहाँ पर आई होती है। और ये गार्ड देखकर बोलता है अरे ये तो लेजेंडरी बर्ड ग्रिफिन है, ये एक ऐसा लेजेंडरी क्रिएचर है जिसके सर शेर का, जिसके पास विंग है ईगल की, और जिसके पास इतनी स्ट्रांग स्किन है जो कि स्टील से भी ज़्यादा स्ट्रांग है, पर ये रियल लाइफ में एग्जिस्ट नहीं करती, तो फिर ये यहाँ पर कैसे? तो उसको कायरल आती है और बताती है कि ये इसलिए यहाँ पर है क्योंकि मेरी पावर है कि मैं किसी भी चीज़ को मूव करा सकती हूँ, फिर वो कोई भी क्रिएचर हो, और मैं किसी भी चीज़ में लाइफ ट्रांसफ़र कर सकती हूँ, या फिर वो लिविंग क्रिएचर हो या नहीं, क्योंकि यही है एक सॉर्सरर की पावर। तुमको ये बात पता नहीं थी क्या? जिसको सुनकर ये गार्ड काफ़ी डर जाता है कि अब तो उसकी नौकरी गई। और तीनों को से पूछती है कि तुम लोग कौन हो, और ये ओल्ड मैन से भी कैरल पूछते हैं कि आखिरकार तुम हो कौन। तो ये ओल्ड मैन बताता है कि मैं एक वंडरिंग नाइट हूँ जो यहाँ पर सिर्फ विजिट करने आया था ट्रेनिंग हॉल को।
तो ये तीनों को कायरल बोलती है कि तुम तीनों वही हो ना जो लास्ट टाइम अपनी ड्यूटी पर मज़े कर रहे थे, तो तुम यहाँ पर फिर से अपनी ड्यूटी छोड़ करके यहाँ मज़े कर रहे हो, तुम यहाँ इडियट जैसे क्यों खड़े हो? तो ये बताते हैं तीनों कि मैम हम लोग यहाँ पर अपनी शिफ्ट ख़त्म करने के बाद आए हैं, इसीलिए हम अब जा रहे थे अपनी शिफ्ट को दूसरे के लिए एक्सचेंज करने, जो अब आफ्टरनून में पहरेदारी करेंगे, तो हमें जाने दीजिए, हम कोई प्रॉब्लम नहीं। तो जिसको सुन करके कैरल बोलती है कि तो ठीक है, मैं क्या गलत बोल रही हूँ कि तुम लोग यहाँ मज़े कर रहे हो? तो ये बोलते हैं गार्ड्स की नहीं नहीं माई लेडी, हमारा ऐसा मतलब नहीं था। तो ये सब बोलती है ये कायरल कि चलो चुप हो जाओ और अपनी प्रैक्टिस में ध्यान दो, ये तुम तीनों बहुत बेकार हो, यहाँ पर मज़े कर रहे हो ट्रेनिंग हॉल में। और यहाँ पर तभी कायरल देख और तभी यहाँ पे आयरन कायरल को बुलाता है और कायरल को देखती है और आयरन बोलता है कि ये क्या कर रही हो कायरल? और कायरल बोलती है कि मैंने बोला कि इसको जल्दी से ये सब बंद कर दो। तो कायरल पूछता है कि क्या तुम बंद करने को बोल रही हो? तो कहती है कायरल कि जो तुम कर रहे हो तुमको क्या लग रहा है कि मैं क्या बेकार बात बोल रही हूँ कि बंद करने के लिए? तो आयरन को समझ नहीं आ रहा होता, पर आयरन नहीं सुनता उसकी बात कायरल की और फिर से ट्रेनिंग स्टार्ट कर देता है। तो कायरल बोल गुस्से में चिल्लाती है आयरन के ऊपर और कहती है कि, कि तुमको क्या लगता है कि ये स्वॉर्डमैनशिप कोई मजाक है किसी तरह का? बस तुम इतने साल से सोते रहे हो और अब अचानक से उठ करके ये सब नौटंकी शुरू कर दी है, तुमको क्या लगता है कि तुम स्वॉर्डमैन बन जाओगे? और ऐसे काफ़ी बुरी बुरी बातें बोल रही होती है। और तभी यहाँ पर ये बोलती है कि देखो इस गार्ड को, ये गार्ड भी तुमसे बहुत अच्छा है स्वॉर्ड में चलाने में, तो तुमको कैसे लगता है कि तुम इतनी जल्दी दो तीन हफ्तों में ही ट्रेनिंग करके बन जाओगे बहुत अच्छे स्वॉर्डमैन। और तभी यहाँ पर इनकी मॉम आ जाती हैं और बोलती है कि कायरल इतनी हार्श बातें अपने भाई को मत बोलो। तभी कायरल गुस्सा कम करती है और यहाँ पर ये आती हैं लेडी और सबको गुड मॉर्निंग करती हैं और कहती हैं आयरन को कि आयरन अब ज़्यादा ओवर मत करना, जिस पे भी आयरन भी मान जाता है और कहता है अच्छा मदर अब मैं ज़्यादा ओवर नहीं करूँगा। और कायरल को लेकर के इसकी मॉम यहाँ से चली जाती हैं और तभी ये तीनों दिखाया जाता है जिनको ये बड़ परेशान कर रही होती है। और ये ओल्ड मैन बोलते हैं कि ये लड़की तो काफ़ी ज़्यादा बोलती है, ये एकदम बहुत स्पेशल है, ये सबसे फेमस लड़की कायरल फेरेरा है। और ऐसा लगा कि कोई तूफ़ान आया और जल्दी से चला गया इसको लड़की की वजह से। और ये बंदे को देखो, ये बंदा अभी भी अपने ट्रेनिंग में मगन है। मुझको कम से कम इसके ऊपर कुछ दिनों तक आंखें गड़ाई रखनी होगी कि ये कैसा करता है। और फिर हमें रात का सीन दिखाया जाता है जहाँ कायरल छुप करके आयरन के कमरे में जा रही होती है। तभी आयरन का गार्ड सर्वेंट आ जाता है और उसको पकड़ लेता है और कहता है कि यंग मास्टर अभी सो रहे हैं, तो आप तो कायरल पूछते हैं अगर वो सो रहा है तो क्या? तो ये कहता है कि ये अच्छी हो गया अगर आप बाद में विजिट करें जब यंग मास्टर जाग जाएंगे। तो ये कहता है, कायरल कहती है कि तुम्हारी हिम्मत कैसे हुई ये डिसाइड करने की, और कायरल उसको अपना ऑरा दिखाने लगती है जिससे कि ये डर जाता है।
और माफ़ी मांगने लगता है। और कैरल कहती है कि किसी को बताना मत जो अभी हुआ, नहीं तो जानते हो ना तुम्हारे साथ क्या होगा, जिसको सुन करके ये डर जाता है और समझ जाता है कि धमकी है। फिर हमें आयरन दिखाया जाता है जो कि अभी अपनी नींद से खोलता है, क्योंकि यहाँ पर एक वो पपेट टाइप की होती है जो बांसुरी बजा रही होती है और यहाँ पर उसके पास एक लेटर होता है जिसको आयरन उठाता है और बोलता है कि ये क्या है। तो जिसमें कायरल लिखी होती है कि मैं तुमसे माफ़ी मांगती हूँ जो मैंने कल बोला, क्योंकि मैंने तुम्हारे बारे में सुना था कि तुम बहुत ज़्यादा ओवर वर्क कर रहे हो अपने आप से ही और तुमने कुछ खाना भी सही से नहीं खाया था, इसीलिए मैं तुम्हारे लिए चिंता हो गई थी, इसीलिए मैं तुम्हारे पास एक लिटिल डॉल को छोड़ जा रही हूँ जो तुमको रिलैक्स करने में काफ़ी मदद करेगी। और इस बारे में मदर को मत बताना क्योंकि उन्होंने मुझे मना किया था कि मैं तुम्हारे रूम में जाऊँ। और इसको देख करके काफ़ी खुश हो जाता है और वहाँ पर लेटर के पीछे दिखा होता है जहाँ पर कायरल की मॉम ने भी यहाँ पर कुछ बातें लिखी होती है आयरन के लिए, जिसको देख करके आयरन काफ़ी खुश हो जाता है और कहता है कि कायरल और मदर बहुत मेरे लिए केयर करती हैं, दोनों बहुत ज़्यादा मुझ पर प्यार करती हैं और मैंने उनके लिए क्या किया, बस इतने साल दस साल पागलों की तरह सोता रहा। और तभी यहाँ पे नॉक होता है आयरन के डोर पे और यहाँ बताया जाता है कि ब्रेकफास्ट रेडी हो गया है, आप आ सकते हैं। जिसके बाद यहाँ पर ये ब्रेकफास्ट करने जाता है पूरे फैमिली के साथ आयरन बहुत सालों बाद, जिसको देखकर ये बंदा काफ़ी खुश होता है आयरन का सर्वेंट और कहता है कि आज फाइनली लॉर्ड आयरन चेंज हो गए हैं। और यहाँ पे हमें दिखाया जाता है कि ब्रेकफास्ट टेबल पे आयरन आ गया होता है, जिसको कायरल अपना खाना भी दे रही होती है और कहती है इसको भी ट्राई करो, जिसमें ये लोग काफ़ी खुशी से बैठकर खाना खा रहे होते हैं। और तभी यहाँ पे आयरन बोलता है कि थैंक यू मदर फादर और कायरल, आप लोगों ने मेरा हमेशा ध्यान दिया और मैं आप सबको बहुत थैंक्स करना चाहता था और मैंने आपके लिए आज तक कुछ नहीं किया, बस सोने के अलावा एक इडियट की तरह। तो ये कहता है कि मैं अपने आप को कभी मना नहीं पाया आज से पहले कि मैं आप सबको सॉरी बोल सकूं, पर मैं आप सबसे बहुत प्यार करता हूं। जिस पे आयरन के फादर भी बोलते हैं बैरॉन कि हाँ हम भी तुमसे बहुत प्यार करते हैं और अप्लाइज का अपोलोजाइज़ करने की कोई ज़रूरत नहीं है और ये सब बातें बाद में करेंगे, चलो अभी हम अपना मील इंजॉय करते हैं, जिसपे कि ये खाना सब खाने लगते हैं। और यहाँ पर और आयरन के फादर बोलते हैं कि मैंने सुना है कि तुम बहुत ज़्यादा हार्ड वर्क कर रहे हो स्वॉर्ड मास्टरशिप सीखने में रिसेंटली, ये अच्छी बात है कि तुम ट्रेनिंग कर रहे हो और तुमने बहुत लेट में ट्रेनिंग स्टार्ट की, पर मैं होप करता हूँ कि तुम अपने आप को बहुत ज़्यादा हार्ड पुश नहीं करोगे और ओवर डू नहीं करोगे। तो यहाँ पे आयरन बोलता है कि हाँ फादर, मैं बहुत ज़्यादा हार्ड ट्रेनिंग नहीं करूँगा, मैं अपने आप को बहुत ज़्यादा पुश नहीं करूँगा। तो, तो बैरन बोलता है कि हाँ ये अच्छी बात होगी। और आयरन बोलता है कि आप मेरी चिंता मत कीजिए फादर, मैं सच में ठीक हूँ। और यहाँ पर फिर सीन शिफ्ट होता है और फिर हमें यही और यहाँ सीन शिफ्ट होता है और फिर हमें यही दोनों बंदे दिखाए जाते हैं, जहाँ ये येलो बाल वाला बंदा बोलता है कि कितने दिन हो गए इसको ट्रेनिंग करते हुए, जिसमें काले बाल वाला बताता है कि हाँ सपोज कम से कम दो तीन हफ्ते हो गए हैं इसको ट्रेनिंग करते हुए। और इस बंदे ने इस बार पक्का मैं बता सकता हूँ कि एक भी सिंगल डे मिस करे हुए ट्रेनिंग करी है। ये फाइनली चेंज हो चुका है और अब मुझे लगता है कि ये पहले की तरह नहीं है और ये अपनी लिमिट्स को पास कर देगा बहुत ही जल्दी और ऐसा लगता है जो वे में ये ट्रेनिंग कर रहा है। तो ये येलो बाल वाला बंदा बोलता है कि जब मैं मैं यहाँ पर आ रहा हूँ कुछ दिन से ट्रेनिंग हॉल में तो ये बंदा यहाँ पर बैठा रहता है जो कि बस आयरन को देखता रहता है, ये आखिरकार है कौन? और काले बाल वाला बंदा बताता है कि मैंने सुना है कि ये बंदा यहाँ पर आया है ये देखने के लिए ट्रेनिंग हॉल को, क्योंकि इसके पास एक फॉर्मल अप्रूवल है और ये हमेशा उसको देखता रहता है या तो सोता रहता है और मुझे नहीं पता कि ये आखिरकार है कौन। और यहाँ पे हमें ये ओल्ड मैन दिखाया जाता है जो बोलता है कि कम से कम मुझे इसको देखते हुए दस दिन हो गए हैं जब से मैं लॉर्ड आयरन को ट्रेनिंग करते हुए देख रहा हूँ। मुझे पहले ऐसा लगा था कि ये बंदा अपने मोटिवेट हो गया है अपने प्राइड और घमंड के चक्कर में और ये ज़्यादा दिन तक ट्रेनिंग नहीं करेगा और एक टाइम पर आकर के गिव अप कर देगा। पर इसका उल्टा ही हुआ, मुझे इसने कम्प्लीटली रॉन्ग प्रूव कर दिया। ये लगातार एक लेज़ी लॉर्ड के जिसको कहा जाता है, वो लगातार दो हफ्तों से ट्रेनिंग कर रहा है और मैंने सुना था कि पीपल इसको लेज़ी कहते हैं, पर ये बिल्कुल अलग है। इसने अपनी फिजिक को ट्रेन कर लिया है अपनी लाइफ में और ये कंटिन्यूसली ट्रेनिंग करता जाता है बिना किसी ऐसे इफ़ेक्ट लगाए कि हाँ अब ये ट्रेनिंग को छोड़ देगा, ये थकने का, रोने का। ये बंदा सच में बहुत डिटरमाइंड होकर के ट्रेनिंग कर रहा है। अगर ये एक ब्लैक स्मिथ की तरह ट्रेनिंग करे तो ये बंदा आगे जा कर के काफ़ी अच्छा बन सकता है। और इसकी जो विल पावर है वो विल पावर बहुत ज़्यादा स्ट्रांग है। मैंने अपनी पूरी लाइफ में इतनी स्ट्रांग विल पावर किसी भी बंदे की नहीं देखी। ये नो ऐसा मैटर नहीं करता कि कितना ग्रेट हीरो है, इसकी एज में ये बहुत ही अच्छी विल पावर के साथ है, एक स्टील लाइक विल पावर है इसके पास। और मुझे तो नहीं लगता कि ये सिर्फ एक फिफ्टीन ईयर ओल्ड बॉय है। अगर इसने अपनी ट्रेनिंग को ऐसे कंटिन्यू रखा तो ये एक दिन अच्छा स्वॉर्डमैनशिप बनेगा। इसके अंदर अगर जो पोटेंशियल है ये अगर इसको पहचान ले और एक अच्छा टीचर इसको मिल जाए जो इसको ट्रेनिंग करे तो अब ये बहुत ज़्यादा ग्रेट स्वॉर्डमैन बनेगा इस इंटायर स्टेट में। जिसके बाद हमें कुछ दिन बादों का सीन दिखाया जाता है जहाँ पर अभी भी एरन को ट्रेनिंग करते हुए ये ओल्ड मैन देख रहे होते हैं और ये ओल्ड मैन देखते हुए यहाँ पे जो अरीना का कीपर होता है, गार्ड होता है, उससे पूछते हैं कि क्या मैं आपसे एक क्वेश्चन पूछ सकता हूँ, जिसपे ये बोलता है कि हाँ आप बिल्कुल पूछ सकते हैं सर। तो ये पूछते हैं कि देखो वहाँ पे जो यंग लॉर्ड ट्रेनिंग कर रहे हैं, क्या उसके पास कोई प्राइवेट स्वॉर्डमैनशिप ट्यूटर है, जिसपे कि ये बंदा बताता है कि देखो बैरन फील्डियन ने बोला है कि वो जल्दी एक अरेंज कर देंगे और ये बहुत हार्ड ट्रेनिंग कर रहा है ये बंदा, अगर ये बहुत बेकार होगा कि अगर इसको कोई टीचर ना मिले। और तब ये ओल्ड मैन पूछता है कि अच्छा मुझे बताओ कौन ये बंदे का टीचर हो सकता है, तो ये बताता है कि मुझे ऐसा लगता है कि ऑर्लिन जरकार जो बंदा है वही इसका टीचर हो सकता है। तो ये ओल्ड मैन काफ़ी गुस्सा हो जाते हैं और कहते हैं कि नहीं ऐसा नहीं हो सकता, वो बंदा तो बहुत बेकार है, पूरे दिन दारू में ढूंढ रहता है और पूरे फॉर्मल ट्रेनिंग में बेकार करवा देता है बंदों को, और ये अपने आप के जो सोल्जर्स होते हैं उनको बस चिल्लाता रहता है पूरे दिन। और मैं किसी भी ऐसे हीरे को ऐसे बेकार बंदे के पास नहीं भेज सकता हूँ। मुझे जल्दी से कुछ कुछ ना कुछ करना होगा, नहीं तो मैंने जो ये डिस्कवर किया है एक यंग टैलेंट को वो बेकार हो जाएगा। और जल्दी से ये जाता है बैरोन के पास और फिर दिखाया जाता है कि ये ओल्ड मैन बैरोन के पास आ गए होते हैं, जिसमें कि बैरोन पूछता है क्या ये सच बात है, तो ये बताता है ओल्ड मैन कि हाँ ये सच बात है। तो बैरोन बोलता है कि क्या सच में मेरे बेटे के पास इतना का, तरह का कोई पोटेंशियल है उसके अंदर छुपा, और क्या ये कोरोनोल जो स्वॉर्डमैनशिप एकेडमी है इसके अंदर मेरा बेटा जा पाएगा। ये एक ऐसी कॉन्टिनेंट की एकेडमी है जहाँ पर बहुत सारे स्वॉर्डमैनशिप के लिए जाते हैं ट्रेनिंग करने, और क्या वो मेरे बच्चे को यहाँ पर एकेडमी में लेंगे, क्योंकि यहाँ पर वही जाते हैं जिसके पास कोई एक्सेप्शनल टैलेंट होता है। और ये बंदे को बिना किसी नेशनैलिटी, जेंडर और क्लास के यहाँ पर ट्रेनिंग दी जाती है, और यहाँ पर जो ट्रेनिंग करता है वो यहाँ पर उसको इतनी रिस्पेक्ट मिलती है उस बंदे को, यहाँ पर ज़्यादातर नोबल को जितनी रिस्पेक्ट नहीं मिलती है। ये सच में इतनी ग्रेट एकेडमी है, ये रॉयल एकेडमी से भी ज़्यादा अच्छी है। पर यहाँ पर जाने में इतना डिफ़िकल्टी है, यहाँ पर जितना एंट्रेंस में डिफ़िकल्टी आपको रहेगी उतना यहाँ पर पूरे साल बने रहने में और ट्रेनिंग करने में बहुत आपको डिफ़िकल्टी होने वाली है। क्या आयरन के पास सच में ऐसा कोई चांस है कि वो जा कर के यहाँ पर ट्रेनिंग कर सके? जिसके बाद यहाँ पे हमें आयरन दिखाया जाता है जो अपने फादर को किसी चीज़ के लिए मना कर रहा होता है। तो उसके फादर बोलते हैं कि देखो बेटा, मैंने तुमको फोर्स नहीं किया, अगर तुम अब चाहते हो तो तुम यहाँ पर जा सकते हो और नहीं जाते तो तुम मुझे बता देना। जिस पर कि आयरन बोलता है नहीं, मैं नहीं चाहता हूँ कि आप वहाँ पे मुझे भेजें और प्लीज़ मुझे कुछ टाइम दीजिए कि मैं इस बारे में सोच सकूँ। और इसके बाद यहाँ पे आयरन अपने कमरे में आ जाता है और कहता है कि अब मुझे क्या करना चाहिए, मैंने यहाँ पर काफ़ी दस साल यहाँ पर बस सोते हुए बिता दिए और अब सडनली मैं स्वॉर्डमैनशिप एकेडमी में जा रहा हूँ, क्या मुझे क्या करना चाहिए। और मुझे अब अपनी बेकार से ज़िंदगी को दूर करके मुझे अब बस एक चीज़ करनी चाहिए अपनी लविंग फैमिली के लिए कि मुझे वहाँ जाना चाहिए। और तभी यहाँ पे आयरन वापस अपने फादर के कमरे में आ जाता है और कहता है कि फादर मैं इस चीज़ को ट्राई करना चाहता हूँ। जिसके बाद हमें यहाँ दिखाया जाता है कि एरिल अब जा रहा होता है और यहाँ पर सब लोग उसको गुड बाय कर रहे होते हैं और कैरल कहती है कि सेफली जाना, सेफ ट्रैवल करना। उसके बाद हमें दिखाया जाता है कि आयरन और उसका गार्ड यहाँ पर घोड़ा गाड़ी पे बैठे होते हैं, जिसपे कि उसका गार्ड बोलता है कि ऐसा लगता है आप पहली बार अपने फेरिया स्टेट को छोड़ करके यहाँ पर किसी जगह पर आए हैं, जिसपे कि हाँ आयरन भी मानता है। और तभी यहाँ पर वो गार्ड उसको देता है एक चीज़ और एक लॉकेट टाइप का देता है इसका गार्ड और कहता है कि लेडी कैरल ने दिया है, कह रहा था कि आपको ये दे देना।
और यहाँ पर कैरल को ये थैंक यू करता है और जिसके बाद ये लोग पहुँच जाते हैं और कहते हैं कि हम लोग यहाँ पे पहुँच गए हैं, जहाँ पे सीधा हमें एकेडमी दिखाई जाती है, कैरनॉल एकेडमी। और यहाँ पर ये बंदा बोलता है कि चलिए मैं आपको छोड़ देता हूँ अंदर तक, पर ये आयरन बोलता है कि नहीं, कोई ज़रूरत नहीं है, अब मैं खुद ही जाऊँगा अपनी ट्रेनिंग करने के लिए और मैं खुद जा करूँगा, तो अब तुम जा सकते हो। जिस पर कि ये बंदा काफ़ी खुश हो जाता है और और यहाँ से चला जाता है और कहता है कि और यहाँ पर अपना सर झुका लेता है और कहता है कि मैं ट्रूली चाहता हूँ कि आप अचीव करें ओवर स्टैंडिंग रिजल्ट, जिससे कि हम सबका नाम हो। और यहाँ पर आ, आ, दिखाया जाता है एक बंदे को जो कि बैटल लॉयड होता है, जो सन होता है काउंट लॉयड का, जो कि एक बहुत रॉयल फैमिली है ग्रेवियल किंगडम की। और यहाँ इसको रिकमेंडेशन मिली होती है एक कार्लोस सोवर्ट नाम के नाइट से यहाँ पर एकेडमी में जाने के लिए, जहाँ पर गार्ड बोलते हैं कि ये हमारे लिए काफ़ी गर्व की बात है कि हम आपके जैसे किसी नोबल ब्लड से मिल सके जो लॉयड्स फैमिली का है, आप अंदर जाइए प्लीज़। और यहाँ पर तभी ये गार्ड देखता है कि यहाँ पर एरिल आ गया है और एरिल बताता है कि मेरा नाम एरिल फेरीरा है, मैं सन हूँ बैरन फेरीरा का और मैं यहाँ पर रिकमेंडेशन पे आया हूँ एक वंडरिंग नाइट के जिसका नाम है बैरनोल सुमर वेलिया, जिसको कि सुनकर ये काफ़ी खुश हो जाता है। कहते हैं कि हमारा बहुत ऑनर की बात है कि आप जैसे कोई रॉयल फैमिली का हमारे पास आया जो कि फेरला फैमिली से बिलोंग करता है, और ऑफकोर्स हम आपके सर के बारे में जानते हैं जो बैरोन बैरन हैं वो तो काफ़ी रिनेम्ड और ऑनेबल सर हैं हम सब के लिए भी। आप अंदर जाइए और मुझे काफ़ी आपके ऊपर फ़र्क होगा क्योंकि आप ऐसे किसी बंदे के रिकमेंडेशन से आए हैं, मतलब आप कोई चांस ही नहीं कि आप बेकार हो, आप हंड्रेड परसेंट टेस्ट को पास करेंगे। और यहाँ पे ये गार्ड बोलता है कि आप सीधा ऑडिटोरियम की तरफ चले जाइए और मैं आपको विश करता हूँ बेस्ट ऑफ लक। और यहाँ पर वो जाने लगता है और तभी ये बंदा जो रेड बालों वाला बोलता है और कहता है और मैंने ऐसे किसी बंदे को नहीं देखा जो बैरन के रिकमेंडेशन पे आया हो और वो सीधा खुद लेटर लिख करके उसको रिकमेंडेशन दिया हो। ये सच में ही वही बंदा है ना जो एक लेज़ी प्रिंस है, ये यहाँ पर कैसे आ गया? और मुझे नहीं लगता है कि ये कुछ कर पाएगा क्योंकि ये एक लेज़ी लॉर्ड है और ये फेरला फैमिली से ही बिलोंग करता है। और इसकी फ़िज़िक्स देख के मुझे नहीं लगता है कि इसके अंदर कोई ताकत है, ये तो बहुत ज़्यादा वीक लग रहा है। और पता नहीं वो ओल्ड मैन ने इस बच्चे के अंदर आखिरकार देखा ही क्या, पर मुझे लगता है कि हम जल्दी ही फाइंड आउट कर लेंगे। और यहाँ पे हमें ऑडिटोरियम का जहाँ पे दरवाज़ा खोल करके आयरन अंदर आ जाता है और सब उसको देख करके काफ़ी चिढ़ रहे होते हैं और सब यहाँ पर शांत रहने की कोशिश कर रहे होते हैं। और तभी यहाँ पर वो बन, आ जाता है ऑडिटोरियम में वो बंदा जो कि गार्ड होता है और कहता है कि है कि देखो हमारे पास 400 ट्रेनिंग्स आए हैं जो कि अभी ऑफिशियल ट्रेनिंग्स नहीं है यहाँ के। मेरा नाम है अहमद और मैं तुम सबका इंस्टीट्यूटर हूँ, आज से मैं तुम्हारी ट्रेनिंग स्टार्ट करूँगा और यहाँ से धीरे धीरे से उन बंदों को एलिमिनेट करूँगा जो यहाँ पे रहने के लायक नहीं है। और मैं तुम्हारा ट्यूटर हूँ तो ये बात ध्यान में रखना। और यहाँ पर देखता है और अहमद की काफ़ी सारे इस बार काफ़ी स्पेशल स्पेशल लोग आए होते हैं, जहाँ पर ये एक लड़की को देखता है और कहता है कि ये लीलिया लैटसन है जो कि सेकंड जीनियस है लैटसन फैमिली से, जो कि काफ़ी टैलेंटेड है। ऐसा बोला जाता है कि ये अपने बड़े भाई से भी ज़्यादा टैलेंटेड है। और लिलिया लैटसन को देख करके ये जो होता है बंदा, वो नीले बाल वाला, वो बोलता है कि ये लिलिया लैटसन यहाँ कर कर रही है, ये सच में इसको मुझे तो नहीं लगता कि ट्रेनिंग की ज़रूरत है। इसकी वजह से अब मैं अपना चांस खोता जा रहा हूँ टॉप पे रहने का, और मैं अब टॉप पे कैसे बना रहूँगा। और यहाँ पे अहमद बोलता है कि जैसे मैंने मेंशन किया कि यहाँ पे जितने भी स्टूडेंट है वो अभी परमानेंट स्टूडेंट नहीं है, ऑफिशियल स्टूडेंट नहीं है, तो पहले हम ट्रेनिंग करेंगे, फिर उसके बाद यहाँ पे काफ़ी लोग को निकालेंगे जो यहाँ पे रहने लायक नहीं है, फिर हम बताएंगे कि कौन यहाँ पे रहेगा कौन नहीं। और अब यहाँ पर हमें स्टार्ट करनी चाहिए अपनी स्वॉर्डमैनशिप को कि जो कि यहाँ पर होने वाली है। अगर तुम पास कर लेते हो दो एग्ज़ाम को जो अब होने वाले हैं, तुम यहाँ पे पूरे साल रहोगे, जिसके बाद ही यहाँ पर तुमको कंसीडर किया जाएगा कि तुम ऑफिशियल ट्रेनिंग हो यहाँ पर, और पूरे साल तुमको एक हेल लाइक की ट्रेनिंग दी जाएगी यहाँ पर ऑफिशियल ट्रेनर बनने के लिए। और इसी वजह से अब तुमको मैं एक जगह पे ले चलता हूँ। और सीधा ये लोग यहाँ पर एक बड़े से ग्राउंड में आ जाते हैं और कहते हैं कि देखो ये लोकेशन है जहाँ पे हम फिजिकल ट्रेनिंग सेशन करते हैं और यहाँ पे तुम्हारी इम्प्रूवमेंट होगी, मसल इंडोरेंस होगी, उस मसल को बनाई जाएगी। तो यहाँ पर सब लोग ट्रेनिंग करेंगे। और यहाँ पर तभी तुरंत ही ये अहमद भागने लगता है, कहता है कि फिजिकल फिटनेस के लिए हम लोग को यहाँ पे दौड़ना शुरू करना होगा। उसके पीछे पीछे सब दौड़ने लगते हैं और थोड़ा से बंदे इससे कीप अप करने लगते हैं। तो कहता है कि चलो ठीक है, ये तो काफ़ी बोरिंग हो रहा है, और थोड़ा स्पीड बढ़ाते हैं। और बहुत अच्छा है कि तुम सब यहाँ पर अंडर एस्टिमेट कर रहे हो, तुम सबको जल्दी जल्दी भागना होगा। और सब यहाँ पर भागने लगते हो, कहते हैं कि ये काफ़ी जगह यहाँ पर काफ़ी बड़ी जगह है, यहाँ पे हम भागेंगे कैसे। और बस बिना सोचे समझे सब भागने लगते हैं। और ये नीले वाला बंदा पीछे मुड़कर देखता है कि देखो LAZY LORD अब यहाँ पर गिर चुका है। यहाँ पर इसको नाम इसीलिए दिया गया कि क्यों ये LAZY LORD है। और यहाँ पर दिखाया जाता है आयरन को, कहता है कि अब मैं नहीं भाग सकता हूँ, मैं कुछ नहीं कर सकता हूँ, मैं ये लोग मुझसे बहुत दूर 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 निकलते चले जा रहे हैं। देख, और तभी अहमद भी उसको देखता है और उसको कुछ कहना चाह रहा होता है। और तभी यहाँ पर देखता है, हमें दिखाया जाता है आयरन को, जो कि कहता है कि अब मैं एक कदम भी आगे नहीं ले सकता हूँ, पर मुझे उठकर भागना होगा। और तभी यहाँ पर वापस से आयरन उठकर भागने लगता है, जिसको देखकर अहमद भी काफ़ी खुश हो जाता है और कहता है कि मैं अपने पिछले लाइफ से अप, और मैं बोलता है आयरन कि मैं अपने पिछले ड्रीम से कंपेयर करूँ तो मेरी बॉडी काफ़ी इंडोर हो गई, मुझे उस बंदे की तरह बनना होगा और मुझे उसके तरह ही बनना होगा। और यहाँ पर बस बिना सोचे समझे आयरन भी भागना शुरू कर देता है और कहता है कि मैं जैसे पास्ट में था अब वैसे ही बनूंगा और मैं अब ओवरकम करूंगा अपने फियर को और यहाँ पर आयरन भागने लगता है और तभी यहाँ पे दिखाया जाता है कि द लेज़ी लॉर्ड भाग रहे हैं अब। और यहाँ पे हमें दिखाया जाता है कि दूर से एक और इंस्टीट्यूटर इसको आयरन को देख रहे होते हैं और कहता है कि मैंने ये एक्सपेक्ट नहीं किया था इससे, पर ये अचानक से बहुत वियर्ड लग रहा है, कुछ तो गलत हुआ है इस बच्चे के साथ। और दिखाया जाता है कि आयरन दौड़ दौड़ कर एकदम पूरी अपने आप की एनर्जी को ड्रेन कर लिया होता है और तभी इसके तरफ सब भागते हैं और इसको तुरंत ही पकड़ लेते हैं गिरने से और कहते हैं कि ये जस्ट बेहोश हो गया और इसने अपनी बॉडी की लिमिट्स को पुश किया और कम्प्लीटली अपने आप की एनर्जी को ड्रेन कर लिया और इस पॉइंट में ये अनकॉन्शियस हो गया। ये बहुत ही क्यूरियस यंग लॉर्ड है, पर इसके साथ क्या होगा। और इसके बाद हमें दिखाया जाता है कि अब आयरन की नींद खुल गई होती है और कहता है कि मैं कहाँ पर हूँ। और यहाँ पर तभी एक बंदा बोलता है कि चलो तुम आखिरकार जाग गए। और ये यहाँ पे हमें एक और इंस्टीट्यूटर दिखाया जाता है कि देखो कहते हैं कि चिंता मत करो, तुम ठीक हो, मैं यहाँ का इंस्टीट्यूटर हूँ जिसका मेरा नाम है रूनी और यहाँ पर मैं ऑल्सो ये रिकवरी रूम जो है उसका इंचार्ज भी हूँ और इसके रिकवरी करने के लिए आयरन को थैंक यू कहता है। तो रूनी बोलते हैं कि तुमको मेरा ग्रेटफुल होना चाहिए कि मैंने तुमको रिकवरी करवाई, नहीं तो तुम इतनी जल्दी अपनी आप की रिकवरी नहीं कर सकते थे। और मैंने सुना है कि तुम्हारा और मैं तुम और मैं तुम्हारे लिए बुरा फील करता हूँ आयरन रिवेडोर, और मैं तुम्हारे लिए बुरा फील कर रहा हूँ थोड़ा सा। और यहाँ पर एक लेटर देता है आयरन को और आयरन उसको उठाता है और देखता है कि उसमें सब बंदों का जो कि रैंक में टेस्ट में अभी जो हुआ है उसमें आया है, वहाँ पर हमें दिखाया जाता है कि आयरन को सीधा 400 पे रखा गया होता है, मतलब अगर वो एक भी रैंक नीचे जाता तो वो यहाँ से निकाल दिया जाता। और कहता है ये बंदा रोनी की देखो ये जो रैंक है वो कभी भी बढ़ सकती है, कभी भी घट सकती है। अगर तुम्हारे पास हाई रैंक है तो ये अच्छी बात है, और अगर तुम्हारे पास लो रैंक है तो और तुम्हारे पास अगर लो रैंक है तो तुम्हारे पास काफ़ी सारी अपॉर्चुनिटी होगी कि तुम वर्क हार्ड कर सको। तो क्या तुम इस बात पे एग्री करते हो? और रैंक से कुछ मतलब नहीं है क्योंकि अगले साल पूरी कम्प्लीटली सबकी रैंक चेंज हो जाएगी, कोई वन पे आएगा, कोई थर्ड पे आएगा, कोई सेकंड पे आएगा, तो इसके बारे में चिंता मत करना। और बोलता है कि मैं इस बंदे को अभी यहाँ पर दिलासा देने की ट्राई कर रहा हूँ, पर इसको ऐसा लगता नहीं है देख के कि ये किसी बात से परेशान है कि इसकी रैंक 400 आई और मैंने इसके बारे में कुछ सुना भी है। और तभी रूनी उसको कहता है कि आयरन खड़े हो जाओ और जाकर अब अपने पहले डे पर लेट मत करना, जाओ। जिसके बाद हमें दिखाया जाता है यहाँ पर क्लासरूम का सीन, जहाँ पर यहाँ पर एक और टीचर आए होते हैं जो बोलते हैं गुड मॉर्निंग आप लोग का स्टूडेंट, मुझे बिलीव है कि आप सबने पूरी रात बढ़िया से सोया होगा। जिस पे सब कहते हैं कि यस सर, और ये बताते हैं कि हाँ तुम सबको देख कर के ऐसा लगता है कि तुम सब काफ़ी अच्छे हो और ये सुनकर मुझे काफ़ी अच्छा फील हुआ मेरा, और मेरा लिए काफ़ी अच्छी बात है कि मैं तुम सबसे मिल पाया। मेरा नाम है कारका और मैं यहाँ का इंस्टीट्यूटर हूँ जो कि आज से तुम्हारी ट्रेनिंग को स्टार्ट करेगा। और यहाँ पर ये बंदा शेड्यूल दे देता है कैरोन स्वॉर्डमैनशिप एकेडमी का कि जिसके कारण इससे सबको फॉलो करना होगा। और अगर इसमें कोई भी चेंज होता है जिससे कि आपको फ्री टाइम मिल सके अपने डेली रूटीन में, तो वो आपके लिए फ्री टाइम होगा जिसमें आप कुछ भी कर सकते हो। और यहाँ पर काफ़ी सारे इंडोर फिटनेस रूम्स है, मतलब यहाँ पर एकेडमी के अंदर ही है, जिसको कि आप यूज़ कर सकते हैं किसी भी टाइम दिन के वक्त और कभी भी यूज़ कर सकते हैं फैसिलिटीज़ को। जिसको सुनकर आयरन बोलता है ये काफ़ी अच्छी बात है, अब मैं यहाँ पर अपनी स्वॉर्डमैनशिप को स्टार्ट कर दूंगा ट्रेन करना आज ही से। पर तभी यहाँ पर करका बोलता है कि यहाँ पर सारे जो कि वेपन ट्रेनिंग होती है वो बंद कर दी गई है, जिससे कि आयरन काफ़ी शौक में होता है। फिर हमें यहाँ पे रात का सीन दिखाया जाता है जहाँ पर ये पे लॉयड अपने तीन चार लोगों के साथ आया होता है, बात कर रहा होता है कि सर लॉयड आपको नहीं लगता कि लिबरल आर्ट क्लास काफ़ी बोरिंग है, मुझे तो कुछ समझ नहीं आया थ्योरी वोरी के अलावा भी, और मैंने अपने आप को बहुत मुश्किल से रोका कि मैं यहाँ पर सो ना जाऊँ। तो उसका बंदा उसको चिढ़ाता है कि इसलिए तुमको कुछ नहीं समझ में आया क्योंकि तुमको वहाँ पे कुछ समझ ही नहीं आया, बस तुमको इसलिए नींद आ रही है, तुम काफ़ी बेकलोल टाइप के बंदे हो, जिसपे कि वो काफ़ी गुस्सा करता है। और यहाँ पर वो लोग एक रूम में आ जाते हैं जो जिम होती है और कहते हैं कि हम लोग को जितना सोचा था वो उससे भी ज़्यादा बड़ा है। यहाँ पर देखो सबका पहला दिन ही है, पर सब देखो कितनी हार्ड ट्रेनिंग कर रहे हैं और अपने कुछ ही दिन में ये सबने ट्रेनिंग यहाँ पर स्टार्ट कर दिया। और तभी लॉयड की नज़र जाती है यहाँ पर लीला लिडसन पर, जो कि अभी काफ़ी भयंकर ट्रेनिंग कर रही होती है, जिसको देख कर के लॉयड भी काफ़ी हैरान होता है और कहता है कि जो रूमर्स थे इसके बारे में वो काफ़ी सारे सच है कि ये बहुत अच्छी ट्रेनर है और ये देख के इसको लगता नहीं कि ये स्टूडेंट का पहला दिन है और ये काफ़ी मुझे ऐसा लग रहा है कि मैं इससे फील जेलस फील कर रहा हूँ। ये बिल्कुल एक अनदर लेवल पे है जहाँ पर मैं अभी पहुँच भी नहीं सकता हूँ। और यहाँ पर तभी और यहाँ पर बाकी सब बंदे भी देखते हैं कि देखो उसको मैंने उसको, और यहाँ पर जो लॉयड के साथ एक बंदा होता है वो देखता है, कहता है कि देखो उस लड़की को, वो इतनी मस्त बॉडी बनाई है, ये मैंने सुना है कि ये लड़की मुझसे भी उम्र में छोटी है। और तभी यहाँ पे ये लोग लॉयड आयरन को देखते हैं जो कि आयरन ट्रेनिंग कर रहा होता है और कहते हैं कि देखो लेजी लॉर्ड को, वो भी ट्रेनिंग कर रहा है सबकी तरह, और ऐसा लगता है कि ये टेस्ट में येस्टरडे की तरह फिर से अब यहाँ पर ट्रेनिंग करते हुए बेहोश हो जाएगा। और अगर ये इतना ही अच्छा ट्रेनिंग करने में तो इसने लास्ट के पंद्रह साल अपने लाइफ में बेकार क्यों कर दिया। और इसका पोस्चर तो देखो ऐसा लगता है कि ये वापस से बेहोश होने वाला है। और यहाँ पर लॉयड बोलता है कि अपना टाइम वेस्ट करना बंद करो और तब यहाँ से चलते हैं। और तभी यहाँ पे लॉयड की नज़र एक लड़की पे पड़ती है और कहती है कि अरे ये तो कॉमनर है ना जिसका नाम जूटी था, जूटी था और वो ने मुझे बीट कर दिया और यहाँ मेरी जगह पे सेकंड रैंक पर आ गई। और मैंने इसको देखा था कि ये काफ़ी सारे इफ़ेक्ट लगा रही थी और इसने सारे इफ़ेक्ट्स लगा करके काफ़ी हार्ड वर्क करके एक कॉमनर की तरह यहाँ एकेडमी में आ गई। और ये दिखाया जाता है कि जूडी और काफ़ी मेहनत करके ट्रेनिंग कर रही होती है और कहती है कि मैं इसको वापस अपनी प्लेस को लेने नहीं दूंगा। और यहाँ पर काफ़ी देर तक लॉयड उसको घूर रहा होता है, जिस पर कि जूडी बोलती है कि ए तुम मुझे घूर क्यों रहे हो, मुझे काफ़ी अजीब फील हो रहा है। तो लॉयड बोलता है क्या तुम मुझसे बोल रही हो? तो ये यहाँ पे जूडी बोलती है कि हाँ मैं तुमसे ही बोल रही हूँ, क्योंकि यहाँ पर मुझे और कोई तो दिख नहीं था जो मुझे घूर रहा हो, तो जल्दी से यहाँ से जाओ क्योंकि तुम मेरा लूज़ कर रहे हो फोकस को मेरे बॉडी पर। और यहाँ पर कहते हैं ये दोनों बंदे जो कि लॉयड के साथ होते हैं, कहते हैं कि तुम्हारी हिम्मत कैसी हुई, तुम यहाँ पर काउंट लॉयड के सन से बात कर रही हो जो कि नोबल फैमिली है किंगडम की, तुम्हारी हिम्मत कैसे हुई, तुम्हारे जैसे कॉमनर ने बात करने की हिम्मत कैसे हुई, तुमको तो उनके जूते का चाटने चाहिए। और तुम काफ़ी सारी ऐसी बातें कर रही होती हैं, गंदी गंदी बातें उसको बोल रहे होते हैं जूडी को। तो जूडी बोलती है कि तुम भी अब बहुत ज़्यादा बोलते हो और तुमको क्या नहीं लगता कि हाँ जो हम लोग ने खाना खाया वो सब सेम ही था। तो और तभी यहाँ पर लॉयड आ जाता है जो बोलते यहाँ से जाने लगता है। और तभी यहाँ पर लॉयड दिखाया जाता है जो कि पीछे मुड़कर देखता है कि लीना अभी यहाँ पर आयरन के पास आई होती है और कहती है कि हे और मुझे तुमसे कुछ बात करनी है, क्या हम कुछ मिनट के लिए बात कर सकते हैं? जिसपे कि लॉयड आयरन भी मान जाता है। और यहाँ पर सब देखकर लीला आयरन को कुछ बताती है जो अभी हमें नहीं बताया जाता है, जिसको देख कर के ये सब जल जाते हैं। और, और यहाँ पर आयरन काफ़ी खुश हो जाता है और यहाँ से लीला चली जाती है। और यहाँ पर आ, आ, वापस से आयरन अपनी ट्रेनिंग स्टार्ट कर देता है। और ये दोनों यहाँ पर जूडी और लॉयड बोलते हैं उसको देखकर कि, कि मैंने सुना नहीं कि उसने क्या उस बंदे को बोला। और यहाँ पर जूडी यहाँ पर उसको फेंक करके चली जाती है वापस आयरन के पास और आयरन से पूछती है कि मुझे थोड़ा सा रिस्पेक्ट दिखाओ, जब तुमसे कोई बोले तो तुमको उसका रिस्पॉन्ड करना चाहिए और उससे बात करनी चाहिए। जिस पे कि आयरन माफ़ी मांगता है और कहता है कि मैं तुम्हारे अंदर यहाँ पर बिल्कुल भी इंटरेस्टेड नहीं हूँ, तो बस मुझे जल्दी से बताते हो कि उसने तुमको क्या बोला लिलिया लेडसन ने, और यहाँ पर मुझे बताओ कि उसने क्या बोला, ऐसे ही पूछ रही होती है, जिसको सुन करके आयरन काफ़ी शौक होता है। और आयरन बताता है इसको जूटा को कि वो लड़की ने मुझे बताया कि प्रॉपर पोजीशन में कैसे ट्रेनिंग करें और इक्विपमेंट के साथ, और चली जाती है। तो अजूटा बोलती है कि तुम बोल रहे हो कि मैं तुम पे हारी ये बात पर बिलीव कर लूँ, तो आयरन बोलता है कि हाँ ये बात पर बिलीव करो क्योंकि ये सच है। और बोलती है कि क्या तुम दोनों एक दूसरे को पहले से जानते हो, क्या तुम दोनों लवर्स हो? जिस पे कि कहता है आयरन कि नहीं भैया देखो मैंने इसको पहली बार देखा है। जिस पर कि ये लड़की जूता चली जाती है और कहती है कि तुम्हारे फेस को देखकर ऐसा लगता है कि मैं तुमको बुली कर रही हूँ, लोग मुझे देख रहे हैं बहुत बेकार तरह से, तो मैं यहाँ से जा रही हूँ। तो आयरन वापस अपनी ट्रेनिंग को कंटिन्यू कर देता है और कहता है कि जैसा उस लड़की ने बोला है वैसे मैं करता हूँ।
और तभी यहाँ पर लॉयड आ जाता है और कहता है कि मुझे पूछना है तुमसे, क्या मैं तुमसे कुछ पूछ सकता हूँ कि तुमने लीला लिटसन के साथ क्या बात की और वो जो लड़की आई थी लाल बालों वाली, तुमने उससे क्या बात की? जिसके बाद सीन शिफ्ट होता है और हमें एक महीने बाद का सीन दिखाया जाता है और यहाँ पर ये बंदे लॉयड के साथ वाले दोस्त और लॉयड ट्रेनिंग कर रहे होते हैं, काफ़ी थके हुए होते हैं और यहाँ पर वो लोग देखते हैं और यहाँ पर लॉयड देखता है कि आयरन की ट्रेनिंग लीला करवा रही है और लीला करती है आयरन से कि देखो अपनी बैक को बेंड मत करो नहीं तो बेकार हो जाओगे और अपनी आपकी ब्रीथ को काफ़ी होल्ड करने की ट्राई करो। और यहाँ पे लॉयड बोलता है कि अब देखो मैं इन दोनों बंदे के बारे में ज़्यादा सोचता नहीं हूँ क्योंकि मैं जानता हूँ कि ऑब्जेक्टली अब ये लड़की से मैं जीत नहीं सकता हूँ। और ये बोलता है लॉयड कि अब देखो मैं जान गया हूँ कि मैं इस लड़की से जीत नहीं सकता हूँ और ये लड़की टॉप ट्रेनिंग होगी इस साल की लीला लीडसन बिना किसी डाउट के। और अब एरन फेरडे की सोचे तो ये एक ऐसा बंदा है जिसके बारे में मुझे डरने की कोई ज़रूरत नहीं, क्योंकि कम्प्लीटली अपोजिट है। मुझे तो लगता भी नहीं कि ये पास कर पाएगा, पर इस जैसे बंदे ने यहाँ तक आने का बहुत हार्ड ट्रेनिंग किया अपनी लाइफ को, पर ये कभी भी मेरे लेवल को रीच नहीं कर पाएगा, फिर ये चाहे कुछ भी कर ले। और लीला लिटसन के इंकरेजमेंट के बाद भी ये बंदा बस अभी ज़्यादा ट्रेनिंग नहीं कर पा रहा है और ये यहाँ से एकेडमी के निकलने के बाद वापस अपनी ओल्ड और यहाँ से एकेडमी से निकाल देने जाने के बाद ये वापस से अपनी पुरानी ज़िंदगी में वापस चला जाएगा और अब वापस से LAZY LORD बन जाएगा। और यहाँ पर तभी लॉयड कहता है कि चलो अब मेरा गोल है कि अब मुझे सेकंड प्लेस पर बने रहना है किसी भी तरीके से, और उस रीम रूम से निकलकर बाहर आ जाता है जहाँ देखता है कि जूटा अब ट्रेनिंग कर रही होती है, रनिंग कर रही होती है, जिसको देखकर ये बंदे के फ्रेंड बोलते हैं कि देखो जूटा को वो बहुत इंटेंस ट्रेनिंग कर रही है, वो रोज़ सुबह यहाँ पर आती है और ऐसे ही दौड़ती है और एक कॉमनर ऐसे अपने इफेक्ट डाल रहे हैं अपनी रैंक को बचाने में, ये काफ़ी अच्छी बात है, जिसको देख कर के लॉयड गुस्सा होता है और कहता है कि हमें भी अब रनिंग स्टार्ट करनी चाहिए। तो ये बंदा बोलता है कि हमने पहले से कर ली है। तो ये लॉयड बोलता है कि अगर तुमको हार्ड हो रहा है मुझे फॉलो करना तब यहाँ से भाग जाओ, क्योंकि तुम अब यहाँ पर नहीं रह सकते और तुम्हारे भागने पर तुम्हारी लाइफ डिपेंड करती है। फिर हमें तीन महीने बाद का सीन दिखाया जाता है जहाँ पर दोनों टीचर अब अहमद और यहाँ पर ये बंदे आए होते हैं और ये लोग देख रहे होते हैं सब बंदे की प्रैक्टिस को, जहाँ पर ये जूटा को देखते हैं कि ये जो तीनों बंदे हैं ये काफ़ी ट्रेन कर रहे हैं, जहाँ पर जूटा है और ये बंदा लॉयड है और यहाँ पर लीला है, ये तीनों यहाँ के बेस्ट स्टूडेंट है इस ईयर के। और LAZY LORD भी जो कि काफ़ी अब हेल्प कर रहा है और अब हमें उसको साथ LAZY LORD नहीं कहना चाहिए क्योंकि वो भी अब काफ़ी प्रैक्टिस कर रहा है, जिसके बाद यहाँ पे हमें क्लासरूम का सीन दिखाया जाता है, जहाँ पर अनाउंसमेंट होती है कि अब हम फाइनली मिड टर्म पर आ चुके हैं और यहाँ पर अब मिड टर्म का एलिमिनेशन एग्ज़ाम होगा, जहाँ पर काफ़ी बंदों को निकाला जाएगा। तो आप सबको समझना होगा और अब आप लोग को एक कोर्स दिया जाएगा जिसको आपको टाइम लिमिट के अंदर ही करना होगा। तो काफ़ी बंदे बोलते हैं कि ऐसा कोई चांस ही नहीं कि हम फिनिश कर सके इसको और टाइम पर। और ये बोलता है कि देखो ये एक ऑर्डिनरी बात है कि आप सबने इतनी ट्रेनिंग की है पिछले चार महीनों से और दौड़ने और स्विमिंग करने के अलावा भी आपने काफ़ी सारी चीज़ें की है, पर हमें कुछ बंदों को हम निकालने की ज़रूरत है। और यहाँ पर इस में जो आपको कोर्स में टाइम दिया जाएगा उसी के अंदर आप लोग को ये करना होगा और उसके में जो रैंकिंग आप लोग को दी गई है वो मैटर नहीं करती है। आप सबको यहाँ पर जो बंदे पाँच बंदे जो टॉप करेंगे, जो रैंक लाएंगे, जो नंबर वन से फाइव रैंक लाएंगे, उन बंदों को यहाँ जो पूरे एकेडमी के हेड हैं वो खुद आकर अवार्ड देंगे और इससे ज़्यादा बढ़िया मोटिवेशन आपके लिए कुछ हो नहीं सकती है। तो आज से कम से कम दस दिन बाद, आज से दस दिन बाद नाइन ओ क्लॉक को मॉर्निंग में सीधा टेस्ट स्टार्ट होगा और तब तक वैसे ही क्लास चलेगी जैसे चलती थी, आपको वही मील टाइम मिलेगा, उसमें आप जो भी आप कर सकते हैं वो करिए। और मैं आप सबको बेस्ट लव विश करता हूँ। और यहाँ पे हमें लॉयड दिखाया जाता है जो अपने बंदों के साथ खड़ा होता है और उसके बंदे कह रहे होते हैं कि लॉर्ड लॉयड हम लोग को लगता नहीं कि हम ऐसे कर पाएंगे क्योंकि ये काफ़ी कम टाइम दिया गया। और यहाँ पे लॉयड सोच रहा होता है कि लीला लिटसन और जूटा और कुछ और कपल लोग को छोड़ दे तो मुझे नहीं लगता है कि मुझे किसी और बंदे से चिंता करने की ज़रूरत होगी और मुझे कोई ऐसा रिस्क ही नहीं लेना है और मैं टॉप फाइव में तो एब्सोल्युटली आऊँगा ही आऊँगा। पर वो पता नहीं क्यों ये बंदा अब जो आयरन है वो अब मुझे अनईजी फील कराने लगा है, ये मुझसे आगे ऐसा लगता है कि निकलता जा रहा है। और यहाँ पे हमें जूटा दिखाई जाती है जो कि ट्रेनिंग कर रही होती है और उसने न्यू रिकॉर्ड बना दिया होता है और कहती है कि ऐसा लगता है कि अब ये आज के लिए बहुत इनफ हो गया। पर तभी वो देखती है यहाँ पर कि आयरन अपनी ट्रेनिंग करके बहुत थक गया होता है, गिर जाता है, पर फिर वापस अपनी ट्रेनिंग करने लगता है और कहता है, जूटा कहती है कि ये बंदा हमेशा अपनी लिमिट को लिमिट को अगेन अगेन पुश करता रहता है। और मुझे कंपेयर करूँ पहले दिन से जब ये बंदे को मैंने देखा था एकेडमी में, तब से लेकर अब तक इसकी फ़िज़िकल एबिलिटीज़ काफ़ी इम्प्रूव हो चुकी है, क्या चल रहा है। और बोलती है जूटा कि मुझे लगता है कि मुझे इस बंदे से कम विल पावर क्यों है और जिसको लोग एक लेज़ी लॉर्ड कहते हैं। और वापस जूटा मोटिवेट हो जाती है और अपनी ट्रेनिंग स्टार्ट कर देती है और कहते हैं कि ये बिल्कुल अनएक्स अनएक्सेप्टेबल है कि मैं इससे हारूँ। और यहाँ पे हमें डे वन का सीन दिखाया जाता है। अब टोटल नाइन डेज़ बचे हुए एग्ज़ाम के लिए और यहाँ पर ये दोनों इंस्टीट्यूटर आ गए होते हैं और कहते हैं कि आज इस साल काफ़ी लोग आएंगे, पर पता नहीं इस साल कितने बंदे ये टेस्ट को पास करेंगे और इस एकेडमी में बचेंगे। तो यहाँ पे अहमद बोलता है मुझे लगता है कि इस बार बस तीस ही बच्चे बचेंगे। तो ये बंदे बोलते हैं कि बस तीस, ये तो काफ़ी कम है। और यहाँ पे हमें एक बंदा दिखाया जाता है ओल्ड मैन, जो कि head master, head sword master होता है, जो यहाँ पर आ गए होते हैं खुद, जिसको अहमद देखकर काफ़ी हैरान होता है। और यहाँ पे वो हेड मास्टर को दिखाया जाता है जो कि हेड स्वॉर्ड मास्टर होते हैं करकॉन एकेडमी के, जिनका नाम आयरन होता है। और आ, बोलते हैं कि मुझे लगा कि ये बेटर होगा कि मैं खुद जाकर देखूं कि यहाँ पर सब लोग कैसा कर रहे हैं, जिस पर कि ये बंदा उनसे हाथ मिलाता है इंस्टीट्यूटर। और ये आयरन बोलते हैं कि आज तुम ना एक न्यू असिस्टेंट इंस्टीट्यूटर, मैंने सुना है कि तुम एक एडन किंगडम से हो, जिस पर कि ये बंदा बोलता है कि हाँ सर, ये काफ़ी अच्छी बात है कि मैं आपसे फाइनली मिल पाया। तो ये आर्यन बोलते हैं उससे कि तुमको क्या लगता है कि मैं कितना बूढ़ा हूँ? तो ये बंदा बताता है कि मुझे ऐसा लगता है कि आप 55 ईयर्स ओल्ड हैं, जिस पे कि यह हंसने लगता है क्योंकि आर्यन की एज अभी 90 साल होती है। और इस आ, ये बंदा जो इंस्टीट्यूटर होता है वो उसने साफ साफ झूठ बोला होता है बंदे को खुश। और यहाँ पे आर्यन बोलते हैं कि ये ट्रेनिंग रूम का एटमॉस्फेयर देखो, ये तो पिछले साल से भी काफ़ी ज़्यादा कड़ा लग रहा है, ऐसा क्यों? तो जिसपे कि ये बंदा बोलता है कि आप सारा मुझे मत दे दीजिए क्रेडिट, यहाँ पे बच्चे भी काफ़ी मेहनत कर रहे हैं। जिसपे कि ये बंदे डायरेक्ट दिखाता है लीला लीडसन को, जो बताता है कि ये देखिए लीला लीडसन है जो कि सेकंड जीनियस है लीडसन फैमिली की और स्वॉर्डमैनशिप की। और ये सच में जब से एग्ज़ाम हो रहा है हर एग्ज़ाम में सिंगल एग्ज़ाम में फर्स्ट प्लेस पा रही है। ये सच में एक ट्रू प्रोडिजी है और ये खुद भी जी रही है और ऐसा काफ़ी अच्छी बात है। और यहाँ पे एक बस पुअर थिंग ये है कि इसके पास खुद का कोई ड्रीम नहीं है, ये बस अपने बनाए हुए जो इसके फादर ने इसका पाथ बना दिया उसी को फॉलो कर रही है। ये ओल्ड मैन बताता है और कहता है ओल्ड मैन कि ये देखो ये जो इसकी सोसाइटी है वो उसको पुश कर रही है कि वो जो बन जाए और अच्छा करे जिससे कि ये आज सबका नाम रोशन कर सके, पर ये बंदी करना नहीं चाहती है। और यहाँ पर इनमें दिखाया जाता है कि जूता की अब बात होने लगती है कि ये, और आयरन बोलता है कि ये लड़की को भी तुमने मेंशन किया था लास्ट टाइम, ये सच में बहुत ज़्यादा अपने आप को कर रही है, ये काफ़ी अपने आप की लिमिट्स को पुश कर रही है, जिस पे ये इंस्टीट्यूटर बोलता है कि हाँ सर मैंने इसको मना करने का ट्राई किया था पर ये मेरी बात ही सुन नहीं रही है क्योंकि ये यहाँ की सबसे ज़िद्दी लड़की है और सारे ट्रेनिंग में से सबसे ज़िद्दी है। और आयरन बोलता है कि हमें इसे रोकना चाहिए, इसका टैलेंट वेस्ट होगा अगर ये ऐसे ट्रेनिंग करते करते मर जाती है, और ऐसे कोई ज़रूरत नहीं है, कोई रीज़न नहीं है कि ये इतना ज़्यादा करे और मुझे जाकर इसको खुद बोलना होगा। आयरन उसके पास चले जाते हैं और आयरन भी इसको रोक नहीं पाते हैं और वापस आ जाते हैं और कह बताते हैं आयरन की हे ये तो काफ़ी ज़िद्दी लड़की है और मैंने इसको रोकने का ट्राई किया, पर ये बोली कि मुझे आप एक ऐसा रीज़न दे दीजिए जिसको मैं रोक सकूँ अपनी ट्रेनिंग। और कहते हैं आयरन कि आयरन फ्रीडा को दिखाओ वो कहाँ पर है। और हमें यहाँ पे दिखाया जाता है कि ये कब से ट्रेनिंग कर रहा है, जो बताते हैं कि तीस मिनट से ट्रेनिंग कर रहा है। और हमें यहाँ पे दिखाया जाता है आयरन को जो कि अब काफ़ी अच्छा हो चुका है। तो आयरन बोलते हैं कि अब चलो इसको छोड़ दो, हम लोग यहाँ से चलते हैं और इसको रोकना वेस्ट ऑफ टाइम होगा और इसको करने दो, इसको अपनी पूरी पावर को अनलीश करने दो जब तक ये अपने आप की पावर को समझ नहीं आ रहा। ये लड़के का दिमाग जो है कम्प्लीटली इसके बॉडी को कंट्रोल कर चुका है। और यहाँ पे हमें आयरन दिखाया जाता है जो कि अब अपनी ट्रेनिंग करने के बाद अपने बेड पे लेटा होता है और कहता है कि इस समय पे कुछ पास्ट के कुछ दिनों में मेरे साथ काफ़ी सारी अजीब चीज़ें हुई। जो बंदे मुझे मोक करा करते थे, इग्नोर करा करते थे, उसने अब मेरे ऊपर ध्यान देना शुरू कर दिया। ये काफ़ी मुझे स्ट्रेंज फीलिंग देता है। और जो लीला है वो मेरी हेल्प पता नहीं क्यों कर रही है। ऐसा तो नहीं लगता है कि वो मेरे जैसे किसी बंदे की हेल्प करे, क्योंकि वो मुझे परेशानी से निकालना चाहती है। और मैं इसके बारे में अब मुझे सोचना बंद करना चाहिए और थोड़ा सोने की कोशिश करनी चाहिए। और आयरन सोने की कोशिश करता है, तभी वो एक बेड के टाइप की लेडीज़ के वहाँ पर गोद में आ जाता है और कहता है कि देखो ये लेडीज़ जो है यही है रीज़न मेरा बेड ना छोड़ने का, और इसी की वजह से मैं हमेशा सोता रहता हूँ। ये मेरी मॉम तो नहीं है मुझे पता है, पर ये मेरी मॉम की तरह एकदम गर्म है जो मुझे मेरी मॉम की फील दिलाती है और ये काफ़ी अच्छा फील होता है, इसीलिए मैं हमेशा से वापस नींद में चला जाता हूँ। पर तभी यहाँ पर आयरन की ओल्ड सेल्फ आ जाती है जो इसको काट कर यहाँ से निकालती है और आयरन यहाँ से निकलने की ट्राई करता है और ये लेडी उसका हाथ पकड़ लेती है। तो आयरन बोलता है आपका शुक्रिया, आपने जो भी अब तक मेरे लिए किया, पर मुझे अब यहाँ से जाना होगा, मुझे आपको अपने आप को अच्छा बनाना होगा। तभी यहाँ पे आयरन दिखाया जाता है जिसके अब बॉडी से काफ़ी अजीब सा ऑरा निकलने लगता है। और यहाँ पे हमें दिखाया जाता है कि अब आयरन ग्राउंड में आ गया होता है, मॉर्निंग हो गई होती है और एग्ज़ाम का टाइम पे आ गए होते हैं, सब इकट्ठा हो गए होते हैं। आयरन को सबको देख कर बोल रहे होते हैं कि देखो इस बंदे को ऐसा लग रहा है कि इसने पूरी रात अपने आप को पुश किया, अपने आप को ट्रेन किया है। और यहाँ पे लॉयड और उसका दोस्त भी आयरन का मजाक उड़ा रहे होते हैं, पर हमेशा की तरह आयरन इनको इग्नोर करता है। और यहाँ पे लॉयड सोच रहा होता है कि जो जूडी है उसने अपने आप को कुछ पिछले दिनों में इतना पुश किया, इतनी ज़्यादा ट्रेनिंग किया कि कोई भी देखकर उसको बता सकता है कि वो अपने इस समय बट कंडीशन पे है, बेकार कंडीशन पे है, तो ऐसा नहीं लगता है कि वो मुझे टक्कर दे पाएगी, मैं अब आसानी से यहाँ पर सेकंड प्लेस को हासिल कर सकता हूँ। और यहाँ पे आयरन को लीला देख रही होती है मुड़ करके, जहाँ पर आयरन उसको नहीं देखता। और यहाँ पर अहमद आ जाता है जो कहता है कि अब हमें अपना एग्ज़ाम स्टार्ट करना चाहिए क्योंकि अब आठ पचपन हो चुका है। इसीलिए मैं आपको एक बार आखिरी बार यहाँ पर बता देता हूँ सारे रूल को कि इस कोर्स में चार स्टेज होंगे, जहाँ पर पहले आपको यहाँ पर वेट लिफ्टिंग करनी होगी, दूसरे में बॉक्स पे जंप करना होगा, तीसरे में रनिंग करनी होगी, चौथे में स्विमिंग करनी होगी और आपको यहाँ पर फिनिशिंग लाइन पे पहुँचना होगा।
और ये सब यहाँ पर हर स्टेज पर एक ना एक इंस्टीट्यूटर को खड़ा कर दिया गया है जो आपके टारगेट पॉइंट पर पहुँचते ही आपको नेक्स्ट पर भेज देंगे, जिससे कि आप सबको पता चलेगा कि आप सबने कितनी मेहनत की है और आप सबने कितना इम्प्रूव किया है। और यहाँ पर सब अपने अपने यहाँ पर वेट लिफ्टिंग के पास खड़े हो जाते हैं और तभी यहाँ पर अहमद गो बोल देता है और एग्ज़ाम यहाँ पर स्टार्ट हो जाता है, जिसके बाद दिखाया जाता है कि हमेशा लीला बहुत तेज़ी तेज़ी से कर रही होती है और ऐसा देख करके लॉयड बोलता है कि देखो ये कितनी जल्दी कर रही है, जैसे मैंने सोचा था, पर मुझे उसके ऊपर छोड़कर अपने ऊपर फोकस लगाना चाहिए, मैं उतना फास्ट कभी नहीं हो सकता हूँ। और यहाँ पर दिखाया जाता है कि इसके लॉयड और उसके ग्रुप के बंदे बहुत मुश्किल से कर रहे होते हैं और तभी यहाँ पर यहाँ पर देखते हैं कि आयरन भी बहुत जल्दी जल्दी कर रहा होता है, वो भी काफ़ी, जिसको देख कर के लॉयड बोलता है कि ये बंदा आखिरकार क्या प्लान कर रहा है, ये अपने आप को पूरा ही बर्न करना चाहता है क्या। जब वहाँ पर अनाउंसमेंट होती कि लीला लिटसन ने स्टेज वन को क्लियर कर लिया और वो स्टेज टू पर जा रही है, जिसको देखकर लॉयड बोलता है कि ये हमेशा की तरह बहुत फास्ट है। और तभी वहाँ पर इंस्टीट्यूटर बोलता है कि आयरन फेरेरा ने भी अब पहले स्टेज को क्लियर कर लिया है, जिसको देख करके लॉयड बोलता है कि क्या इस बंदे ने स्टेज वन को क्लियर कर लिया। और यहाँ पे दिखाया जाता है कि आयरन काफ़ी थका हुआ लग रहा होता है और यहाँ पे लॉयड बोलता है कि कैसे इस बंदे ने स्टेज वन को क्लियर कर लिया, पर कोई बात नहीं, ये बंदा अब पक्का जा कर के आगे डिस्क्वालीफाई हो जाएगा, मुझे इस पर हंसना चाहिए। जिस पर कि यहाँ पर हमें दिखाया जाता है आयरन जो अब यहाँ पर जंपिंग बॉक्स पे आ गया होता है और यहाँ पर इसको कर रहा होता है और बोलता है आयरन कि मुझे ऐसा फील हो रहा है कि मेरी पूरी बॉडी दर्द हो रही है, मैं ये बात यहाँ पर मैं ये खुद सरप्राइज़ हूँ अपने आप को देख कर कि मेरी पूरी बॉडी जल रही है, पर फिर भी मैं अपने आप को पुश करता जा रहा हूँ और मुझे ओवर डू करना पड़ रहा है, मैं जैसा फील कर पा रहा हूँ, पर ये कोई बात नहीं, पर मुझे अपने आप को अपनी जगह पे बचाना होगा और अपने आप को और तेज़ करना होगा। जिसके बाद यहाँ पर आयरन बहुत तेज़ स्पीड बढ़ा देता है और तभी वहाँ पर अहमद बोलता है कि आयरन फरेरा ने स्टेज टू को भी क्लियर कर लिया और यहाँ पर इसको देखकर कि लॉयड हैरानी हो जाता है क्योंकि वो अभी भी स्टेज वन ही पर होता है। अब यहाँ पे हमें दिखाया जाता है कि जूडी भी बहुत तेज़ तेज़ कर रही होती है और यहाँ पर हमें और यहाँ पर हमें SWORDMASTER भी दिखाए जाते हैं जो देख रहे होते हैं और यहाँ पे iron long distance running stage three पर आ जाता है जहाँ उसके आगे लीला होती है और यहाँ पर इन दोनों में मुकाबला चालू हुआ ही होता है और बोलता है आयरन की मुझे बहुत अजीब फील हो रहा है, पर अपने आप की फीलिंग को आयरन कंट्रोल करने की कोशिश कर रहा होता है और अपने आप को थकने नहीं दे रहा होता क्योंकि वो चाहता है कि वो लीला को बीट करे इस टाइम पर। पर तभी यहाँ पर उसकी नज़र पड़ती है जहाँ पर लीला से भी आगे जूडी निकल जाती है और यहाँ पर आयरन देखता है कि जूडी उससे आगे निकल चुकी है और यहाँ पर जूडी बोलती है कि मैं किसी से हार नहीं सकती हूँ क्योंकि मैंने बहुत सारी ट्रेनिंग की है, बहुत मेहनत की है और मैंने काफ़ी सारे ताने सुने हैं। यहाँ पर हमें दिखाया जाता है कि इसका और यहाँ पे कुछ लोग बोल रहे होते हैं कि देखो इस लड़की को, इसने कैरॉन एकेडमी में अप्लाई किया हुआ है जहाँ पर हाई रैंकिंग ग्लोबल भी फेल हो जाते हैं जा कर के, इसको लगता है कि ये बहुत ही स्पेशल है, दूसरों से अलग है, पर ये तब भी एक बहुत बेकार लड़की है जो अपने कदमों पे कभी अपना रास्ता नहीं बना पाएगी, कभी सक्सेस नहीं हो पाएगी। जिसको सोच करके जूडी बोलती है कि नहीं, मैं अपने पैरों से खुद ही रास्ता बनाऊंगी और मैंने इतने सारी हार्डवर्क की है तो अब मैं हार नहीं सकती हूँ, मैं सबको हरा दूंगी और मैं कभी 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 नहीं हार मानूंगी। और यहाँ पर दिखाया जाता है कि जूडी यहाँ पर स्टेज फोर पर सबसे पहले आ जाती है और बोलती है कि मैं किसी से नहीं लूज़ करूँगी और स्विमिंग स्टार्ट कर देती है और उसके पीछे पीछे आयरन भी आ जाता है। क्यों मुझसे लीला आगे चली गई, मैं इसको हरा क्यों नहीं पा रही हूँ? मुझे पता है कि मैंने अपने आप को बहुत ज़्यादा ही पुश कर दिया है, पर फिर भी मैं इसको हरा नहीं पा रही हूँ। ऐसा मैं क्या करूँ कि मैं इसको हरा पाऊँ? और इसी डिप्रेशन में जूडी रोने लगती है और बोलती है कि मैं बहुत फ्रस्ट्रेटेड हो चुकी हूँ और मैं बहुत थक चुकी हूँ। और यहाँ पर जूडी बोलती है कि मुझे अब थोड़ा सा पीस चाहिए और यहाँ पर जूडी पानी में डूबने लगती है। और यहाँ पर हमें दिखाया जाता है कि आयरन जो होता है वो जूडी को पकड़ करके जहाँ से यहाँ पर स्टेज फोर स्टार्ट हुआ था उधर तरफ ले जा रहा होता है। जिसके बाद जूडी सांस लेती है और बोलती है आयरन से कि ये तुम क्या कर रहे हो, छोड़ दो मुझे, तुम ऑलमोस्ट वहाँ पर जाने वाले थे, मेरे बारे में चिंता मत करो और जाओ यहाँ पर। पर आयरन उसकी बात नहीं सुनता और जूडी को यहाँ पर ले आता है और वहाँ पर तभी टीचर आ जाते हैं और आयरन बोलता है जूडी क्या तुम ठीक हो? तो टीचर बोलते हैं तुम उसको मुझ पर छोड़ दो और तुम जाओ जल्दी से। और तभी आयरन जाने वाला होता है पर देखता है कि लॉयड और कुछ बच्चे और उसके आगे पहले से निकल चुके होते हैं और आयरन भागता है तभी तेज़ी से और जूडी देखती है और जूडी की आंखें बेहोश हो जाती है जूडी यहाँ पर और बोलती है कि ये सच में इडियट था। और उसके बाद हमें दिखाया जाता है कि यहाँ पर जो लॉयड के साथ बंदे रहते हैं वो रो रहे होते हैं, बोलते हैं कि मैंने बहुत हार्ड किया पर मैं तब भी फेल हो गया। तो यहाँ पे टीचर आ जाते हैं और कहते हैं कि ये बहुत जल्दी होगा कि तुम अपने आप को बहुत बेकार फील करो स्टूडेंट, अभी भी दो तो एग्ज़ाम बचे हुए हैं, तो अब जल्दी से खड़े हो जाओ और पुरानी बातों को छोड़कर अपने आप को नेक्स्ट एग्ज़ाम के लिए तैयार करो और गिव अप मत करना। जिसको सुन करके वो तीनों खुश हो जाते हैं और इन्जॉय करने लगते हैं। और अहमद बोलता है कि जैसा मैंने एक्सपेक्ट किया था उससे ज़्यादा स्टूडेंट पास हो गए और अभी ये सिर्फ पहला ही एलिमिनेशन राउंड है कंपेयर टू लास्ट ईयर। और यहाँ पर मैं और यहाँ पर दूसरा टीचर बोलता है कि हाँ इस साल कुछ डिफरेंट है पिछले सालों से, यहाँ पर इस बार काफ़ी सारे नेचुरल टैलेंट स्टूडेंट आए हैं जो कि यहाँ पर हाईलाइट हुए हैं मिड टर्म में। और यहाँ पर जो कि एक नंबर थर्टी फाइव है स्टूडेंट जिसका नाम आयरन फेरेरा है, वो तो काफ़ी अच्छा किया, ये सच में काफ़ी अच्छा बच्चा था। और यहाँ पर एक बच्चा दिखाया जाता है स्टूडेंट जो कि लॉयड के साथ रहता है, वो आयरन को देखकर बोल रहा होता है ये कैसा लड़का है, इसने पता नहीं ऐसा क्यों किया एग्ज़ाम के बीच में, ये अपने आप को नाइस दिखाना चाहता था कि ये बहुत अच्छा है लग रहा है, इसीलिए चलते हुए इसने जूडी की जान बचाई और इसी की वजह से मैं पाँचवें प्लेस पर आ पाया। और यहाँ पर वो पाँचवें प्लेस पर आया होता है जिसको कॉन्ग्रेचुलेशन उसके दोस्त लोग उसको दे रहे होते हैं और यहाँ पर ये शो ऑफ कर रहा होता है।
और तभी यहाँ पर लॉयड आ जाता है और बोलता है, लेंस कॉन्ग्रेचुलेशन कि तुम यहाँ पर आ पाए। तो ये लेंस बोलता है कि मुझे तुमको थैंक यू बोलना चाहिए क्योंकि तुम्हारी गार्डियंस की वजह से मैं यहाँ तक आ पाया। जिस पर कि लॉयड बोलता है कि अरे चिंता मत करो, मैंने कुछ ज़्यादा नहीं किया, ये सब तुम्हारा ही मेहनत का नतीजा था। और उसको कंग्रेचुलेशन करता है सेकंड प्लेस आने पर लॉयड को और बोलता है कि मैं जानता हूँ कि तुम इससे भी अच्छा अचीव कर सकते हो। और यहाँ पर लॉयड आयरन को देखता है और बोलता है कि जो बन, इस बंदे ने परफॉर्मेंस दिखाई है मिड टर्म में, ऐसा लग रहा है कि ये एक ऐसे लेवल पे पहुँच चुका है जहाँ पर अब मैं इससे कैचअप नहीं कर सकता हूँ। अगर जूडी ने अपने आप को बिल्कुल बर्न ना किया होता, उसने अपने आप को डुबाया ना होता, अपने आप को तब थकाया ना होता, तो पक्का मैं चौथी प्लेस पर आता। और मैं इस बंदे को अब सच में एडमिट करने लगा हूँ कि ये एक सच में मुझसे आगे निकल चुका है और मैं एक परफेक्ट लूज की तरफ जा रहा हूँ। जिसके बाद हमें नेक्स्ट डे का सीन दिखाया जाता है जहां पर अभी आयरन अपनी प्रैक्टिस कर रहा होता है, दौड़ कर थक जाता है और बोलता है तभी वहाँ पर आ, और फिर तभी वहाँ पर लीला आ जाती है जो बोलती है आयरन को कि तुमने ऐसा कुछ क्यों किया, तुमने ऐसा बेकार काम क्यों किया, मैं जानती हूँ कि तुम्हारा मतलब क्या था पर तुमने ऐसा क्यों किया। तो यहाँ पर आयरन बोलता है कि मैंने ऐसा क्या किया से तुम्हारा ये मतलब है कि मैंने जूडी की क्यों मदद की, मैंने उसको क्यों बचाया। जिस पर ये लीला बोलती है हाँ तुमने ऐसा क्यों किया। तो आयरन बोलता है कि मैंने बस ऐसा इसीलिए किया क्योंकि मुझे वह फील हुआ। जिस पे कि लीला उसको डांटती और कहती है तुमको नहीं पता था कि अगर तुम उसको यहाँ पर रेस्क्यू ना करते तो उसको कोई ना कोई टीचर आकर के जा कर के उसको बचा ही लेता डूबने से, और तुम यहाँ पर अगर मुझसे कम्पीट करते हो और सेकंड प्लेस पर आते तो तुमको यहाँ पर कॉन्टिनेंट के ग्रेटेस्ट स्वॉर्ड मास्टर से तुमको गिफ्ट मिल जाता कुछ ना कुछ, और तुमने ऐसा किया और जो बंदे तुमको परेशान करते थे, तुमको गंदा बोलते थे, उन सबको तुम मुंह तोड़ जवाब दे सकते थे, पर तुम जानते हो ना तुमने क्या किया। जिस पर कि आयरन बोलता है कि तुम जानती हो मुझको सब यहाँ पर LAZY LORD कहते थे और मैं यहाँ पर ऐसा मुझे फील होता था कि मैं एक ज़मीन के अंदर धंसा हुआ हूँ जहाँ से मैं वहाँ से निकलने के लिए कुछ करना ही नहीं चाहता। मैंने एक बार भी ट्राई नहीं किया वहाँ से निकलने का और मैं वहाँ पर सोता ही रहा, पर तभी मुझे वहाँ से मेरी फैमिली ने निकाला जो मुझे बहुत प्यार करती थी। और इसी तरह से मैं वहाँ पर किसी बंदे को जो मेरे सामने ही डूब रहा है मैं उसको किसी तरह से डूबने नहीं दे सकता हूँ अगर वो मेरे सामने है, और यही रीज़न है कि मैंने वो चीज़ किया पिछले दिन। तो बस यही मेरा रीज़न था। जिसको सुन कर के यहाँ से लीला जाने लगती है और बोलती है कि तुमको पता है ना, तुमने बोला था कि तुमने एक साल से स्वॉर्ड नहीं चलाई है, तुमको पता है कि फिजिकल ट्रेनिंग और स्वॉर्डमैनशिप में क्या डिफरेंस है, उसमें दोनों में इफेक्ट और टैलेंट की बहुत ज़्यादा रिक्वायरमेंट है, पर तुमको पता है जो स्वॉर्डमैन है उसमें तुमको टैलेंट बहुत ज़्यादा चाहिए होता है और टैलेंट एक नेसेसरी होता है स्वॉर्डमैनशिप के लिए, और तुमको अगर अपने अपोनेंट से हारना नहीं है तो तुमको एक अच्छे स्वॉर्ड मास्टर से पर्सनली गाइड लेनी चाहिए जो कि तुमको काफ़ी अच्छा कर सकती थी अगर तुमने वो डिसीज़न पिछले दिन ना लिया होता और मैं अब तुम्हारी मदद खुद भी नहीं कर पाऊँगी। तो अब तुमने जो डिसीजन और तुम्हारे ऊपर अब जो बंदे हँसते थे अब वो तुम पर बहुत ज़्यादा हंसेंगे। मैं होप करती हूँ कि तुमने जो डिसीजन पिछले दिन लिया था अब उस पर तुम लाइफ टाइम रिग्रेट ना करो। जिस पे कि आयरन बोलता है लीला से कि तुमने मेरी मदद इतने दिनों तक क्यों की? तो लीला उसको बोलती है कि मैंने तुम्हारी मदद इसलिए की क्योंकि मैं नहीं चाहती थी कि किसी भी इनोसेंट बंदे के बहुत सारे लोग इतनी गंदी गंदी बातें बोले, जिसका बस यही मतलब था और मैं यही चाहती थी। यहाँ पर आयरन उसकी अलीला की बात सुन ही रहा होता है और यहाँ पर हमें ऑडिटोरियम का सीन दिखाया जाता है जहाँ पर रिजल्ट के अनाउंसमेंट हो रही होती है कि 35 स्टूडेंट ने पास किया है फर्स्ट रैंक से और 78 ने बनाया है सेकेंड रैंक और टोटल मिलाकर के 138 सक्सेसफुली स्टूडेंट्स पास हुए हैं। और यहाँ पर जो भी बंदे पास हुए हैं उनका रिवॉर्ड दिया जाएगा स्वॉर्ड मास्टर के द्वारा उनके इंटरव्यू के बाद। और यहाँ पर तभी स्वॉर्ड मास्टर अहमद से कहते हैं कि वेट, तुमने किसी बंदे के नाम लेना भूल गए। तो जहाँ पर बोलते हैं कि हाँ 311 यहाँ पर आओ जिसका नाम है आयरन फरेरा। और यहाँ पर आयरन भी शौक हो जाता है और लीला और यहाँ पे लॉयड भी शौक हो जाते हैं और बताया जाता है कि जो कि कंपटीशन था वो सच में बहुत इंटरेस्टिंग था। तुमने बहुत अच्छा काम किया, तुमने स्ट्रगल करते हुए भी काफ़ी लोगों से आगे निकले और तुमने एक काफ़ी अच्छा काम किया जिससे कि हम सब एकदम सरप्राइज़ हो गए और यहाँ पर हम सबने चॉइस किया कि तुमको यहाँ पर बुलाया जाए और तुम सच में काफ़ी अच्छी चॉइस हो हमारे लिए कि तुम हमारे लिए ट्रेनिंग बने। तुमने अपने आप को सेक्रीफाइस किया वहाँ पर और यहाँ पर जो सिचुएशन थी उसको बाहर हाथों से निकलने से रोक लिया और ऐसे रिज़ल्ट में तुमने यहाँ के एक स्टूडेंट को बचाया डूबने से। और यहाँ पर हम सब स्टूडियो की जितने भी टीचर्स हैं उन सबने सोचा है कि हम सब तुमको एक काफ़ी अच्छा वर्थ जो तुमने अच्छा काम किया उसके लिए तुमको एक रिवॉर्ड देंगे, जिसके लिए सब यहाँ पर क्लैप करते हैं यहाँ पे आयरन के लिए और आयरन काफ़ी खुश होता है। जिसके बाद यहाँ पे हमें इंटरव्यू होते हुए दिखाया जाता है जहाँ पर लॉयड का इंटरव्यू हो रहा होता है और यहाँ पे और यहाँ पे लॉयड बोलता है कि हाँ मैं समझ गया हूँ कि मैं थोड़ा सा नैरो माइंडेड हूँ पर अब मैं नहीं रहूँगा। तो यहाँ पर स्वॉर्ड मास्टर उसको बोलते हैं कि मैंने देखा है कि तुम्हारे पास काफ़ी अच्छा कॉन्फिडेंस है और तुम एक नैरो माइंडेड भी हो, पर तुमने अपनी आप की गलतियों को माना डायरेक्टली। और यहाँ पर लॉयड बोलता है कि हाँ अब मैं जो कि एरोगेंट था अब मैं अपने आप को बदलने का चेंज करूँगा और मैं यहाँ पर आकर के आपसे कुछ सीख पाया, ये काफ़ी अच्छा था, अब मैं ऐसे ही करूँगा जैसे आपने मुझे एडवाइस दिया। और ये यहाँ से लॉयड चला जाता है। यहाँ पर स्वॉर्ड मास्टर लॉयड को सोचकर बोल रहे होते हैं कि ये एक ऐसा एक्सेप्शनल बच्चा है जो अपनी स्टेट के बारे में एक बहुत अच्छे से जानता है, ये एक काफ़ी अच्छा एक्टिव बंदा है जो कि अपने आप की वीकनेस को बहुत जल्दी ओवरकम कर लेता है। ये एक ऐसा बंदा है जिसके पास एबिलिटी है कि जिस जो भी बंदे इसके अगल बगल रहेंगे वो उनको भी अपने साथ साथ आगे बढ़ाएगा। ये काफ़ी अच्छा है, पर इसके पास एक बहुत बेकार चीज़ है, इसका जिद्दीनेस और इसका घमंड, जो कि एक हाई रैंकिंग नोबल के पास होना ही चाहिए। और जिसके बाद हमें यहाँ पर लीला दिखाई जाती है जो कि फर्स्ट प्लेस पर आई होती है इस साल पिछले साल के लोगों से। और वो वहाँ पे बताया जाता है कि बहुत सारे लोग आते हैं पर तुम एक गिफ्टेड इंडिविजुअल स्टूडेंट हो इस ईयर की। और यहाँ पर लीला बोलती है कि क्या मैं आपको आप बोल सकती हूँ कि आप मुझे पर्सनली गाइड करें स्वॉर्डमैनशिप में, जो कि मैं एक रिवॉर्ड की तरह आपसे मांग रही हूँ, जिस पर कि यहाँ पर स्वॉर्ड मास्टर डिनाई कर देते हैं और कहते हैं कि चलो मैं तुमको एक एडवाइस देता हूँ कि देखो किसी के दिखावे में मत आओ, बस दूसरों की तरह मत करने की कोशिश करो, जैसे तुम्हारी लाइफ है वैसे तुम अपनी लाइफ को जियो। जिसको कि सुन करके लीला हैरान होती है और स्वॉर्ड मास्टर बोलते हैं कि देखो अपना टाइम यहाँ पर रहकर बर्बाद मत करो और जा कर के अपने वापस फैमिली में जाओ और उनकी जो स्वॉर्डमैनशिप शिप है उसको जाकर सीखो, वो तुम्हारे लिए ज़्यादा बेनिफिशियल होगी। जिस पर कि लीला बोलती है कि मैंने बोला आप मुझे क्या स्वॉर्ड मास्टरशिप सिखा सकते हैं स्वॉर्ड मास्टर, तो जिस पर कि यहाँ पर स्वॉर्ड मास्टर जान जाते हैं और कहते हैं कि जैसा मैंने सोचा था ये मेरी गलती है कि तुम मेरी बात को मानोगी। और यहाँ पर स्वॉर्ड मास्टर बोलते हैं कि ये कमरा काफ़ी बड़ा है तो क्या हम यहाँ पर ये अपनी ट्रेनिंग को शुरू करें, अगर तुम माइंड ना करो। जिस पर कि लीला बोलती है थैंक यू सर। और यहाँ पर फिर सीन शिफ्ट होता है जिसके बाद दिखाया जाता है एक लास्ट बंदे को जो कि अपना एरन होता है और बोलते हैं एरन जिससे एक स्वॉर्ड मास्टर कि आयरन तुमको ऐसा क्या चीज़ चाहिए जो तुम हमसे मांग सकते हो, तुम फ्रीली कुछ भी मांग सकते हो जो तुमको चाहिए, तुम उसको चीज़ को मांग सकते हो, हम पूरा करने की कोशिश करेंगे। और यहाँ पर और मास्टर बोलते हैं कि मैं तो बहुत ज़्यादा यहाँ पर क्यूरियस हूँ कि आखिरकार आयरन जैसा बंदा मुझसे मांगेगा क्या, मैं इसका रिप्लाई बस जल्दी से जानना चाहता हूँ। तो आयरन बोलता है कि क्या मैं यहाँ पर कुछ भी मांग सकता हूँ जो मैं चाहता हूँ। मुझे पता है ये सुनने में तो थोड़ा अजीब लगता है पर मुझे नहीं पता कि मैं आपसे मांगूं क्या, तो मुझे माफ़ कर दीजिएगा। तो यहाँ पर स्वॉर्ड मास्टर बोलते हैं कि तुमको बार बार अपोलोजाइज़ करने की ज़रूरत नहीं है, इनफैक्ट तुम अच्छे ऑनेस्ट बात बोल रहे हो तो ये काफ़ी अच्छी बात है। और यहाँ पर स्वॉर्ड मास्टर अपने मन में सुनते हैं कि मैंने सुना था कि ये बंदा बस सोता रहता है, पंद्रह साल इसने अपने बेड पर बिताया है, पर ये बंदा काफ़ी अजीब बिहेव इसलिए कर रहा है क्योंकि ये ऐसा पहली बार हुआ है कि ये अब सोशल हो सके लोगों से, और इसके लिए ये थोड़ा कंफ्यूज होगा बोलना भी।
और ये लगता है कि ऐसा है बच्चा है जिसको काफ़ी लोगों ने टीज़ किया, परेशान किया है। और यहाँ पर स्वॉर्ड मास्टर बोलते हैं चलो ठीक है, चलो अब बताओ मुझे कि तुम्हारे साथ आखिरकार हुआ क्या था। और यहाँ पे हमें कुछ बातें स्किप करके दिखाई जाती हैं, जहाँ पर आयरन बोलता है कि थैंक यू स्वॉर्ड मास्टर, आपने जो भी मुझे बताया वो मेरे लिए काफ़ी हेल्पफुल था। जिस पर कि स्वॉर्ड मास्टर बोलते हैं कि चलो ये अच्छी बात है मेरे लिए भी कि मैंने तुम्हारी मदद कर पाया। और बोलते हैं स्वॉर्ड मास्टर कि मैं अब तुमको एक एडवाइस देना चाहता हूँ जो कि मतलब अलग हो स्वॉर्ड मास्टरशिप से। और यहाँ पर बोलते हैं स्वॉर्ड मास्टर कि देखो यहाँ पर काफ़ी सारे एक्सेप्शनल टैलेंट आए हैं, जैसे कि लाइला और लिटसन की तरह, पर काफ़ी सारी चीज़ें यहाँ पर होती हैं और हमें लाइला के बारे में अब बात नहीं करनी चाहिए। अब अब चलिए मेन बात पे तुमसे मैं बात करता हूँ, जिस पर कि बोलता है आयरन की मेन टॉपिक। तो यहाँ पर स्वॉर्ड मास्टर बोलते हैं कि मेरी कॉन्शियसनेस कहती है कि मुझे तुमको एक रिवॉर्ड देना चाहिए कुछ वर्डों के साथ जो कि तुम्हारे लिए काफ़ी आए। ये अगर मैं डिटेल में बोलूँ तो मैं तुमको सिखा सकता हूँ वे ऑफ स्वॉर्ड, जो कि मेरी एडवाइस होगी कि तुम एक फील्ड में जा रहे हो जिसमें कि तुमको सारी बातें जाननी है, तो तुम मुझसे पूछ सकते हो कुछ भी अगर तुमको स्वॉर्ड के बारे में कुछ भी जानना है। तो ये आयरन बोलता है कि सॉरी सर, पर मुझे एब्सोल्युटली कोई आइडिया नहीं है कि मैं आपसे आखिरकार पूछूं क्या। अगर मैं ऑनेस्टली बताऊं तो मैंने बस स्वॉर्ड यहाँ पर स्विंग करने तभी स्टार्ट किया था जब मैं इस एकेडमी में आया था, उसके एक मंथ पहले से ही, जिसकी बातें सु-, सुन रहे होते बहुत ध्यान से स्वॉर्ड मास्टर। और बोलते हैं है आयरन कि ये काफ़ी एम्बेरसिंग होगा, पर मुझे कुछ आइडिया ही नहीं कि मैं आखिर आपसे मांगूँ क्या और आपसे पूछूँ क्या, और मैं इस स्टेट में नहीं हूँ कि मैं कुछ ऐसी चीज़ जानता हूँ जो मुझे इवन चाहिए हो। तो इस पर स्वॉर्ड मास्टर बोलते हैं आयरन, जो आयरन थोड़ा घबरा जाता है कि उसने कुछ गलत बातें तो नहीं बोल दी, और बोलता है कि सॉरी स्वॉर्ड मास्टर, मैं अवेयर हूँ कि आप वह बहुत रेयर अपॉर्चुनिटी को मिस कर रहा हूँ कि आप मुझे खुद सिखाएं। तो यहाँ पर स्वॉर्ड मास्टर उसके पास आ जाते हैं और कहते हैं कि देखो थोड़ा सा ये काफ़ी बेकार थिंग होगा, पर थोड़ा सा यहाँ पर मुझसे ज़्यादा अपोलोजाइज या सॉरी बार बार मत बोला करो, क्योंकि एक जो अच्छा स्वॉर्डमैन होता है वो बहुत कॉन्फिडेंस में भरा होता है। क्या तुमको ये ये नहीं लगता? तो आयरन बोलता है कि हाँ हाँ। और यहाँ पर स्वॉर्ड मास्टर बोलते हैं कि चलो ठीक है, तुमको कुछ समझ नहीं आ रहा कि आखिरकार तुमको चाहिए क्या, तो हम तुम्हारे रिवॉर्ड को डिले कर देते हैं, और जब तुमको कुछ चाहिए हो, जब तुम इनकम्प्लीट फील करो कि हाँ मुझे कुछ चाहिए, मैं अब इनकम्प्लीट फील कर रहा हूँ, तो तुम मेरे पास किसी भी टाइम आ सकते हो और मुझसे मांग सकते हो। क्या अब तुम तुम अब सेटिस्फाइड हो? तो यहाँ पर आयरन यहाँ पर उनको थैंक यू बोल करके चला जाता है। और यहाँ पे हमें दिखाया जाता है कि अब आयरन बाहर आ चुका होता है, जिसको विंडो से जाते हुए स्वॉर्ड मास्टर देख रहे होते हैं और बोलते हैं कि ये सच में एक काफ़ी अनयूजुअल सा बंदा है जो कि मुझे काफ़ी अलग सा फील देता है।
ये बंदा ऐसा लग है कि इसके पास कोई नॉलेज नहीं है स्वॉर्डमैनशिप के बारे में, पर इसके बंदे के बाद तब भी कोई ऐसी चिंता की बात नहीं है या कोई इसको एंजाइटी नहीं कि इसको कुछ पता नहीं है जो फील्ड में ये जाना चाहता है, स्पेशली इसका क्या गोल है वो, वो बस उसी की तरफ जा रहा है। ऐसा लग रहा है कि इस बंदे को पहले से ही कोई गाइड कर रहा है। और अगर मैं सोचूं तो इस, इससे पहले एक ऐसा बंदा इस एकेडमी में था जो कि एक स्पेशल टैलेंट के साथ बंदी थी, जो कि एक स्पेशल टैलेंट के साथ थी, जिसका ओवर फ्लोइंग कॉन्फिडेंस था और उसका जो पर्सनैलिटी थी वो तो बिल्कुल अनप्रेडिक्टेबल थी और वो काफ़ी डिफरेंट थी, जिसका ऑरा भी काफ़ी डिफरेंट था जो मुझे काफ़ी फील होता था। और फिर सीन शिफ्ट होता है, हमें दिखाया जाता है कि आयरन अपनी ट्रेनिंग कर रहा होता है, पुशअप कर रहा होता है, तभी यहाँ पर जूडी आ जाती है और बोलती है कि तुम फिर से यहाँ पर वर्कआउट कर रहे हो, मुझे लगा ही था कि तुम यहाँ वर्कआउट ही कर रहे होगे, पर चलो ठीक है। और बताती है कि चलो कल से हम सब यहाँ पर स्वॉर्डमैनशिप की ट्रेनिंग करेंगे कल से, तो तुम जा रहे हो, मुझे पक्का पता है कि तुम अपनी फिर से डेली शॉट को घुमाना शुरू कर दोगे सीधा। जिस पर कि आयरन खड़ा हो जाता पूछता है क्या तुमने क्या बोला। तो यहाँ पर जूडी बोलती है तो चलो मैं तुमको बता ही देती हूँ कि मैं यहाँ पर कुछ तुमको बोलने आई थी। और यहाँ पर जूडी धीरे से, बहुत धीरे से थैंक यू बोलती है, बहुत आराम से नहीं बोलती, जिसको सुनाई भी ढंग से नहीं देता आयरन को, पर तब भी आयरन कुछ नहीं बोलता। अब बोलते हैं जूडी कि अब मैं श्योर हूँ कि मैं तुमको रीपे कर पाऊंगी तुम्हारा फेवर को, तो चिंता मत करो। जिस पे कि आयरन बोलता है चलो ठीक है। तो यहाँ पर जूडी बोलती है कि चलो ठीक है, अब हम दोनों जो हैं एक दूसरे का ख्याल रखेंगे अब से। और यहाँ पर जिस बात को सुन करके आयरन बहुत हैरान रहता है क्योंकि अभी तक उससे लाइला के अलावा एकेडमी में कोई बंदा बोलता नहीं था ठीक से। और यहाँ पर जूडी बोलती है कि अब हम एक दूसरे का ध्यान रखेंगे और हम हम साथ में खाना खाएंगे, क्योंकि जब से तुम यहाँ पर आए हो तुम अकेले बैठ करके खाना खाते हो, और ये अभी अच्छा होगा कि हम साथ में स्वॉर्डमैनशिप की ट्रेनिंग करें, जिस पर कि जूडी बहुत ज़्यादा खुश हो जाती है और एक मुक्का भी आयरन को मार देती है और बोलती है कि मुझे आंसर दो, क्या तुम मेरे साथ करोगे। तो यहाँ पर काफ़ी गुस्सा हो जाती है जूडी और काफ़ी डरावनी दिख रही होती है, जहाँ पर आयरन डर जाता है और बोलता है कि क्या करेंगे। और यहाँ पे कहता है आयरन की तो काफ़ी अजीब फील हो रहा है कि यहाँ पे। तो जूडी यहाँ पे जाने लगती है, कहती है कि चलो गंदी बातें मत सोचो और मुझे तुम अपनी बड़ी बहन कहो, मैं यहाँ से जा रही हूँ, बोलो कि बिग सिस्टर अब जा, आप जा रही हो, फिर मिलते हैं। तो यहाँ पे आयरन बोलता है कि तुम मेरी बिग सिस्टर कैसे हो गई, मैं तुमसे तीन साल बड़ा हूँ, तुम तुम मुझसे तीन साल छोटी हो। पर तो भी बोलती है जूडी कि तब भी चलो ठीक है, तुम मेरे छोटे भाई हुए, ये कोई बुरा तो नहीं फील करना ना। और यहाँ पे हमें सीन शिफ्ट होता है, दिखाया जाता है नेक्स्ट डे का सीन, जहाँ पर आयरन और जूडी खड़े होते हैं, जहाँ पर वो लोग कुछ देख रहे होते हैं। और यहाँ पर जूडी बोलती है कि तुम इस सॉन्ग के बारे में जानते हो? ये एक टर्टल का है जो कि शॉर्ट दिया गया था इस गाने को ग्रिल और हमें उसको खाना होगा। जिसका कि आयरन काफ़ी हैरान होता है कि आखिरकार इस जूडी ने बोला क्या। और यहाँ पर लॉयड भी काफ़ी हैरान होते हैं और उसके बंदे भी हैरान होते हैं और कहते हैं कि वो लड़की वही है ना, क्या वो सच में वही लड़की है? क्योंकि उसकी पर्सनैलिटी तो एकदम स्ट्रेंज हो चुकी है और ये कैसी अजीब अजीब बातें कर रही है। और यहाँ पर जूडी जो कि बहुत ज़्यादा ही आज खुश होती है और आयरन के साथ खेलना चाह रही होती है और आयरन उसको मना कर रहा होता है और यहाँ पे लॉयड भी देखता है और कहता है कि ये दोनों बहुत अजीब क्यों दिख रहे हैं, ये पहले से काफ़ी ज़्यादा और अजीब दिख रहे हैं और ऐसा लग रहा है कि लीला और आयरन में कुछ बातें हो गई हैं जिससे इन दोनों के बीच में दूरियां बढ़ गई हैं और ये दोनों अब एक दूसरे से बात भी नहीं करना चाहते हैं। और तभी यहाँ पर अहमद आ जाता है और, और स्वॉर्डमैन मास्टर भी उसके साथ होते हैं और एक न्यू मास्टर भी जो हैं स्टूडेंट के वो भी होते हैं और बोलते हैं कि चलो अब हम यहाँ पर सब लोग स्वॉर्डमैनशिप की ट्रेनिंग आज से स्टार्ट करेंगे, तो तुम लोग को एंजॉय करो जो पिछले चार महीनों में तुम लोग ने गेन की है और तुम लोग को अब प्रैक्टिस करनी होगी यहाँ पर शॉर्ट को घुमा करके फ्रीली नेक्स्ट टू आवर्स के लिए और सब लोग अपनी अपनी शॉर्ट चुन लो वुडन जॉर्ड और यहाँ पर सुपरवाइज़र के यहाँ पे अटेंडेंस में सब लोग अपनी अपनी शॉर्ट को चुनना और यहाँ पर सारे टीचर तुम लोग को बताएंगे कि क्या चुनना है। और यहाँ पर सब बंदे अपनी अपनी शॉर्ट चुनने लगते हैं और यहाँ जूडी ले लेती है एक शॉर्ट को और बोलती है कि मैं तो इसको अच्छे से आपसे बैलेंस कर पा रही हूँ, मैं इसको काफ़ी अच्छे से यहाँ पर घुमा पा रही हूँ, मुझे कोई दिक्कत नहीं हो रही है। और यहाँ पे अहमद और ये ट्यूटर काफ़ी खुश होते हैं और हम लोग इनको इंस्टीट्यूटर नहीं यहाँ पर टीचर बोलेंगे क्योंकि ये लोग एकेडमी के टीचर ही हैं। और यहाँ पर टी, दोनों टीचर काफ़ी खुश हो रहे होते हैं और कहते हैं कि सच में इस लड़की ने अपने आप को इन्हेंस कर लिया, अपनी स्ट्रेंथ को बढ़ा लिया, अपनी स्टेमिना को बढ़ा लिया। और यहाँ पे हमें लॉयड दिखाया जाता है और बोलता है कि ये एक वुडन स्वॉर्ड है पर डेफिनेटली मुझे फील हो रहा है अपनी पावर जो इतनी बढ़ चुकी है कि अब मेरी ये जो वुडन स्वॉर्ड है वो भारी भी हो तो मैं इसको काफ़ी आराम से हर उठा सकता हूँ। और यहाँ पे हमें दिखाया जाता है कि अब आयरन अपनी स्वॉर्ड को चुनने जा रहा होता है जिसको सारे बंदे देख रहे होते हैं कि यहाँ तक कि लीला भी देख रही होती है कि आखिरकार आयरन कौन सी स्वॉर्ड को चुनेगा। और यहाँ पे आयरन खड़ा हो जाता है सामने और यहाँ पर वो स्वॉर्ड के सामने खड़ा होता है जो कि उसको पुरानी स्वॉर्ड की तरह ही होती है। और मुझे भी बात का पता था कि आयरन ऐसी ही स्वॉर्ड को चुनेगा जिसको उड़ा करके आयरन खड़ा हो जाता है, जिसके शरीर से एक अलग ही ऑरा निकल रहा होता है स्वॉर्ड पकड़ने के बाद। और स्वॉर्ड को एकदम सीधे आयरन घुमाता है जैसे हमेशा घुमाता था, जिसको देख कर के सारे बंदे डर जाते हैं और कहते हैं कि आखिरकार ये था क्या, ये बंदे ने इतनी भारी शॉट उठाई कैसे। और यहाँ तक कि टीचर भी दोनों यहाँ पर डर जाते हैं कि इसने बाकी करा क्या। लीला भी उसको देख कर के हैरान हो जाती है और कहता है ये दोनों बंदे कि देखो उस बंदे को मैंने सुना है कि वो ट्रेनिंग करता था शॉर्ट की और उसने एक बहुत बड़ी शॉर्ट को उठा लिया है कि वो बंदा सा काफ़ी कूल लगे और ये कैसा बकलोल बंदा है जो कि शुरुआती में ट्रेनिंग के एक इतनी भारी शॉट उठा ले जिससे वो सही से ट्रेनिंग ना कर सके। और लॉयड को यहाँ गुस्सा आ जाता है और लॉयड सीधा जा करके आयरन के पास आता है और बोलता है कि मैं तुमको चैलेंज करता हूँ डुअल के लिए, क्या तुम मुझसे फाइट करोगे? जिसको देख कर के टीचर, लॉयड, लीला और जूडी और इसके लॉयड के दोस्त सब हैरान हो जाते हैं और यहाँ तक कि आयरन भी हैरान हो जाता है। और यहाँ पर आयरन बहुत हैरान होता है और तभी बोलता है आयरन कि चलो मैं एक्सेप्ट करता हूँ तुम्हारे चैलेंज को, आ जाओ। और आयरन और लॉयड की बैटल स्टार्ट होने ही वाली होती है। तो यहाँ पे अहमद बोलता है अरे तुम बंदो ये सब क्या कर रहे हो, अभी तुम लोग को फॉर्मल ट्रेनिंग मिलनी चाहिए स्वॉर्डमैनशिप की, तब तुम लोग को यहाँ पर डुअल करना चाहिए। और दूसरे टीचर बोलते हैं कि क्यों ऐसा क्यों है कि लॉयड ने आयरन को यहाँ पर चैलेंज किया, मुझे नहीं पता, पर ये बंदा क्या सच में यहाँ पर फ्रीली शॉट को घुमा भी सकता है। जिसके बाद हमें अहमद दिखाया जाता है जिसको कि स्वॉर्ड मास्टर मारते हैं, कहते हैं कि चुप रहा करो थोड़े टाइम। और यहाँ पर कुछ एक्सेप्शनल लोग भी हैं जिसके पास कुछ अच्छा टैलेंट है, तो उन लोग को रोको मत और करने दो। और यहाँ पर इन दोनों के बीच में स्वॉर्ड मास्टर आ जाते हैं और कहते हैं कि मुझे अलाउ करो कि ये मैं जो डुअल है उसको मैं आगे बढ़ा सकूँ और यहाँ पर मैं तुम दोनों का जज बनूंगा इस मैच का। और यहाँ पर अगर तुम दोनों एग्री हो तो, जहाँ पर दोनों एग्री हो जाते हैं और यहाँ पर तभी मैच स्टार्ट होता है, जहाँ पर पहल तेज़ी से पहला अटैक लॉयड करता है और यहाँ पर कोई भी तरीके से यहाँ पर आयरन रोकने की कोशिश कर रहा होता है और लॉयड काफ़ी सारे दम लगा करके काफ़ी तेज अटैक कर रहा होता है, क्योंकि वो जानता है कि लॉयड के पास भारी सॉर्ड है, मेरे पास हल्की सॉर्ड है, तो मेरे पास काफ़ी चांस होगा। और यहाँ पर सीधी सॉर्ड लॉयड मारता है, आयरन के कान के बगल से निकल जाती है और आयरन के काफ़ी सारे बाल उड़ जाते हैं। और आयरन बोलता है कि मुझे तो यहाँ पर हारना नहीं है। और आयरन काफ़ी सारे अटैक्स लॉयड के रोक रहा होता है अपने आप को, जिनकी फाइट को देख करके सारे स्टूडेंट डर रहे होते हैं। और यहाँ पे जूडी बोलती है कि वो बेकार सा बंदा लॉयड, वो पक्का यहाँ पर टेस्ट कर रहा है आयरन को। और यहाँ पर तभी वो दोनों एक दूसरे को मार करके पीछे हो जाते हैं। और लॉयड बोलता है कि ये बंदे के रेफरेंसेस काफ़ी बेकार नहीं है, ये बंदा अपने आप का जो कि बैलेंस है उसको भी बनाए रखा है, वो इतनी भारी शॉट पकड़ते हुए, प्लस इसका जो पोस्चर है उसके मूवमेंट है वो भी काफ़ी अच्छे हैं। ये सच में क्या इसके अंदर सच में इतना इंटरेस्ट है स्वॉर्डमैनशिप में कि ये बंदा अब बोल कर सकता है, पर मैंने जितना सोचा था कि वो उससे भी ज़्यादा वर्स्ट है स्वॉर्डमैन में, और इसके पास को कोई पावर भी नहीं है। और तभी यहाँ पर आयरन अटैक करने जा रहा होता है सीधी शॉट मारने लॉयड के सर पर पर लॉयड यहाँ पर बिना देखे ही डॉज कर लेता है और सीधा आयरन की गर्दन पर अपनी शॉट को रखता है, जिससे कि डुअल हार जाता है और आयरन की शॉट भी उसके हाथ से छूट जाती है और यहाँ पर डुअल एंड होता है और यहाँ पर लॉयड को विजेता घोषित कर दिया जाता है। जिसके बाद यहाँ पर हमें सीन शिफ्ट होता दिखाया जाता है। यहाँ पर रिजल्ट बताया जा रहा होता है कि जो मतलब बंदे हैं यहाँ पर आए हुए हैं, अब उनको ना बांट दिया जाएगा स्वॉर्डमैनशिप सीखने के लिए अलग अलग ग्रुप में, जिनसे कि उनकी स्टार्ट हो जाके क्लास कल से। जो लीला और लॉयड और जूडी हैं उन सबको पहले एक क्लास में रखा गया है दस बंदों के साथ, जो कि टॉप लोग होते, और बाकी बंदों को कुछ कुछ को थर्टी फाइव बंदों को क्लास बी में रखा गया है और कुछ को क्लास सी में रखा गया है। और यहाँ पर जूडी बोलती है आयरन को कि चिंता मत करो, तुम्हारी बहन क्लास ए में है, तुम्हारी फुल हेल्प करेगी। और फिफ्टी फोर बंदों को यहाँ पर रखा गया क्लास सी में, और यहाँ पर आयरन का नाम नहीं लिया जाता, जिससे कि बोलते हैं ये टीचर कि फाइनली आयरन तुमको रखा गया है क्लास एफ में। और इस इसको सुनकर के आयरन काफ़ी शौक होता है। जिसके बाद हमें सीन शिफ्ट होता है दिखाया जाता है, जूडी काफ़ी गुस्सा होती है, कहते हैं लॉयड को कि वो लॉयड बंदा काफ़ी बेकार है, वो तुम्हारे टेस्टिंग ले रहा था और तुम्हारे जैसे को कमज़ोर दिखाने की कोशिश कर रहा था और अपनी ताकत को दिखा रहा था। ये कोई अचानक की बात नहीं है या ये कोई अचंभों की बात नहीं है, क्योंकि कोई एक नोबल हमेशा ऐसे ही करता है, अपने आप को बहुत अच्छा दिखाने की कोशिश करता है और दूसरों को नीचा दिखाता है ये तो। पर यहाँ तुम बिल्कुल भी घबराना मत और अपने आप की मोटिवेशन को कम मत करना, हम उसको फाइनल एग्ज़ाम में एकदम कुचल कर फेंक देंगे और तुम बिल्कुल भी यहाँ पर बिल्कुल भी यहाँ पर चिंता मत करना। जिसको यहाँ पर अचानक से आयरन देखने लगता है जूडी को, तो जूडी बोलती है तुम मुझे यहाँ पर सडनली देख क्यों रहे हो? तो यहाँ पर आयरन बोलता है कि इतना ज़्यादा गुस्सा मत हो जूडी, तुम मेरे लिए इतनी चिंता हो, ये मेरे लिए काफ़ी खुशी की बात है, पर अनफॉर्चुनेटली तुम मेरे लिए इतने गुस्सा हो रही हो, तो यहाँ पर प्लीज़ गुस्सा मत हो। जिसको सुनकर के यहाँ जूडी शर्मा जाती है और कहती है तुम्हारी हिम्मत कैसी हुई ऐसी सारी चीज़ें बोलने की, और यहाँ पर तीन चार मुक्के उसको जड़ देती है आयरन को जूडी। जिसके बाद हमें यहाँ लॉयड दिखाया जाता है जो अपने बेड पे लेट गया होता है और सोचने लगता है फाइट के बारे में कि वो जो बंदा है आयरन, उसने ऐसी शॉट चलाई थी कि वो सीधा मेरे सर पे लगने वाली थी, बस मैंने उसको बिना यहाँ पर सोचे समझे डॉज कर लिया और मैंने यहाँ पर बिल्कुल कोई आइडिया नहीं था कि मैं उसको डॉज कर पाऊँगा। वो बंदे ने काफ़ी अच्छी शॉट चलाई थी, मैं बस उसकी आँख को ही देखता रह गया और वहाँ पर काफ़ी अंदर उसके अंदर फायर थी जो मैं कभी उसको तोड़ नहीं सकता। उसका फोकस पूरा बस टिका हुआ था एक वर्टिकल स्लैश पे जो सीधे खड़े हुए स्लैश पे था, पर मुझे किसी न किसी तरह से वहाँ पर अपने आप को संभाला और अब उसकी शॉट को घूमने से पहले ही मैं वहाँ से निकल गया। जिसके बाद सीन शिफ्ट होता है, दिखाया जाता है यहाँ पर एक टीचर आए होते हैं यहाँ पर आयरन को सिखाने के लिए, यहाँ पर स्वॉर्डमैनशिप। वो बोलते हैं कि जो वर्टिकल स्लैश है, हॉरिजॉन्टल स्लैश है, तुमने बोला कि यही सब तुम बस जानते हो, बस इन दोनों के अलावा कुछ नहीं जानते। जिस पर कि आयरन बोलता है नहीं सर मैं नहीं जानता, मैं इस बात के लिए सॉरी बोलता हूँ। और ये बंदे का नाम दिखाया जाए इसका है जिसका नाम रोन होता है, रोन थालवल, जो कि एक टेम्परेरी टीचर हैं जो कि एफ क्लास के बंदे के सिखाने के लिए रखा गया। तो ये बंदे बोलते हैं कि देखो कोई चिंता की बात नहीं है, जो फर्स्ट बंदे आते हैं वो ऐसे झूठ बोल देते हैं, पर तुमने सच बोला तो मैं ऑल राइट है, मैं तुमको सारी चीज़ें बताऊंगा जो तुम मुझसे पूछ सकते हो, तुमको मैं अच्छा से सिखाऊंगा। और ये बंदे बोलते हैं कि जो कि स्वॉर्डमैन है वो तुमने काफ़ी देर से सीखना शुरू किया है, तो तुमको दूसरों से मतलब कैचअप करने के लिए, उनका मुकाबला करने के लिए तुमको क्या करना होगा। तो आयरन बोलता है मुझे काफ़ी इफेक्ट्स लगाने होंगे, जिसपे कि ये बंदा बोलता है नहीं, तुमको यहाँ पर एक टैलेंट की ज़रूरत होगी जो उसके वजह से अब तुम उनको सरपास कर सकते हो, क्योंकि हार्डवर्क डिपेंड करता है कि आप कितना इफेक्ट लगाते हैं, वो एक ज़रूरी चीज़ है, पर उसी के साथ आप लेवल अप नहीं कर सकते, इवन आप किसी को सरपास भी नहीं कर सकते हैं। आपको कुछ ना कुछ चाहिए होगा जिससे कि आप आगे बढ़ सके, क्योंकि तुम आयरन जो बंदे तुमने उन सब बंदों से जो तुमसे आगे हैं उनसे काफ़ी साल पीछे से अपनी ट्रेनिंग को स्टार्ट किया है। तो अगर तुम एक हफ्ते में अपनी सारी मास्टर कर लेते हो बेसिक स्किल को शॉर्ट की, तो अब मैं तुमको पक्का यहाँ पर ट्रांसफ़र कर दूंगा क्लास सी में। और अगर पूछता है यहाँ पे आयरन की अगर मैं फेल हो गया तो क्या, तो यहाँ पे रॉन बोलता है अगर फेल हो गए तो देखो कोई चेंज चेंज नहीं होगा, तुम यहाँ पे क्लास एफ ही में रहोगे और यहाँ पर सीखोगे कि, कि स्वॉर्डमैनशिप के बारे में। और अगर तुम फेल हुए तो तुम समझ जाना कि तुम यहाँ एकेडमी में रहने लायक नहीं हो और एकेडमी को खुद ही छोड़ करके चले जाना। तो जिसको सुन करके यहाँ पे आयरन घबरा जाता है और कहता है कि नहीं मैं अपना बेस्ट करूँगा। तो जिसको बोलता है सुन करके रॉन कि हाँ मुझे पता है कि तुम एक्सपेल ना हो जाओ, इसीलिए तुम अपना बेस्ट करोगे, इसीलिए मैंने तुमको बता दिया कि तुम एक्सपेल हो सकते हो। यहाँ पर फिर आयरन दिखाया जाता है जिसकी ट्रेनिंग स्टार्ट हो जाती है। यहाँ पहले दिन का सीन दिखाया जाता है, यहाँ सेकंड डे का सीन दिखाया जाता है, यहाँ थर्ड डे का सीन दिखाया जाता है। ऐसे डे बीत रहे होते हैं जहाँ पर इसका डे बाय डे ट्रेनिंग बढ़ता ही जा रहा होता है और अच्छा करते ही जा रहा होता है। यहाँ पर सिक्स डे का दिखाया जाता है जहाँ पर ये बोलता है रॉन कि ये सच में काफ़ी तेज़ी से इम्प्रूव कर रहा है डे बाय डे और इसके इफ़ेक्ट्स भी काफ़ी अच्छे दिख रहे हैं। और बोलता है कि इस बंदे की तरह तो मैं भी नहीं हूँ, ये सच में काफ़ी डिफरेंट है इसके जैसा ये दिखता है। ये सच में एक ऐसा बंदा है जो कि गिफ्टेड है स्वॉर्डमैनशिप में, बस इसको थोड़ा सा निखारने की ज़रूरत है। जिसके बाद हमें दिखाया जाता है जहाँ पर आयरन बोलता है कि जूडी क्या तुम मुझे देख सकती हो, मेरी ट्रेनिंग को देख सकती हो, क्योंकि मेरा कल टेस्ट है। जिसके बाद जूडी खुश हो जाती है और यहाँ पे आयरन जूडी को उसका दिखाता है अपनी स्वॉर्डमैनशिप, जिसके बाद जूडी उसको थम्स अप करती है। और यहाँ पे हमें सीन शिफ्ट होता है, दिखाया जाता है नेक्स्ट मॉर्निंग का। अब यहाँ पे आयरन का टेस्ट होता है। यहाँ पर हमें दिखाया जाता है कि जो रॉन होते हैं वो बैठ कर कॉफ़ी पी रहे होते हैं। जब भी यहाँ पर एक बंदा आ जाता है वो बोलता है कि टीचर अगर आप यहाँ पे हैं, जिसका मतलब है कि आप रिकवरी रूम में आए हैं, तो जिसका मतलब है कि हाँ, तो ये, आ, ये रॉन बोलते हैं कि हाँ तुमने सही बोला, जिसका मतलब है कि वो बच्चा जो कि ट्रेनिंग कर रहा था वो प्रमोट हो चुका है क्लास सी में। इसके बाद सीन शिफ्ट होता है और हमें दिखाया जाता है जूडी को जो कि खाना खा रही होती है और चार पांच प्लेट पहले से खा चुकी होती है। और यहाँ पर जूडी आयरन को डांट रही होती है कि जल्दी जल्दी ज़्यादा ज़्यादा खाना खाओ जिससे कि तुमको काफ़ी न्यूट्रिशंस मिल सके और तुम किसी से भी हारो ना, और जब तुम खाओ तो थोड़ा मत खाया करो, ज़्यादा ही खाया करो। और यहाँ पर जूडी खा रही होती है तो उसके पीछे से जो लॉयड के कुछ बंदे और लॉयड निकलता है जो कि जूडी को हिप्पो कह रहे होते हैं एकेडमी के यहाँ पर। तो जूडी बोलती है कि क्या तुमको मेरे ऊपर क्रश है क्या, जिसको सुनकर के ये बंदा शर्मा जाता है। तो और जूडी कहती है उसके मज़े लेते हुए कि देखो तुम शर्मा गए, ऐसा लगता है कि तुमको क्रश है मेरे ऊपर, पर सॉरी मैं तुमको नहीं जानती हूँ और तुम मेरे टाइप के नहीं हो। जिस पर कि ये बंदा काफ़ी गुस्सा हो जाता है और लड़ाई होने वाली होती है इन दोनों की। तो यहाँ पे लॉयड रोक लेता है, कहता है लैंस चलो हमें यहाँ से चलना चाहिए। जिसकी बात सुनकर के यहाँ से सब जाने लगते हैं। और यहाँ पर बोलता है लॉयड कि देखो यहाँ पर तुम लोग बहुत ज़्यादा गंदा बोलने लगे हो दूसरों को, तुमको अपना दिमाग को ठिकाने पे लाना होगा और दूसरे को गंदा बोलना बंद करना होगा। जिसको कोई सुनकर के ये लोग थोड़ा गुस्सा हो जाते हैं। और यहाँ पर जूडी बोलती है कि देखो उस बंदे को, वो थोड़ा सा अब अच्छा होने लगा है इस कुछ दिनों में। और यहाँ पर आयरन जो होता है वो देखता है कि लाइला देखता है कि यहाँ पर लीला आज भी यहाँ पर अकेले ही बैठ कर के खाना खा रही होती है। और यहाँ पर जूडी बोलती है कि ऐसा लगता है कि तुम दोनों के बीच में काफ़ी डिस्टेंस आ गया है, क्या तुम दोनों की लड़ाई हुई है? जिस पर कि आयरन बोलता है कि नहीं, हम दोनों की नहीं हुई है, हम दोनों का कोई आर्गूमेंट नहीं हुआ है। जिसको सुन करके जूडी बोलती है तुम क्या कह रहे हो? तो आयरन पूछता है जूडी से कि आजकल लाइला कैसे कर रही है इस दिनों में, तुम दोनों एक ही क्लास में हो तो क्या तुम मुझे बता सकती हो? तो यहाँ पर जूडी बोलती है कि मैं नहीं बताने वाली, अगर तुमको जाना है तो तुम जाकर उसको खुद बोलो पूछो। तो इस पे सुन करके आयरन गुस्सा हो जाता है। तो यहाँ पर जूडी बोलती है कि यार चिंता मत कर यार, मैं तो थोड़ा सा मजाक कर रही थी। और बताती है कि हमेशा की तरह इस बार भी लाइला अपने आप को टॉप पे बनाई हुई है एक क्लास में भी, और हमेशा अपने स्पेशल टैलेंट को दिखाती रहती है जिससे टीचर इसको एक्नॉलेज कर सकें।
और ये सच में काफ़ी अच्छी है और इसके पास इसकी एबिलिटी भी होती है और इसकी एबिलिटी इसके मूड पर होती है, है तो इसको कोई ज़्यादा भाव तो देता नहीं है स्कूल में, बस यही चल रहा है। और मैंने सुना है कि ये रात में एक छोटे से कमरे में जाती है जहाँ पर ट्रेनिंग हॉल है, वहाँ पर ये पूरी रात ट्रेनिंग करती है अपने फैमिली के स्वॉर्डमैनशिप को और ऐसा ही कुछ। और यहाँ और यहाँ पे जूडी बोलती है कि ऐसा लगता है कि आयरन जल्दी से प्रमोट हो करके यहाँ पर लीला के साथ स्वॉर्डमैनशिप करना चाहता है, जिस पर कि आयरन बोलता है कि अरे यार मुझे टीज करना बंद करो। और यहाँ पर आयरन दिखाया जाता है जो ट्रेनिंग कर रहा होता है, जिसको लॉयड भी देख रहा होता है। यहाँ पर जूडी और आयरन यहाँ पर काफ़ी फाइट कर रहे होते हैं और यहाँ पर जूडी और आयरन काफ़ी फाइट कर रहे होते हैं, जो कि एक दूसरे को अच्छे से टक्कर दे रहे होते हैं। और लॉयड बोलता है कि ये बंदी सच में जब अपना माइंड सेट कर लेती किसी को हराने के लिए तो ये सच में मॉन्स्टर बन जाती है और इसके अटैक एक मॉन्स्टर लेवल के होते हैं, जिसको यहाँ पर रोकना काफ़ी बहुत मुश्किल होता है। और वापस से आयरन जो होता है वो सीधा हिट मारने जा रहा होता है जूडी के सर पर पर जूडी समझ जाती है कि ये सीधा एक वर्टिकल स्लैश मारेगा उसके सर पर। पर यहाँ पर आयरन थोड़ा दिमाग दिखाता है जिससे कि इसको पता चलता है कि आयरन अब इम्प्रूव हो रहा है। वो सीधा नहीं मारने की जगह वो थोड़ा टेढ़ा मारता है, जिससे कि जूडी काफ़ी इम्प्रेस होती है और कहती है कि कैसा लगा यहाँ पर। तो यहाँ पर यहाँ पर उसकी जो और यहाँ पर जूडी काफ़ी पावर लगाती है और मारती है एक शॉट, जिससे कि आयरन पीछे जाकर गिरता है और यहाँ पे आयरन गिर जाता है। तो जूडी उसको जल्दी से जाकर उठाती है और कहती है कि तुमने काफ़ी अच्छी पावर दिखाई, तुम दिन पर दिन बहुत ज़्यादा बेहतर होते जा रहे हो, पर तुम अभी भी अपनी बहन के लेवल पर नहीं आए हो। और यहाँ पर जूडी बोलती है कि चलो आज के लिए बहुत हो गया, अब रात हो रही है तो हमें यहाँ से चलना चाहिए, क्योंकि अब तुमको छोटे वाले हॉल रूम में भी जाना है ट्रेनिंग वाले, जहाँ पर लैला तुम्हारा इंतज़ार कर रही होगी और तुम उससे अकेले जाकर बात कर सकोगे। जिस पर कि यहाँ पर आयरन फिर बोलता है कि जूडी मुझे यहाँ पर परेशान मत करो, ये इनफ हो चुका है पहले से ही। और यहाँ पर हमें दिखाया जाता है लीला को, जो कि अभी भी अपनी प्रैक्टिस कर रही होती है और यहाँ पर लीला प्रैक्टिस कर ही रही होती है, तभी यहाँ पर यहाँ पर आ जाता है अपना आयरन और बोलता है कि देखो मैं यहाँ पर आया हूँ, हाय। तो यहाँ पर यहाँ पर लीला बोलती है कि तुमको आखिर चाहिए क्या? तो यहाँ पर आयरन बोलता है कि मैं ये तुमको देने आया हूँ। यहाँ पर एक लेटर और एक गिफ्ट बॉक्स देता है आयरन लीला को और लीला कहती है कि तुमने सडनली ये मुझे क्यों दिया? तो यहाँ पर आयरन बोलता है कि मेरी एक बहन है जो कि मुझसे बहुत ज़्यादा वो यहाँ पर बदतमीज़ी से बात कर दी थी एक बार, पर उसने जब मैं सोकर उठा तो मेरे बगल में एक लेटर और एक गिफ्ट रख दिया था, इसीलिए मैंने भी तुम्हारे लिए एक ऐसा ही रखा जो भी मुझसे गुस्सा होता है मैं उसके लिए ऐसा करता हूँ। मुझे ऐसा लगता है कि इसी वजह से मेरी बहन जो होते है।
वो बहुत प्यार करती है लेटर लिखने को, इसीलिए मैंने सोचा कि मैं तुम्हारी भी मदद कर दूँ इस लेटर का। तो लीला बोलती है कि देखो ये सब तुम जो कर रहे हो वो मुझे अब नहीं मना पाएगा कि मैं तुम्हारी मदद वापस दोबारा से करूँ, तो इस बारे में भूल ही जाना। तो यहाँ पर आयरन जाने लगता है और कहता है कि सॉरी तुमको डिस्टर्ब करने के लिए, ट्रेनिंग ऑलरेडी सबकी ख़त्म हो चुकी है तो अब तुमको जाना चाहिए। जिसके बाद लीला ध्यान से सुन रही होती है। जिसके बाद हमें यहाँ पर रात का सीन दिखाया जाता है जहाँ लीला अपने कमरे में होती है और यहाँ पर आयरन के लेटर को पढ़ रही होती है और काफ़ी खुश होती है। और यहाँ पर वो देखती है कि गिफ्ट को और गिफ्ट को खोलती है जिसमें से एक ब्रेसलेट लिखता है जिसको देखकर वो काफ़ी खुश हो जाती है। और यहाँ पर तभी वो अपने सेंसेस में वापस आती है और कहती है कि इस ब्रेसलेट को देख करके कुछ ओवर सेंसिटिव हो गई थी। और इसके बाद हमें दिखाया जाता है सीन जहाँ पर आयरन और यहाँ पर जूडी होते हैं, जो कि जूडी अपनी स्ट्रेचिंग कर रही होती है और कहती है कि देखो आज हम लोग जो ट्रेनिंग करेंगे उसका थोड़ा सा हम लोग ना इंटेंसिटी बढ़ाएंगे, इंटेंसिटी लेवल बढ़ाएंगे जिससे कि हमको और अच्छा भी हो सके। तो आयरन बोलता है कि नहीं, हम लोग को आराम से ट्रेनिंग करनी चाहिए, हम लोग के पास काफ़ी समय है। तभी इन लोग के पास लॉयड चलते हुए आ रहा होता है जिसको देखकर जूडी बोलती है कि क्या ये बंदा हम लोग से फाइट लेने के लिए आ रहा है कि हम लोग के पास आ क्यों रहा है। यहाँ पर तभी लॉयड आ जाता है और जूडी से कहता है कि मुझे तुमसे कुछ कहना है, क्या कुछ मिनट के लिए मैं तुमसे बात कर सकता हूँ। तो यहाँ पर जूडी बोलती है कि क्या तुमको मुझसे क्या कहना है। और यहाँ पर बोलता है कि आयरन तुमसे भी मुझे कुछ बोलना है। और यहाँ पर सब शौक हो जाते हैं कि आखिर हम दोनों जूडी और आयरन कि हम लोग से आखिरकार इस बंदे को बोलना क्या है। तो लॉर्ड बोलता है कि देखो मैंने लास्ट मिड टर्म में जब तुमको देखा था और डुअल के टाइम जब तुमको देखा था कि तुम, मैंने एक चीज़ नोटिस की कि जो तुम्हारा लेवल ऑफ कॉन्सेंट्रेशन है वो बहुत ज़्यादा है, मुझसे भी ज़्यादा है। तो मैं चाहता हूँ कि तुम मुझे सिखाओ कि तुम अपना कॉन्सेंट्रेशन कैसे बनाए रखते हो, बदले में मैं तुमको सिखाऊंगा स्वॉर्डमैनशिप। और यहाँ पर बोलता है लॉयड कि देखो हम दोनों एक दूसरे को कुछ ना कुछ सिखाएंगे जिससे कि हम लोग अपनी आप की कमी को यहाँ पर भर सकें। और एपिसोड थ्री की स्टार्टिंग होती है और लॉयड की बात सुनकर जूडी बोलती है कि आखिर तुम कहना क्या चाहते हो, तुम्हारे रियल इंटेंशंस हैं क्या। पहले तुमने टेस्ट किया आयरन को एक डुअल करके, अब तुम ये सब बातें बोलकर कहना क्या चाहते हो, तुम कहीं इसको यूज़ करके अपने आप को इम्प्रूव तो नहीं करना चाहते। तो जिसको सुनकर लॉयड बोलता है क्या इसको यूज़ करके, हाँ मैं इसको यूज़ करके अपने आप को इम्प्रूव करना चाहता हूँ। तो जिसको सुनकर जूडी बोलती है कि पतले सर के लड़के ये सब तुम क्या बोल रहे हो। तो लॉयड उसको बोलता है कि देखो इसमें कोई बुरी बात नहीं है, ऑफकोर्स मैं अपने आप को इम्प्रूव करना चाहता हूँ, अगर मैं खुद को भी अपने आप से ट्रेन करूँ तो भी मैं इम्प्रूव हूँगा, पर तुम जैसे कि तुमने देखा है मेरे मेथड्स को, स्वॉर्डमैनशिप को, और बस एक ही जो रास्ता होता है यहाँ पर अपने आप को इम्प्रूव करने का, वो काफ़ी अच्छा होता है कि हम दूसरे लोगों के साथ भी अपने आप को ट्रेनिंग करें जिससे कि हम भी इम्प्रूव हो, साथ साथ तुम भी इम्प्रूव हो। और जूडी तुम एक ऑफिशियल क्लासेस स्टूडेंट हो यहाँ पर, एक क्लास की तो तुम भी यहाँ पर सिर्फ तुम ही एक ऐसी बंदी हो जो कि यहाँ पे आयरन के साथ ट्रेन करते हैं। मुझे पक्का बिलीव है कि तुम दोनों को इक्वल एक्सपीरियंस मिलता होगा और जो कि दूसरे दूसरे लोगों से फाइट करने में और उनके साथ ट्रेन करने में मिलता है। और हमारी स्वॉर्डमैनशिप ट्रेनिंग यही है, सिखाती है। और हमारी स्वॉर्डमैनशिप ट्रेनिंग यहाँ ख़त्म नहीं होगी, हम और लोग से भी आगे जाकर लड़ेंगे। तो ये हमारी अपॉर्चुनिटी होगी कि यहाँ पर हम एक दूसरे के साथ मिलकर एक दूसरे को कंपेयर करने से अच्छा एक दूसरे के साथ कम्पीट करें और एक दूसरे से कुछ ना कुछ सीखें, जितने भी यहाँ पे लोग हैं उनको हराएँ, जिससे कि हम लोग एक हाई क्वालिटी ग्रोथ को मेंटेन कर सकें। जिसको बातें पीछे के कुछ बच्चे भी सुन रहे होते हैं और वो बोलता है कि देखो ये लॉयड कितना कूल है, ये क्लास ए का बंदा है तब भी ये ऐसे बातें बोल रहा है क्लास सी के बंदे को। इस पे कि आयरन बोलता है चलो फाइन है, पर क्या ये ठीक होगा कि तुम मेरे साथ ट्रेन करो? और आयरन बोलता है कि देखो मैं बहुत ज़्यादा चीज़ों में ख़राब हूँ तुम्हारे कंपैरिजन में, और आखिरकार तुम मेरे से क्या सीखना चाहते हो मेरे जैसे बंदे से। तो लॉयड उसको बताता है कि जैसा मैंने तुमको पहले बोला कि देखो मैंने जब से तुमको वहाँ पर मिड टर्म में देखा है, मेरे बात मन में एक बार बार एक बात ही आ रही है कि हम लोग ने बिल्कुल सेम ट्रेनिंग की, पर हमारे और तुम्हारे बीच में एक ऐसी चीज़ जो रह गई जिससे तुम्हारी ट्रेनिंग काफ़ी ज़्यादा हुई और मेरी कम हुई, और इसी ट्रेनिंग के गैप को मैं भरने के लिए तुम्हारे पास आया हूँ आयरन। और यहाँ पे बताता है कि आयरन देखो तुम्हारे पास एक ऐसी चीज़ है जो कि तुमको काफ़ी अच्छा बनाती है। यहाँ पर सब ने अपनी आप की लिमिट को पुश किया और बहुत टाइम दिया, पर यहाँ पर सिर्फ तुम एक ऐसे बंदे थे जिसने सबसे ज़्यादा अच्छा ग्रोथ दिखाया। ये इसलिए क्योंकि तुम्हारे पास एक डिफरेंट डेंसिटी थी जो कि तुम्हारे स्टार्टिंग से लेकर के ट्रेनिंग के एंड तक ही थी आयरन, इसीलिए तुम यहाँ पर इतने अच्छे कर पाए और तुमने अपना फोकस एक बार भी नहीं खोया। और यही चीज़ मुझे तुमसे सीखनी है। मुझे बस ये सिखा दो कि तुम अपना मेंटेन कैसे कर सकते हो कंसंट्रेशन हर दिन, बस वही मुझे सीखना है। जिसको सुन कर के आयरन बोलता है मैं श्योर नहीं हूँ पर थोड़ी इस तरह से मैं करता हूँ। जिसको सुन करके यहाँ पे लॉयड बोलता है कि चलो कोई बात नहीं, यहाँ पर सारे जीनियस यही सेम चीज़ बोलते हैं। तो जिसको सुनकर आयरन बोलता है कि ये तुम क्या कह रहे हो, मैं जीनियस नहीं हूँ। तो आयरन तो उसकी बात सुन करके आयरन की लॉयड बोलता है कि नहीं, मैं तुमको एक जीनियस की तरह देखता हूँ, तुम एक जीनियस हो, बिकॉज ये कोई मामूली बात नहीं है कि आपको अपनी कंसंट्रेशन बनाए रखे कंसिस्टेंटली, जिससे कि आप जैसे पहले दिन पर ट्रेन किए थे वैसे लास्ट ट्रेनिंग डे तक आप अपने आप को ट्रेन करते रहें। और यहाँ पर लॉयड बोलता है कि देखो अब मेरा यहाँ डे ऑफ हो चुका है मेरे पर्सनल ट्रेनिंग का, तो मैं यहाँ पर जा रहा हूँ अपनी पर्सनल ट्रेनिंग लेने के लिए। और जूडी को भी बोलता है कि चलो मुझको ज्वाइन करो, जिससे जूडी काफ़ी गुस्सा हो जाती है। यहाँ पर सीन पहले लॉयड एक एडवाइस देता है आयरन को और बोलता है कि आयरन फेरेरा अपने आप को नीचा दिखाना बंद करो। मैंने पता किया कि तुम एक बॉर्न हुए हो फेरेला फैमिली में, जो कि एक नोबल ब्लड है। मुझे पहले ये नहीं पता था, बट तुम्हारी जो तुमने एबिलिटी और एक्शन शो किया वो मुझको देखकर पता चल गया कि तुम्हारे और ये सब शो किया है, अपने आप को प्रूव किया है। उससे देखकर मुझे पता चल गया कि तुम एक नोबल फैमिली के बच्चे हो। तो बिल्कुल प्राउड फील करो और एक नोबल की तरह शो करो अपना कॉन्फिडेंस को, जैसे एक नोबल दिखाते हैं। और इन दोनों की बात यहाँ पर जूडी को समझ नहीं आ रही होती है। जिसके बाद सीन शिफ्ट होता है, हमें दिखाया जाता है कि यहाँ पे आयरन की ट्रेनिंग लॉयड करा रहा होता है और उसको सिखा रहा होता है कि अपने सिर्फ हाथ पे वेट मत डालो पूरे शॉट का, अपने पूरे पैर को और बाकी बॉडी पार्ट्स को भी यूज़ करके अटैक करना ट्राई करो सामने वाले पर। और तभी यहाँ पर इन लोगों की ट्रेनिंग खत्म हो जाती है और यहाँ से जूडी गुजर रही होती है, जिसको जूडी लॉयड को देखकर काफ़ी गुस्सा हो रही होती है, क्योंकि उसने अभी भी लॉयड को एक्सेप्ट नहीं किया है अपने दोस्त की तरह, जिसको देख करके आयरन और लॉयड दोनों हंस रहे होते हैं और कहते हैं कि ये हमारे हमसे कितना गुस्सा रहेगी। तो आयरन बोलता है कि एटलीस्ट ये एक हफ्ते तक गुस्सा तो रहेगी। जिसके बाद हमें दिखाया जाता है कि जूडी और यहाँ पे आयरन खाना खा रहे होते हैं और आयरन के बगल से यहाँ पे लीला निकलती है, जो कि यहाँ पर थैंक्स कर रही होती है आयरन को उसको लेटर देने के लिए, जिसको सुन करके जूडी को कुछ और गलतफहमी हो जाती है और कहती है फर्स्ट का क्या तुमने उससे अपना लव कन्फेस कर दिया, जिसको सुन करके आयरन शर्मा जाता है और कहता है कि नहीं, वो उस तरह की बात नहीं है। जिसके बाद हमें दिखाया जाता है आयरन अपने बेड पे होता है, बोल सोच रहा होता है कंसंट्रेशन के बारे में कि आखिरकार लॉयड ने बोला क्या कि मेरे पास एक डेफिनेटली एक अलग चीज़ है जिसको कंसंट्रेशन कहते हैं और मैं अब अपने कंसंट्रेशन को इम्प्रूव कैसे कर सकता हूँ आगे के लिए। और अपनी आंखें बंद करके सोचने लगता है कि अगर मैंने अपने आप को इन्हेंस कर लिया तो मैं उस बंदे के तरह बन जाऊंगा जो मेरे सपने में आता है। और यहाँ पर वही ड्रीम देखने लगता है आयरन कि अब वो उस बंदे के ट्रेनिंग के पीछे खड़ा होता है और ये देख बोल रहा होता है कि छू कर के कि ये तो ऐसा लग रहा है कि मेरे हाथ पूरा सेंस कर पा रहा है और यहाँ पर पूरी फील ले पा रहा होता है आयरन और बोलता है ये तो डिफरेंट है पहले से। और यहाँ पर वो सॉल्ट को भी फील कर पा रहा होता है, सॉल्ट के साथ अपनी पूरी बॉडी को भी फील कर पा रहा होता है। यहाँ पर ट्रेनिंग करता है, वापस आ जाता है अपने सेंसेस में और यहाँ देखता है कि अभी भी रात हो रही होती है और कहता है कि ये फीलिंग जो कि शॉट पकड़ने के लिए बहुत तेज़ से उमड़ रही है उसको ख़त्म होने से पहले ही जाकर मुझे ट्रेनिंग करनी चाहिए। और यहाँ पे हमें सुबह का सीन दिखाया जाता है जहाँ पर जूडी बोलती है कि तुमने पूरी रात ऐसा क्या किया कि तुम बहुत थके हुए लग रहे हो, जिस पर कि आयरन बोलता है कि कुछ नहीं। और यहाँ पे डुअल हो रहा होता है जूडी और लॉयड के बीच में, तो लॉयड जूडी को डांटता है कि ऐसे यहाँ पर तुम डुअल के बीच में डिस्ट्रैक्ट मत हो, जिसको कि यहाँ पर जूडी भी गुस्सा करने लगती है।
भी काफ़ी डिस्ट्रैक्ट हो जाता है आयरन की वजह से और उसको देखने लगता है। तो यहाँ पर जूडी उसको डांट रही होती है और दिखाया जाता है कि यहाँ पे जो आयरन होता है वो सो गया होता है, जिसको देख करके जूडी बोलती है कि ये बंदा सो गया और उठाने लगती है। तो लॉयड बोलता है कि छोड़ दो उसको, वो पहले से काफ़ी थका हुआ है। फिर दिखाया जाता है कि आयरन उठ जाता है और फिर ट्रेनिंग करने के बाद फिर वहीं सो जाता है। और यहाँ पर आयरन को लॉयड देख रहा होता है, कहता है कि ऐसा लग रहा है कि ये कुछ कहना चाह रहा है पर ये काफ़ी बियर्ड है। और यहाँ पर आयरन के पास यहाँ पर लॉयड आ जाता है और कहता है कि तुमको डिस्टर्ब करने के लिए सॉरी, पर यहाँ पर आखिरकार तुम कर क्या रहे हो? तो आयरन बोलता है कि मैं यहाँ पर ट्रेन कर रहा हूँ अपने आप के कॉन्सेंट्रेशन को इम्प्रूव करने के लिए, पर ऐसा लगता है कि ये वर्क नहीं कर रहा जितना मैंने, पर ऐसा लगता है कि ये वर्क नहीं कर रहा जितना मैंने एक्सपेक्ट किया था कि मैं बहुत जल्दी स्टार्टिंग कर दूंगा अच्छे कॉन्सेंट्रेशन को बनाने के लिए स्टार्टिंग से ही। जिसको कि सुन कर के लॉयड बोलता है कि देखो ये जो मेडिटेशन ट्रेनिंग होती है, मैंने सुना है कि इसको कंट्रोल करा जाता है अपने ब्रेन को इस ट्रेनिंग को कर करके, इसीलिए हम मैं भी करूँगा। और यहाँ पर लॉयड के और यहाँ पे आयरन की जगह लॉयड सो जाता है यहाँ पर और ट्राई करने लगता है अपने आप को काम करने के लिए और यहाँ पे सो जाता है, जिसके दोस्त आकर उठाते हैं और कहते हैं कि लॉयड उठो उठो, तुम यहाँ सो क्यों रहे थे? तो लॉयड बात करके बात काटते हुए कहता है कि मैं यहाँ सो नहीं रहा था, मैं यहाँ मेडिटेशन कर रहा था। तो यहाँ पर जूडी बोलती है कि तुम मेडिटेशन करते हुए तुम्हारी आंखों से ये ऐसे कीचड़ क्यों निकल रहा है, जिसको देख करके ये शर्मा जाता है। और फिर यहाँ पे हमें दिखाया जाता है कि लॉयड सबके एक पोर्शन में बैठा दिया होता है मेडिटेशन के और बोलता है कि अब यहाँ पे हम लोग एक सही पोर्शन में मेडिटेशन करेंगे, ये एक स्पेशल ट्रेनिंग होगी, जिसको सुनकर के जूडी गुस्सा करने लगती है। और यहाँ पे लॉयड बोलता है कि देखो तुमको गुस्सा करना है तो तुम कर सकती हो, पर यहाँ पर अभी जल्दी मुझे जज मत करो, पहले हमारी ट्रेनिंग तो पूरी वो हो जाने दो। जिसके बाद यहाँ पे हमें SWORDMASTER दिखाया जाता है जो बोलते हैं कि आज के कुछ दिनों में यहाँ पर कुछ स्पेशल नहीं हुआ है। तो यहाँ पर ये टीचर बताते हैं कि नहीं सर, यहाँ पर कुछ हुआ है, जो आयरन है वो यहाँ पर क्लास बी में प्रमोट हो चुका है और ये काफ़ी अच्छा है कि वो बहुत जल्दी इम्प्रूव हो रहा है जूडी और लॉयड के हेल्प से। जैसा कि आपने बोला था, यहाँ पर जो लॉयड यहाँ पर जो लॉयड बंदा है वो इस साल काफ़ी छोटा सा पर बहुत अच्छा सा एक चेंज ला रहा है सारे स्टूडेंट के बीच में। और दिखाया जाता है यहाँ लॉयड की वजह से सारे स्टूडेंट मेडिटेशन कर रहे होते हैं और अपना कॉन्सेंट्रेशन को इम्प्रूव करने की ट्राई कर रहे होते हैं। फिर जिसके बाद सीन शिफ्ट होता है, दिखाया जाता है कि लॉयड और जूडी यहाँ पर डुअल कर रहे होते हैं, जिसमें लॉयड जूडी को काफ़ी बुरे तरह से हरा देता है और अहमद भी अब लॉयड को यहाँ पे विनर घोषित कर देता है, जिसको देख कर के जूडी बहुत गुस्सा कर रही होती है और बोलती है लॉयड से कि मैं देखो इसको गिनती नहीं हूँ, हम अगली बार फिर से लड़ाई करेंगे जिसमें कि हम लोग फिर अच्छे से फाइट करेंगे, ये अनफेयर फाइट थी, जिसपे कि लॉयड भी मान जाता है। तो अहमद उसको डांटता है और फिर जूडी फिर लॉयड से कहती है कि चलो ठीक है, अभी नहीं करते हैं, हम लोग क्लास के बाद वापस से डुअल करेंगे। जिसको देख कर के अहमद बोलता है, ये कितने अमेजिंग बच्चे हैं, ये लोग काफ़ी अच्छी स्पीड से ग्रो कर रहे हैं, मुझे इस पर प्राउड है और स्पेशली लॉयड के पर ये सच में काफ़ी अच्छा यहाँ पर ग्रो कर रहा है और ये डायरेक्ट जूडी से फाइट ले रहा है जो कि खुद लड़ाई कर रही है सेकेंड प्लेस पर बने रहने के लिए। और यहाँ पे हमें लॉयड दिखाया जाता है जो बोल रहा होता है, नाइस, देखो मैं डेफिनेटली बता सकता हूँ कि मैं अब इम्प्रूव करने लगा हूँ और अगर मैं ऐसे करता ही रहा तो मैं सेकंड प्लेस पे आऊँगा। और तभी उस, उसकी गर्दन घूमती है और वो लीला को देखता है जो कि ट्रेनिंग कर रही होती है। जिसके बाद सीन शिफ्ट होता है और दिखाया जाता है हमारे मेन कैरेक्टर आयरन को, जो कि अपनी यहाँ पर शॉट चला रहा होता है। सिर्फ ये एक ही स्लैश की प्रैक्टिस कर रहा होता है, सीधे स्लैश की, जिसको देख करके ये आर्यन बोलता है कि ऐसा लगता है कि मेडिटेशन ट्रेनिंग से मैं सच में काफ़ी अच्छा होता जा रहा हूँ, पर ये इतना इनफ नहीं, मुझे अभी और मेहनत करनी होगी थोड़ा सा बस और। और तभी यहाँ पर लॉयड और जूडी आ जाते हैं, जहाँ लॉयड उसको कहता है कि सिर्फ तुम अभी भी फोर्स कर रहे हो अपने आप को शॉट चलाने के लिए, वो भी बस एक तरह की सीधी शॉट। और यहाँ पर लॉयड बोलता है कि ये सब बंद करो और चलो हमें सबको बंदे जितने हैं स्टूडेंट यहाँ पे उन सबको स्वॉर्ड मास्टर ने बुलाया है। तो यहाँ पे आयरन बोलता है क्या ऑडिटोरियम में आना है? तो नहीं, बताता है कि नहीं, लॉयड बोल तो लॉयड बोलता है नहीं, हम लोग को ऑडिटोरियम में नहीं, मार्शल आर्ट हॉल में आना है। जिसके बाद हमें यहाँ दिखाया जाता है जहाँ स्वॉर्ड मास्टर सब स्टूडेंट के सामने खड़े होते हैं और बोलते हैं कि नौ महीने हो गए जब से आप लोग यहाँ पर आए हैं और मैंने देखा है कि आप लोग काफ़ी मेहनत कर रहे हैं, दिन रात लगे हुए हैं अपनी ट्रेनिंग में, और मुझे बहुत प्राउड फील हो रहा है आप सबको देख कर कि आप सब स्ट्रांग बनते जा रहे हैं दिन पर दिन। तो मैं ये सब बातों को किनारे करके अब डायरेक्ट पॉइंट की बात करता हूँ। अब जो मैं बात करने वाला हूँ वो है फाइनल एग्ज़ाम के बारे में, जिसमें फाइनल एलिमिनेशन होगा, जिसको सुनकर के लॉयड, जूडी, लीला और लॉयड यहाँ पे आयरन भी सब शौक हो जाता। और यहाँ पर स्वॉर्ड मास्टर बोलते हैं और ये मिडिल टर्म की तरह अलग होगा, इसमें हम आपकी देखेंगे कि आपके अंदर कितना पोटेंशियल है और इसमें आप लोग को कोई चिंता करने की बात नहीं है। इसमें बस आपको डेमोन्स्ट्रेट करना है अपनी स्वॉर्डमैनशिप को, जिसके वजह से हम आप आपको जज कर पाएंगे। आपको सिर्फ एक स्ट्राइक लगानी होगी और उसके एक्सचेंजिंग में हम आपको बता देंगे कि आपकी कितनी रैंक की पोटेंशियल है। और मैं बिलीव करता हूं कि यहाँ पर सब जो है वो काफ़ी भरे हुए हैं अपने फुल पोटेंशियल से। तो जो नब्बे दिन बचे हुए हैं फाइनल एग्ज़ाम के लिए, उसमें आप लोग जी जान लगाकर मेहनत कीजिए और नब्बे दिन बाद यहाँ पर काफ़ी अच्छा रिजल्ट आइए। जिसके बाद स्वॉर्ड मास्टर अपना जैकेट उतार कर फेंक देते हैं और बोलते हैं कि मैं आप सबको एक छोटा सा गिफ्ट देना चाहता हूँ। जिसके बाद स्वॉर्ड मास्टर अपनी डांस शुरू कर, जिसके बाद स्वॉर्ड मास्टर अपना डांस शुरू कर देते हैं, जो कि एक शॉर्ट डांस होता है, जिसको देख करके सारे बच्चे काफ़ी शौक हो जाते हैं, क्योंकि एक बहुत ही खतरनाक ऑरा यहाँ पर निकल रहा होता है स्वॉर्ड मास्टर की शॉर्ट से, जिसके जिसके बाद डांस ख़त्म होने के बाद स्वॉर्ड मास्टर बोलते हैं ये मेरा शॉर्ट डांस था। और इसके बाद यहाँ से सारे बच्चे जाने लगते हैं। तो स्वॉर्ड मास्टर बोलते हैं मैं तुम सबको गुड लक विश करता हूँ। और यहाँ पे फिर सीन शिफ्ट होता है, जूडी और लॉयड बैठे होते हैं, जहाँ लॉयड बोलता है कि तुमने क्या स्वॉर्ड मास्टर का कल डांस देखा था, वो सच में काफ़ी अमेजिंग था। जिसको सुनकर के जूडी कुछ जवाब नहीं देती। तो लॉयड बोलता है ये काफ़ी ऑकवर्ड हो रहा है कि मैं तुम्हारे जैसे किसी से बात कर रहा हूँ। और फिर लॉयड बोलता है कि हेलो मैं तुमसे बात कर रहा हूँ, मेरा जवाब दो। तो यहाँ पर जूडी उसको गुस्सा करने लगती है और कहती है ज़्यादा शोर मत मचाओ। और यहाँ पर तभी वो लोग बोल देखता है और यहाँ पे लॉयड बोलता है कि जूडी तुम लग रहा है अच्छे मूड में नहीं हो, इसका वजह कहीं ना कहीं आयरनी है ना, जिसपे कि यहाँ पर जूडी बोलती है कि हाँ इसका वजह आयरनी है, क्योंकि तुम हमारी अचानक से मदद करने लगे, इसी वजह से मैं थोड़ा टेंशन में हूँ कि वो कहीं एलिमिनेट ना आ जाए। तो लॉयड बोलता है कि चिंता मत करो, मेडिटेशन ट्रेनिंग से मैं इतना कंफर्म बता सकता हूँ कि जो आयरन है वो फाइनल एग्ज़ाम में हंड्रेड परसेंट पास होगा, और इसकी चिंता मत करो, अब यहाँ पे तुम अपनी ट्रेनिंग पे भी ध्यान दो। जिसपे कि जूडी गुस्सा करने लगती है और कहती है कि तुमको ये सब कैसे पता। तो यहाँ पे बताता है कि जब मैं उसके साथ ट्रेनिंग कर रहा था तो मुझे उसके अंदर की पोटेंशियल पता चल गई थी, और अगर पोटेंशियल की बात करें तो यहाँ पर फाइनल एग्ज़ाम पोटेंशियल ही पे होने वाला है, और तुमको पता होगा कि फ्यूचर पोटेंशियल जो अभी हमारा पोटेंशियल है वो फ्यूचर में कुछ और रहेगा। और तुमने देखा है जब से हम लोग यहाँ स्वॉर्डमैनशिप एकेडमी में आए हैं तब से सिर्फ एक बंदे ने सबसे ग्रेटेस्ट पोटेंशियल दिखाया है और ग्रोथ दिखाई है इस नौ महीने के पीरियड में, वो बंदा आयरन ही है। तो उसके बारे में चिंता करना बंद करो। जिसके बाद यहाँ पर जूडी बोलती है अच्छा फिर ठीक है, अब मैं भी यहाँ पर अब पीस में ट्रेनिंग करूँगी और खुद फर्स्ट प्लेस पाऊँगी। जिसको कि यहाँ लॉयड कहता है कि नहीं तुम फर्स्ट प्लेस नहीं जाने वाली, क्योंकि लीला लिटसन जाएगी फर्स्ट प्लेस पर। तो यहाँ पर जूडी फिर उसके ऊपर गुस्सा करती है और बोलती है तुमने फिर उसका नाम क्यों लिया। और यहाँ पर लॉर्ड बताता है कि मैं श्योर हूँ कि वो फर्स्ट प्लेस पे पाएगी, क्योंकि वो एक ग्रेटेस्ट वॉरियर फैमिली की कैंडिडेट है और वो सबसे ग्रेटेस्ट स्वॉर्डमैनशिप फैमिली से आती है जिसकी एक रॉयल फैमिली है, तो वो पक्का इस लास्ट एग्ज़ाम में भी फर्स्ट ही आएगी। यहाँ पर फिर जूडी बोलती है कि तुम ऐसा क्यों बोल रहे हो, मैं भी ट्राई कर रही हूँ, शायद मैं भी फर्स्ट आ सकती हूँ। तो लॉर्ड बोलता है कि नहीं ऐसा नहीं हो सकता, अगर उसने अपनी पावर शॉर्टमैनशिप वाली दिखाई तो हम लोग उसके सामने कुछ नहीं है। जिस पर कि जूडी गुस्सा करने लगती है और कहती है कि अगर रिजल्ट पहले से डिसाइड है तो यहाँ पर वापस टेस्ट क्यों हो रहा है। उसका भाई जो था वो पहले सब बोला जाता था कि वो बहुत ग्रेटेस्ट है, प्रोडिजी है पूरे कंट्री की, फिर वो अचानक से एक ऑर्फनेज की लड़की से हार गया और वो दूसरों को अपना शक्ल नहीं दिखा सकता था। और ऐसी ही कुछ बातें जूडी यहाँ पर गुस्से में बोल देती है गलत गलत, और पता चलता है कि यहाँ पे लीला पीछे से सुन रही होती है और यहाँ पर सब बच्चे जो यहाँ खड़े होते हैं वो डर जाते हैं क्योंकि लीला अब गुस्से में आ गई होती है और बोलती है कि मुझे फ़र्क नहीं पड़ता अगर तुम मेरे पीठ पीछे मुझे या मेरी फैमिली को कर्स दो, पर अगर तुम्हारे जैसे बेकार लोग मेरे पीठ के पीछे ऐसे बात भी करते हैं तो वो मुझे इन्फ्लुएंस नहीं कर सकते हैं या मुझे परेशान नहीं कर सकते हैं। तो यहाँ पर जूडी भी ये सुनकर गुस्सा हो जाती है और कहती है अगर तुमको मुझसे डुअल लेना है तो सॉर्ड उठाओ और आओ मुझसे डुअल करो। पर यहाँ पर लॉयड यहाँ इसको रोक लेता है सही टाइम पर और यहाँ पर और फिर यहाँ पर लीला जाते हुए बोलती है कि चाहे तुम लोग कितना भी कर लो, मैं वापस से फर्स्ट प्लेस पाऊंगी और अपने जो फर्स्ट प्लेस है वो फिर से कंटिन्यू करूँगी और मेरा फैमिली का स्वॉर्डमैनशिप मैं यूज़ नहीं करूँगी। जिसके बाद यहाँ पर जा रही होती है लीला तो उसको लॉयड रोक लेता और कहता है कि लीला लिटसन, तुम अगर अपने फैमिली का सॉर्ड ऑफ स्काई स्वॉर्डमैनशिप यहाँ पर यूज़ नहीं करोगी तो मैं तुमको पक्का हरा दूंगा, क्योंकि ये जो तुम्हारा नाम है लीला लिटसन, जो कि एक ग्रेटेस्ट स्वॉर्डमैनशिप में गिना जाता है, वो तुम लोग ने तब पाया था जब तुम लोग ने ड्रैगन किंग को, जो कि डायमंड रेस का था, जो चार सालों तक स्काई को रूल करता था, उसको हराया था। तो यहाँ पे लीला पूछते तो फिर क्या, तो कहते हैं लॉयड कि ये इम्पॉसिबल है, अगर तुमने अपनी यहाँ पर फैमिली की स्वॉर्डमैनशिप यूज़ नहीं की तो तुम यहाँ पर फर्स्ट प्लेस कभी नहीं पाने वाली हो, और एक बंदा होगा जो फर्स्ट प्लेस पाएगा वो होंगी मैं। जिसके बाद जिसके बाद सीन शिफ्ट होता है, दिखाया जाता है हमें आयरन को जो कि अपनी ट्रेनिंग कर रहा होता है और वो कुछ ठीक नहीं लग रहा होता है। और बोलता है कि मैं उस बंदे के काफ़ी क्लोज बहुत पहुंचने वाला था, काफ़ी क्लोज हो गया था, पर इस कुछ दिनों में ऐसा लग रहा है कि मैं उस बंदे से दूर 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 बहुत दूर जाता चला जा रहा हूँ और मुझे अपने आप को वापस से फोकस करने का ट्राई करना होगा। वापस से मेडिटेशन करने के लिए आयरन बैठ जाता है, जहाँ पर उसका मेडिटेशन नहीं हो पा रहा होता है तो वो सोचता है कि मैं शॉर्ट पकड़ के मेडिटेशन करता हूँ। और वो यहाँ पे हमें दिखाया जाता है कि यहाँ पे लेंसर और उसके साथ का एक बंदा, वो दोनों डुअल कर रहे होते हैं, जिसमें लेंसर उसको हरा देता है। तो लॉयड यहाँ पर आ जाता है और लेंसर को कहता है कि तुम काफ़ी अच्छे दिख रहे हो और तुमने काफ़ी अच्छी ट्रेनिंग कर रही है और लग रहा है कि तुम काफ़ी अच्छा इस बार भी स्कोर करोगे। तो लैंसर बोलता है कि जब से मैं फाइनल एग्ज़ाम बहुत पास आने वाला है, ये सुना है मैंने, मैं काफ़ी मेहनत कर रहा हूँ और जब से तुमको मैंने देखा है तुम मुझे काफ़ी इन्फ्लुएंस करते हो, तुम्हारे वजह से ही मैं काफ़ी आगे बढ़ पाया हूँ। और जब तुमने वो पिछले दिन लीला को बोला कि तुम सेकंड प्लेस नहीं फर्स्ट प्लेस लाओगे उसको हरा करके, तो वो चीज़ मुझे काफ़ी मोटिवेट करी।
और जिसको सुन कर के यहाँ पे लॉयड थोड़ा शर्माने लगता है और यहाँ पे तभी जूडी आ जाती है और कहती है कि ऐसे फेस बनाना बंद करो वरना मैं तुम्हारा फिर से मुंह तोड़ दूंगी और अपनी सॉर्ड उठाओ, चलो फाइट करते हैं। जिसके बाद हमें दिखाया जाता है कि जूडी और लॉयड की फाइट शुरू हो जाती है, जहाँ पे लॉयड काफ़ी अच्छे अटैक्स कर रहा था जूडी से और जूडी बोलती है कि ये डेफिनेटली काफ़ी फास्ट हो गया है और यहाँ पर जूडी भी उसको टक्कर अब देने लगती है, जहाँ पर उसकी काफ़ी सारे वार मिस होते हैं, पर यहाँ पर लॉयड अटैक करता है जूडी के ऊपर, पर जूडी अपने यहाँ पे शॉट लगा के बच जाती है और कहती है कि ये बंदा काफ़ी शार्प हो गया है और इवन कि अब मैं हैवी फील कर रही हूँ इसके अटैक्स को। जिसके बाद लॉयड उससे थोड़ा पीछे आ जाता है और कहती है कि जूडी कि अब ये काफ़ी पॉसिबल लग रहा है कि ये बंदा सच में लीला लीडसन को डिफीट करके फर्स्ट प्लेस को हासिल कर सकता है, क्योंकि इस समय पे मैं जो मैं भी एडमिट करती हूँ कि इस समय पे लॉयड ऐसे स्टेट में है क्योंकि वो किसी को भी बीट कर सकता है, पर मैं भी कुछ कम नहीं हूँ। और वापस से यहाँ पे मोटिवेट होकर जूडी लड़ने लगती है यहाँ से आयरन से और वापस से जूडी यहाँ पर मोटिवेट होकर के लॉयड से लड़ने लगती है। तो लॉयड रुक जाता है, कहता है कि आज के लिए हमने बहुत ज़्यादा कर लिया, हमें ज़्यादा बहुत अपनी बॉडी को फोर्स नहीं करना चाहिए फाइनल एग्ज़ाम शुरू होने से पहले, तो जितना हम लोग ने कर लिया है अब रहने देते हैं आज के लिए। जिसके बाद यहाँ पर चुपचाप इस बार जूडी जाने लगती है। तो लॉयड बोलता है इस बार तुम चिल्लाओगी नहीं और मेरे ऊपर गुस्सा नहीं होगी? तो कहती है कि मैं कुछ चीज़ों के बारे में सोच रही हूँ तो मैं यहाँ से जा रही हूँ। तो यहाँ पे लॉयड उससे पूछता है किस चीज़ों के बारे में, तो जूडी बोलती है कि अगर तुमको सब चीज़ पता चल जाएगी तो तुम काफ़ी यहाँ पर दुखी होगे। तो इससे सुनकर के लॉयड भी थोड़ा मुस्कुराता है और लॉयड बोलता है कि अब मैं फील कर सकता हूँ कि मैं डेफिनेटली डिफरेंट हो चुका हूँ पहले से और अब ये इम्पॉसिबल नहीं है कि मैं उसको हरा सकता हूँ लीला लीडसन को। और अब यहाँ पर मैं जो कि आयरन का यहाँ पर डायरेक्ट हेड पर मैं अपना अटैक भी ले सकता हूँ आयरन का। जिसके बाद हमें आयरन दिखाया जाता है जो बोल रहा होता है कि मैं क्या करूं, मैं अपने आप को इम्प्रूव नहीं कर पा रहा हूं, मेरा फोकस नहीं बन रहा है, अब मुझे क्या करना चाहिए मुझे नहीं पता है। पर तभी यहाँ पर जूडी आ जाती है और कहती है कि ये बंदे मुझे पता था तुम यहीं पे होगे, चलो थोड़ा सा बाहर चलते हैं और फ्रेश एयर लेते हैं बाहर चल कर कि। जिसके बाद हमें दिखाया जाता है लीला को जो देखती है जूडी और आयरन को जो कि वहाँ गार्डन में टहलने आए होते हैं और यहाँ पर ग्रासेस पे आकर जूडी लेट जाती है और यहाँ पर बैठने के लिए कहती है आयरन को। तो यहाँ पर आयरन उसे कहता है कि हम यहाँ बैठेंगे, यहाँ यहाँ पर कोई टीचर आकर गुस्सा तो नहीं करेगा, जिस पे कहती है कि अरे चलो यहाँ पर बैठते हैं, अगर कोई आ जाएगा तो हम यहाँ से चले जाएंगे। तो यहाँ पर जूडी पूछती है आयरन से कि क्या तुम प्रिपेयर हो चुके हो अच्छे से, तो यहाँ पे आयरन बोलता है किस चीज़ के लिए प्रिपेयर, तो जूडी बोलती है अरे बेवकूफ़, फाइनल एग्ज़ाम के लिए अब दो हफ्ते से भी कम टाइम बचा हुआ है। जिस पे आयरन बोलता है कि हाँ मैं अपना बेस्ट कर रहा हूँ हमेशा की तरह। तो यहाँ पे जूडी बोलती है तुम्हारे आंसर में इस बार आ, बहुत एनर्जी की कमी लगी थी, तुम्हारे आखिरकार कॉन्फिडेंस को हो क्या गया।
क्या ऐसा कुछ हुआ है तुम्हारे साथ पिछले कुछ दिनों में जिसकी वजह से तुम यहाँ पर कमज़ोर फील कर रहे हो? क्या तुम्हारे और लीला के बीच में कुछ हुआ है? क्या तुम्हारे दोनों में कोई आर्ग्यूमेंट हुआ है जिसपे मना कर देता है आयरन उसको साफ साफ? और यहाँ पर जूडी तभी बोलती है आयरन सॉरी, जिसको सुन कर के यहाँ पे आयरन शॉक हो जाता है और कहता है कि तुम मुझको इस टाइम पे क्यों सॉरी कह रही हो और तुमने यहाँ पर कुछ दिन से मुझे ट्रेनिंग नहीं करने आने आए इसलिए तुम सॉरी बोल रही हो, तो मुझे सॉरी मत बोलो क्योंकि तुमको कोई नीड नहीं है अपोलोजाइज करने की, तुम मेरी फ्रेंड हो। तो यहाँ पर जूडी बताती है कि मैं एक अनाथ हूँ, जिसको सुन कर के यहाँ पर काफ़ी शौक हो जाता है आयरन और कहती है कि मैं ये तुमको इसलिए नहीं बता रही हूँ कि मैं तुमसे कोई सिंपैथी मांग रही हूँ, मैं एक ऐसी बच्ची थी जिसको सर्वाइव करने के लिए इस हेल जैसी जगह पर काफ़ी सारी चोरी करनी पड़ी और काफ़ी गलत काम करने पड़े और मैंने देखा कि यहाँ पर जो बड़े लोग होते हैं वो एक जैसे यहाँ पर नहीं होते हैं और काफ़ी किड्स को मारते भी हैं, इसीलिए मुझे काफ़ी चांस नहीं मिला एक अच्छी ज़िंदगी जीने का और मैंने काफ़ी लोग को थैंक्स भी नहीं किया। पर जब तुमने मुझको डूबने से बचाया वहाँ रिवर में, तो मैंने पहली बार किसी बंदे को यहाँ पर थैंक्स बोला, वो भी मैं काफ़ी गुस्सा हो गई थी। और अभी भी मैं सच बताऊँ तो बहुत ऑकवर्ड फील होता है तुमको डायरेक्ट थैंक्स बोलने में, पर मैंने अपना काफ़ी अच्छा ट्राई किया तुमको फेवर रिटर्न करने में। और यहाँ पे जूडी बोलती है कि चाहे कुछ भी हो जाए आयरन, तुमको फाइनल एग्ज़ाम पास करना होगा, चाहे कुछ भी हो जाए, कोई मतलब न रखना किसी से, बस तुमको फाइनल एग्ज़ाम पास करना है। जिस पे कि यहाँ पर जो काफ़ी खुश हो जाता है आयरन भी। और यहाँ पे जूडी बोलती है कि पास करो फाइनल एग्ज़ाम और यहाँ पर ऑफिशियल स्टूडेंट बन जाओ और हम फिर सब हेल्प करेंगे तुम्हारी और अच्छे तुमको स्ट्रॉन्ग करने में और हम हमेशा फ्रेंड्स रहेंगे। जिसपे कि यहाँ पर आयरन भी खुश होता है और यहाँ से जूडी जाने लगती है और कहती है ये काफ़ी शर्मनाक होगा अगर हम साथ में जाए, कुछ लोग गलत सोच लेंगे, इसलिए मैं यहाँ से जा रही हूँ, तुम पाँच मिनट बाद आना। जिसके बाद यहाँ से जूडी चली जाती है। और यहाँ पे आयरन बैठ कर सोच रहा होता है कि ऐसा लग रहा है कि अब मैं काफ़ी चेंज हो गया हूँ। जो बंदा यहाँ पर दिन भर बेड पे रहता था, पड़ा रहता था, अब वो यहाँ पर खुले आसमान में बैठ कर के स्काई को देख रहा है। और ये जो पूरा एक साल बीता है स्वॉर्डमैनशिप में, वो काफ़ी बुरा नहीं था, ये काफ़ी अच्छा था। और मुझे लगता है कि अब मैं अपने आप को थोड़ा थोड़ा समझने लगा हूँ, मैं आखिरकार हूँ कौन, मैं क्या कर सकता हूँ, मैं अपने आप को समझने लगा और ये फीलिंग्स काफ़ी ग्रेटफुल है। मैं सबका बहुत यहाँ पर ग्रेटफुल हूँ कि मैं ये सब एक्सपीरियंस कर पाया जूडी, लॉयड और लीला के वजह से। और जो स्वॉर्ड मास्टर और टीचर्स थे मेरे, उनको भी मैं थैंक्स करना चाहता था क्योंकि उन लोग ने भी मेरी काफ़ी मदद की थी। और यहाँ पे आयरन यहाँ पे वापस ट्रेनिंग रूम में आ जाता है, अपनी स्वॉर्ड को उठा लेता है और कहता है कि अगर कोई चीज़ एक प्रॉब्लम है तो वो मेरे अंदर है। और बताता है कि जो मेडिटेशन है वो एक एक्ट है जो कि ट्रेन करता है आपके माइंड को। और यहाँ पर अपने वापस से मेडिटेशन फॉर्म में आ जाता है सॉर्ड उठा उठा करके यहाँ पर आयरन और बोलता है कि चलो अब अपना सब झोंक देते हैं अपनी ट्रेनिंग के अंदर। और यहाँ लॉयड के आयरन के अंदर से और यहाँ पर आयरन के अंदर से काफ़ी गोल्डन ऑरा निकलने लगता है, जिसके बाद हमें दो हफ़्ते बाद का सीन दिखाया जाता है, जहाँ पे फाइनल एग्ज़ाम का टाइम हो गया होता है और आयरन और यहाँ पे अहमद करता है कि चलिए अब हम अपना फाइनल एग्ज़ाम शुरू करते हैं। और अब दिखाया जाता है कि कुछ के बच्चों का यहाँ पर ट्रेनिंग शुरू हो गई होती है, जहाँ पर कुछ बच्चे अपनी स्वॉर्डमैनशिप दिखा रहे होते हैं। यहाँ पर एक बच्चा होता है जो काफ़ी सारे लीव्स को एक स्लैश में काट देता है, जिसको देख कर के स्वॉर्ड मास्टर और अहमद बोलते हैं, ये काफ़ी अच्छा बच्चा है, ये क्लास बी का स्टूडेंट है, तब भी ये काफ़ी अच्छा कर रहा है, इसकी स्पीड और एक्यूरेसी भी काफ़ी अच्छी थी। तो अहमद बोलता है कि हाँ सर, इस साल काफ़ी ऐसे स्टूडेंट हैं जो अपने आप को इम्प्रूव किए हैं, वो चाहे लोअर रैंक में हो चाहे किसी भी रैंक में हो। ऐसा लगता है कि जो फाइनल रैंकिंग होगी वो सच में काफ़ी बहुत चेंज हो गई होगी। और यहाँ पे एक दूसरा बंदा आ जाता है जो यहाँ पे एक स्लैश मारता है जिससे पूरा पत्थर ही कट जाता है। और यहाँ पे यहाँ पर यहाँ पर स्वॉर्ड मास्टर देख के कह रहे होते हैं कि सब बहुत अच्छा यहाँ पर परफॉर्मेंस दे रहे हैं, एक्सपेक्टेशन से बियॉन्ड यहाँ पर ये सब जा रहे हैं। और इसके बाद अहमद बुलाता है जूडी को और यहाँ पे जूडी आ जाती है और कहती है कि मुझे लगता है कि स्वॉर्डमैनशिप दिखाने से अच्छा हमारी स्ट्रेंथ तब पता चलेगी कि जब हम लोग डुअल करें। अगर आप एग्री हों तो क्या हम ड्यूअल कर सकते हैं, जिसपे कि स्वॉर्ड मास्टर भी मान जाते हैं और कहते हैं कि दूसरा बंदा तुम्हारे साथ डुअल कौन करेगा। जिसके बाद वहाँ पर तभी भीड़ से लॉयड भी निकल कर आ जाता है और यहाँ पर लॉयड और जूडी की और यहाँ पर लॉयड और जूडी की फाइट होने वाली होती है, जहाँ पर यहाँ पर लॉयड अपनी पोजीशन ले लेता है और तभी कहता है कि चलो स्टार्ट करते हैं जूडी। और तभी यहाँ पर यहाँ लॉर्ड बोलता है कि मुझे नहीं लगता है कि ये लड़की आज शायद मुझे हरा पाए, आज मैं काफ़ी पावरफुल हूँ। और पर यहाँ पर तभी जूडी बोलती है कि आज मैं तुमको सरपास करके ही रहूँगी। जिसके बाद लॉयड बोलता है कि चलो देखते हैं। और तभी जूडी यहाँ पर जंप लगाती है और डायरेक्ट एक मारती है यहाँ पर तुरंत ही, जिसको काफ़ी पावर निकल रहा होता है। और यहाँ पर काफ़ी पावरफुल अटैक्स जूडी करने लगती है स्टार्टिंग से, जिसको देख करके बाकी स्टूडेंट काफ़ी डर जाते हैं। और यहाँ पर ऐसा लग रहा होता है कि इस मैच में लॉयड काफ़ी परेशानी में है। और यहाँ पर और यहाँ पर लगता है कि ये जो जूडी है वही जीतेगी। और जूडी काफ़ी सारे स्लैश करती है जिससे कि लॉयड बच बच के पीछे जा रहा होता है। और यहाँ पर काफ़ी सारे यहाँ पर अटैक जूडी के लॉयड ने डॉज कर लिए होते हैं, जिसको देख कर के सारी पब्लिक काफ़ी यहाँ पर हल्ला गुल्ला मचाने लगती है। और यहाँ पर लॉयड जूडी से लड़ने में थोड़ा सा ऐसा लग रहा होता है कि कमज़ोर पड़ रहा है, पर यहाँ पर तब भी लॉयड अपना एक अटैक करता है जिससे लूडी जंप करके बच जाती है जूडी।
और जूडी वापस से अटैक करती है डायरेक्ट यहाँ पर लॉयड के सर पर पर लॉयड उससे बच जाता है, जिसको रॉन देखकर बोलता है कि ये दोनों तो काफ़ी ग्रेड है और ये लोग काफ़ी अच्छी फाइट कर रहे हो। जिसके बाद दिखाया जाता है कि पूरे यहाँ पर हॉल में, ट्रेनिंग हॉल में इन दोनों की फाइट की गूंज रही होती है आवाज़। और यहाँ पे अहमद बोलता है कि इस लड़की की पावर देखो, ये तो एकदम एक रूथलेस पावर है, कितनी पावरफुल स्वॉर्डमैनशिप है जूडी के पास। पर ये सच है कि यहाँ पर जो लॉर्ड है वो भी काफ़ी अच्छा है, ये इतने हार्ड अटैक्स को कितने स्मूथली ले रहा है और बच रहा है उनसे, और एक भी अटैक उसके ऊपर नहीं लग रहा। और तभी यहाँ पे लॉर्ड एक अटैक करता है और ऐसा लगता है कि जूडी को लग गया है और यहाँ पर जूडी के थोड़े से चेहरे पर कट आ जाता है, पर जूडी पीछे होती है और गुस्सा होकर के वापस अटैक करने को आ जाती है और फिर इन दोनों में फाइट शुरू हो जाती है काफ़ी खतरनाक सी। और यहाँ पर जूडी बोल रही होती और तेज और तेज और इस तेज करो और तेज करो फाइट। और यहाँ पर तभी एक अटैक होता है और यहाँ पर ब्लास्ट हो जाता है, जिससे यहाँ के काफ़ी सारे कांच टूट जाते हैं और दिखाया जाता है कि जूडी की स्वॉर्ड टूट गई होती है और लॉयड अपने अभी भी स्वॉर्ड ठीक होती है, जिसमें पता चलता है कि यहाँ पर जूडी बोलती है कि मैं इसको आखिर में सरपास नहीं कर पाई और यहाँ पर जॉय लॉयड होता है वो जीत जाता है। और यह तीनों टीचर बात कर रहे थे, काफ़ी अच्छा मैच था, पर यहाँ पर लॉयड आखिरकार जीत ही गया। जिसके बाद स्वॉर्ड मास्टर कहते हैं कि तुम दोनों ने काफ़ी अच्छा यहाँ पर मैच दिखाया हमको, तुम दोनों को कंग्रेचुलेशन, जिसपे ये दोनों अब सर को थैंक्स करते हैं। जिसके बाद अहमद से ये पूछते हैं सर कि अब बताओ नेक्स्ट कौन आने वाला है, जिस पर कि नेक्स्ट का नाम जानने के लिए सब बहुत एक्साइटेड होते हैं, क्योंकि वहाँ पे आ रही होती है ला, लीला लिटसन और यहाँ पे लीला आ जाती है और यहाँ पे आयरन बोलता लॉर्ड और यहाँ पे लॉर्ड बोलता है कि मैं डेफिनेटली तुमसे स्ट्रांग हो गया। और यहाँ पे लॉर्ड बोलता है कि अब मैं बता सकता हूँ कि मैं डेफिनेटली अपने पुराने वाले लॉर्ड से अब स्ट्रांग हो चुका हूँ। तो यहाँ पर जब उसके बगल से यहाँ पे लीला निकलती है तो यहाँ पे लॉर्ड बोलता है कि मैं अब एबल हो चुका हूँ तुमको बीट करने के लिए। यहाँ पर तभी वहाँ पे स्वॉर्ड मास्टर पास लीला चली जाती है और स्वॉर्ड मास्टर पूछते हैं कि तुम हमें क्या दिखाना चाहोगे, तो यहाँ पे लीला बोलती है कि मैं यहाँ पर अपनी फैमिली का स्वॉर्डमैनशिप दिखाना चाहूँगी, जिसको सुनकर के यहाँ पे स्वॉर्ड मास्टर बोलते हैं कि तुम्हारे फैमिली का स्वॉर्डमैनशिप मतलब स्वॉर्ड ऑफ स्काई, जो कि तुमको तब मिला था तुम्हारी फैमिली को जब तुम लोग ने ड्रैगन किंग जो कि डीमन रेस के था उसके यहाँ पे गले को काट दिया था बीच से ही। जिसके बाद यहाँ पर तभी शुरू हो जाती है, जिससे यहाँ पर काफ़ी हवा चलने लगती है और काफ़ी ज़्यादा डिस्ट्रक्शन होने लगता है। जूडी और लॉयड के भी यहाँ पे जो बैटल हुई थी उससे भी ज़्यादा, और ये सिर्फ यहाँ पर विंड के वजह से हो रहा होता है, जिसको देख करके सारे टीचर बोल रहे होते हैं सिर्फ एक विंड की वजह से इतनी सारी डिस्ट्रक्शन यहाँ पे फैली, आखिर ये है क्या। और काफ़ी सारे स्लैश यहाँ पर ये करती है यहाँ पर लीला, और इसको बाद यहाँ पर काफ़ी सारे टीचर्स भी इसके अटैक से काफ़ी पीछे हो रहे होते हैं। इसका अटैक का इतना प्रेशर होता है, इसके स्लैश के इतने प्रेशर होता है। और यहाँ पर जूडी तो एकदम जैसे कि डर ही जाती है।
और यहाँ पर यहाँ पर लीला की ये जो स्वॉर्डमैनशिप होती है उसको देखकर टीचर्स भी काफ़ी इंप्रेस होते हैं। और लॉयड जो होता है वो देखकर बोलता है कि इस लड़की और मेरे बीच में एक ऐसी दीवार है जो जिसको मैं कभी ओवरकम नहीं कर सकता हूँ। और ये यहाँ पर तभी लॉयड और तभी यहाँ पर लॉर्ड बोलते हैं कि ये मैं क्या सोच रहा हूँ अपने बारे में। और यहाँ पर तभी बोलती है, देखो लॉयड, ये यहाँ पर अब आखिरी बंदा आने वाला है क्योंकि यहाँ पे लीला की यहाँ पर ख़त्म हो चुकी है, वो भी पास हो चुकी है। और यहाँ पर हमें दिख और यहाँ पर तभी बताया जाता है कि अब लास्ट बंदा आने वाला है जो कि कोई और नहीं आयरन होता है। और यहाँ पर तभी दिखाया जाता है कि अब काफ़ी सारे बंदे आयरन के लिए चेयर्स कर रहे होते हैं और शायद ये जो बंदा है ये जूडी ही है जो कि चेयर्स कर रही होती है और यहाँ पे आयरन आ जाता है। और तभी यहाँ पर यहाँ पे लॉयड सोच रहा होता है कि ये बैड फीलिंग कैसी है और यहाँ पे कुछ पुरानी बात सोचता है जहाँ पर इसको लॉयड को यहाँ पे आयरन बोल रहा होता है कि तुम्हारे पास हमेशा एक ब्राइट एंड गर्म ऑरा रहता है जो कि मुझे काफ़ी कंफर्टेबल लगता है, मैं और जब तुम्हारे साथ रहता हूँ और मुझे अब पता चल चुका है कि तुम्हारे पास इतने सारे फ्रेंड्स क्यों हैं जो तुमको फॉलो करते हैं, क्योंकि तुम हमेशा अच्छे और काम रहते हो। और यहाँ पे तभी लॉयड गुस्सा करने लगता है आयरन की बात सुन के। तो आयरन बोलता है कि क्या मैंने कुछ गुस्सा यहाँ पे गलत बात बोल दिया? तो यहाँ पे लॉयड बोलता है कि नहीं तुम गलत हो, क्योंकि तुमको जैसा लगता है मैं वैसा बंदा नहीं हूँ। और यहाँ पे लॉयड अपने होठों को दबा कर बोलता है कि प्लीज़ आयरन जस्ट अब तुम उसको करना ही होगा, पास करो, क्योंकि अब मैं यहाँ नहीं कर पाया हूँ, तुमको इस पास करना ही होगा इसको। और यहाँ आयरन स्वॉर्ड मास्टर पास आ जाता है और स्वॉर्ड मास्टर पूछते हैं, आयरन बताओ तुम हम लोग को फाइनल एग्जाम में आखिरकार अपनी कौन सी स्किल दिखाना चाहोगे। और यहाँ पर काफ़ी सब बंदे शौक हो गए होते कि आखिरकार आयरन दिखाएगा क्या। और आयरन बोलता है कि मैं एक वर्टिकल मतलब सीधा स्लैश मारकर दिखाऊंगा, जिसको सुन करके सब बंदे अपना सर पकड़ लेते हैं कि आखिरकार ये बंदा करेगा क्या। और यहाँ पे जो लेंस नाम का बंदा होता है वो कहता है कि अरे पागल बंदे, ये फाइनल एग्ज़ाम है, तुम ये कौन सी टेक्निक दिखाना चाहते हो जो तुम कर भी नहीं सकते हो। तो यहाँ पे अहमद बोलता है कि लेंस ज़्यादा मत बोलो, यहाँ पे तुम डिस्टर्ब कर रहे हो एक एलिमिनेशन एग्ज़ाम को, तो मैं तुमको यहाँ से निकाल भी सकता हूँ, जिसको सॉरी बोल देता है ये लेंस। और यहाँ पे अहमद बोलता है कि ये जो बंदा बोल रहा है ये सब इसके बाद से श्योर होंगे लेंस के, क्योंकि मैं भी बिल्कुल लेंस के तरह सोच रहा हूँ कि ये फाइनल एग्ज़ाम है, ये आखिरकार क्या दिखाना चाहता है, एक अनप्रैक्टिस स्किल, वो भी जस्ट एक वर्टिकल स्लैश, ये तो काफ़ी कॉम्प्लिकेटेड है और आखिरकार ये बंदा करना क्या चाहता है। और यहाँ पे हमें दिखाया जाता है आयरन को जो अपनी शॉट को पकड़ लेता है और अपने पोजीशन में आ जाता है और यहाँ पे मेडिटेशन करने लगता है और यहाँ पे स्वॉर्ड मास्टर के बारे में सोच रहा होता है, उनके डांस के बारे में सोच रहा होता है कि उन्होंने अपनी डांस कैसे किया था और कैसे दिखाया था स्वॉर्ड मास्टरशिप अपने आप को। और तभी यहाँ पे आयरन काफ़ी देर से खड़ा होता है एक ही पोजीशन में, जिसको देख करके ये सब बंदे काफ़ी गुस्सा हो रहे होते हैं कि आखिरकार आयरन करना क्या चाहता है। और यहाँ पे आयरन अपना मेडिटेशन शुरू करता है और यहाँ पर वो अपने ब्रेन के अंदर चला आता है और कहता है कि मैं अपनी सारी मसल्स को टेंस कर लूँगा। और यहाँ पे अपने ब्रेन के अंदर चला आता है और कहता है कि मैं अपने हार्ट के कोर से अपनी एनर्जी को निकालूंगा। और यहाँ पे उसके सामने काफ़ी सारी लहरें चल रही होती है, जिसको देखकर ये बोलता है कि मैं जानता हूँ कि आखिरकार तुम हो कौन, तुम एक ऐसे बंदे हो जो अब हमेशा स्लैश करते रहते थे और अपने दुख को यहाँ पे अपने स्लैश से शॉट चला करके पार करा करते थे, ख़त्म किया करते थे। और इसीलिए तुम हमेशा अपनी शॉट को कंटिन्यू करते थे, घुमाते रहते थे। और मुझे तुम हेल्प करो मुझे और आगे बढ़ने में, और एक साथ हम लोग चलो स्लैश करते हैं एक स्टील की तरह, और दोनों मिल करके एक साथ स्लैश करते हैं और कहते हैं एक सिंगल स्लैश इनफ होगा। और यहाँ पे आयरन स्लैश करता है और इतना खतरनाक ये स्लैश होता है कि पूरा जो ट्रेनिंग ग्राउंड होता है वो दो टुकड़ों में कट जाता है, जिसको देखकर अहमद, लेंस और उसके दोस्त लीला और यहाँ पे बाकी सब लॉयड ओयड सब जितने बंदे होते हैं सब शौक हो जाते हैं जो आयरन को जानते हैं। और यहाँ पे आयरन काफ़ी थक जाता है। और यहाँ पर जूडी भी काफ़ी हैरान होती है और जूडी दिखाती है जो यहाँ पे लॉर्ड को देख रही होती है, लॉर्ड की शरीर काँप रही होती है। और जो यहाँ पे स्वॉर्ड मास्टर होते हैं उनका तो जो जैकेट होता है वो इस स्वॉर्ड के प्रेशर से ही उड़ गया होता है, इस स्लैश के प्रेशर से। और यहाँ पे फिर सीन शिफ्ट होता दिखाया जाता है जहाँ पर स्वॉर्ड मास्टर बोल रहे होते हैं कि आप सबने काफ़ी लंबा वेट किया, अब मैं यहाँ पे अनाउंस करने जा रहा हूँ रिज़ल्ट को। ये काफ़ी अच्छा रिज़ल्ट गया है इस बार का और पिछली बार से काफ़ी अच्छा है। और ये एक फ़ाइनल एग्ज़ाम था, तो यहाँ पे काफ़ी सारी चीज़ें अब रैंकिंग तो मैं यहाँ पे मैटर नहीं करेगी। अब आप यहाँ पर ऑफिशियल स्टूडेंट बन चुके हैं। अब आपका एक फ़ाइनल इंटरव्यू होगा जिसके बाद आपको मिल जाएगी आपकी रैंक। और मैं यहाँ पर आपकी रैंक अभी बता देता हूँ। यहाँ पे मैं पहले सबसे आखिरी से सबसे ऊपर वाले का नाम बताऊँगा। यहाँ पे सेवनटीन सेवन और यहाँ पे सिक्सटी सिक्स प्लेस पे जो बंदा आया होता है उसका नाम लिया जाता है, जो सिक्सटी टू पे आया होता है उसका, जो सेवन पे आया होता है, यहाँ जूडी फोर पे आई होती है, थर्ड पे आया होता है लॉयड और लीला यहाँ पर, और यहाँ पर सेकंड पे आया होता है अपना आयरन, और यहाँ पे लीला फर्स्ट आई होती है। जिसके बाद यहाँ पर बोलते हैं कि सबने बहुत अच्छा किया, स्वॉर्ड मास्टर बोलते हैं कि सबने बहुत अच्छा किया, अब इन्फॉर्मेशन है कि आपका इंटरव्यू जल्दी ही अनाउंस हो जाएगा, तो आप अब जा कर के रेस्ट कर सकते हैं। इसके बाद हमें लीला दिखाई जाती है जो यहाँ पर ट्रेनिंग रूम में आई होती है और कहती है कि मुझे पता था कि मैं तुमको यहाँ पर ढूंढ लूँगी कि तुम ही एक ऐसे पर्सन हो जो कि एग्ज़ाम के दिन ही यहाँ पर वापस आ जाते हो ट्रेनिंग ग्राउंड में अपनी ट्रेनिंग करने आयरन। और आयरन उसको देखकर बोलता है कि हाय, कैसी हो? और यहाँ दोनों बैठकर बात करने लगते हैं और यहाँ पर लीला बोलती है आयरन को कि तुम काफ़ी स्ट्रांग हो चुके हो, जो तुमने दिखाया चुके हो लॉयड और जूडी के साथ रहते हुए भी, और मुझे अब सच में काफ़ी अच्छा लग रहा है तुम्हारे बारे में, और मैं अब फर्स्ट प्लेस पे आ गई हूँ, पर तब भी मुझे पता नहीं क्यों बैड फील हो रहा है, पर ये काफ़ी अच्छा फ़नी था और मुझे काफ़ी अच्छा लगा। और जो तुमने स्लैश दिखाया था वो तो काफ़ी इनक्रेडिबल था। और यहाँ पर तभी वो भी आयरन भी शर्माते हुए बोलता है कि जो तुमने सॉर्ड ऑफ स्काई दिखाया था वो तो काफ़ी इनक्रेडिबल था, जिसको कि सुन करके यहाँ पर बोलती है लीला कि तुम कॉम्प्लीमेंट देने में काफ़ी बेकार हो। और यहाँ पर तभी लीला उसको एक सीरियस बात बताती है कि आयरन, अब मैं यहाँ पर ज़्यादा दिन रहूँगी नहीं, यहाँ पर कैरोनो सॉर्डमैनशिप एकेडमी में मैं यहाँ से जा रही हूँ, जिसको सुन करके यहाँ पे आयरन काफ़ी शौक होता है और कहता है। और यहाँ पर लीला कहती है कि तुम्हारा तो काफ़ी बैड रिस्पॉन्स था, जिसको सुन करके यहाँ पे आयरन शर्मा जाता है और कहता है कि अरे मैंने थोड़ा जल, अचानक से सुन लिया ना इसलिए। तो यहाँ पे लीला बताती है कि देखो मैं ऑनेस्टली बताऊँ तो मेरा बस प्लान था कि यहाँ पर रहूँ मिड टर्म में और फर्स्ट टर्म में और लास्ट टर्म में, बस यहाँ पर फर्स्ट प्लेस पर आऊँ और मैं अपने वापस घर पर चली जाऊँ। और यहाँ पर वापस यहाँ पर लीला बताती है कि देखो मैं ऑनेस्टली बताऊँ तो मेरा यहाँ रहने का कोई प्लान नहीं था, यहाँ आने का कोई प्लान नहीं था, मैं बस चाहती की थी कि यहाँ पर मैं बस आऊँ और फर्स्ट प्लेस पाऊँ, फर्स्ट टर्म में, सेकंड टर्म में, थर्ड टर्म में और फाइनल टर्म में, इसीलिए मैं यहाँ पर आई और मैंने अब सब में फर्स्ट कर लिया है, तो अब मुझे यहाँ रहने का कोई मतलब नहीं है, अब मैं यहाँ से जा रही हूँ। और यहाँ पे बताती है लीला कि तुमको पता है कि यहाँ पे जो ग्रेटेस्ट जीनियस कहा जाता है इस कॉन्टिनेंट का वो कौन है? वो मेरा भाई है, बड़ा भाई है, उसका नाम है कार्ले लिडसन। यहाँ पे हमें यहाँ पे हमें और यहाँ पे हमें लीला का बड़ा भाई दिखाया जाता है। और यहाँ पे लीला अपने भाई की कहानी सुनाने लगती है कि जब मैं सात साल की थी तब मैं अपने भाई को देखती थी, मेरा भाई बहुत फेमस हो चुका था और ये बहुत हार्ड था हमारी कॉन्टिनेंट में कि कोई ऐसा बंदा हो जो उसको ना जाने, और उसने सिर्फ दस साल की उम्र में एक नाइट को हरा दिया था डुअल में। उसने अपने इसी स्पेशल अपने इसी स्पेशल टैलेंट के चलते एक ऐसा लेवल रीच कर लिया था जहाँ पे उसके एज का कोई भी बच्चा पहुँच नहीं सकता था, और बहुत ही जल्दी इसको एक ग्रेटेस्ट प्रोडिजी के तरह देखने लगे सभी बंदे। मेरा बंद भाई मेरे भाई ने कंटिन्यू रखा अपने आप को इम्प्रूव करना और काउंटलेस ही बहुत सारे पीपल्स को उसने हराया। और एक दिन एक कॉमनर आया जो कि फर्स्ट प्लेस जीता था क्रोनॉल स्वॉर्डमैन एकेडमी से, और उसको यहाँ पर भेजा गया था जो कि ऑफिशियल स्टूडेंट थी, और वो मेरे भाई के सामने अचानक से आ गई और वो सेकंड प्रोडिजी मानी जाती थी और वो एक ऑर्गेनाइजेशन चलाती थी मर्सनरी आर्मी का, सिर्फ चौदह साल की उम्र में। उसका नाम था इग्नेट और उसने तुरंत ही मेरे भाई को देखते ही यहाँ पर उसको डुअल के लिए चैलेंज कर दिया। और हम लोग की फैमिली का ये रिवाज है कि हम लोग किसी का भी डुअल का चैलेंज यहाँ पर यहाँ पर हम लोग डिनाई नहीं करते हैं। तो मेरे भाई ने यहाँ पर कर लिया और उस बंदी ने तीन अटैक में ही मेरे भाई को पूरी तरह से हरा दिया था, जिसके वजह से मेरा भाई डिप्रेशन और डिसअपॉइंटमेंट में चला गया। और मैं तभी तुरंत उसको देखकर उसके पास गई और मैंने उसको हक कर लिया और मुझे बुरा फील ना हो इसीलिए मेरे भाई ने मुझको समझाया और कहा कि सब ठीक है और मुझे वहाँ से जाने के लिए कहा। और उस, मुझे पता चला कि वापस उसने बोला था कि हम वापस बैटल करेंगे, पर मेरे भाई ने वापस दोबारा बैटल कभी नहीं की। जो बंदे उसकी तारीफ़ किया करते थे अब उसको एक थ्रेट की तरह देखने लगे, उसकी बेइज्जती करते थे, उसको मोक करते थे, उसको क्रिटिसाइज़ करते थे। और उसने फर्स्ट टाइम ये सब वहाँ पर देखा था तो वो काफ़ी बेकार होता चला गया, अपने आप को कमरे में बंद रखने लगा और मैं बाहर से उसको देखा करती थी हमेशा। और इसीलिए मैंने अपना दिमाग बना लिया कि मैं अपने भाई जैसी नहीं बनूंगी और मैंने अपने आप को यहाँ पर ट्रेन करना शुरू किया। और इसीलिए मैं यहाँ इस एकेडमी में आई थी, क्योंकि मैंने सुना था कि वो बंदी जो थी वो कैनॉल स्वॉर्डमैन एकेडमी से थी और वो यहाँ पर तब आई थी जब बारह साल की थी, इसलिए मैं यहाँ पर जब बारह साल की हुई तब आई। और मुझे पता था कि एग्नेट जो थी वो तेरह साल में यहाँ पर ऑफिशियल स्टूडेंट बन गई थी, तो मैं भी यहाँ पर तेरह साल में ऑफिशियल स्टूडेंट बन गई। और उस बंदी ने ऑफिशियल नाइट का टाइटल पा लिया सिर्फ चौदह साल की उम्र में, और वो काफ़ी अच्छी थी और उसको यहाँ पर पूरे यहाँ पर जितने भी नाइट्स हैं उसमें काफ़ी उसका ऑनर था। वो सिर्फ पंद्रह साल की हुई थी तब। और इसीलिए यहाँ पर मैं अब किसी बंदे को चेज़ नहीं करना चाहती हूँ, अब मैं उसका पीछे छोड़ चुकी हूँ, क्योंकि इसकी वजह तुम हो। तुमने मुझे एक अब यहाँ पर रास्ता दिखाया, मैंने देखा तुमको कि तुमको बंदे बहुत गंदा गंदा बोलते थे, पर तब भी तुमने अपने जो पाथ था उसी पे चलना यहाँ पर जारी रखा। इसीलिए अब मैं बस अपने आप को फॉलो करूँगी जो मेरा दिल कहेगा। इसीलिए अब मैं डायरेक्टली चाहती हूँ कि अब अपने मैं घर जाऊँ और जो मेरा रीच हो गया लेवल उसको और बढ़ाऊँ अपने घर पे।
और बोलती है कि तुम काफ़ी अमेजिंग थे लॉयड। आयरन बोलता है कि तुम काफ़ी अमेजिंग हो और यहाँ पे बोलता है कि तुमने काफ़ी सारे चीज़ों को ओवरकम किया, एक हार्डशिप की, तुमने यहाँ पर काफ़ी सारा एम किया, तुम्हारा एम तो काफ़ी बिगर था जो कि इस एकेडमी के भी बियॉन्ड जाता है, पर यहाँ पर मेरे पास तो अभी कोई सा भी ड्रीम नहीं है, मेरे पास एक कोई क्लियर गोल नहीं है। तो यहाँ पर उसको लीला बोलती है कि इस तरह की सिली थिंग्स मत बोलो। और यहाँ पर बोलती है लीला कि अपना गार्ड को डाउन मत करो, अपने आप को मोटिवेट करो और वर्क हार्ड करो, और अगर तुम ऐसा नहीं कर पाओगे तो जो हमारे यहाँ पर पावर गैप है थोड़ी सी बची वो और ज़्यादा बढ़ जाएगी, एक खाई के बराबर हो जाएगी जो तुम कभी पार नहीं कर पाओगे। जिसे आयरन काफ़ी खुश हो जाता है और आयरन अपनी शॉट उठाकर वापस प्रैक्टिस करने जाने का मन बना रहा होता है। और जिसके बाद हमें दिखाया जाता है कि यहाँ लॉयड वही जगह पर खड़ा होता है जहाँ पर आयरन ने स्लैश मारा था। तभी यहाँ पर जूडी आ जाती है और कहती है कि ये जगह पर वहाँ पर काम चल रहा है, ये वापस बन रही है तो यह बंद है, तुम यहाँ कर, कर रहे हो। और यहाँ पर जूडी बोलती है कि चलो हम, मेरी बॉडी बहुत दर्द हो रही है, हम लोग यहाँ पर डुअल करते हैं। तो यहाँ पे लॉयड बोलता है कि अब मैं क्विट कर रहा हूँ, जिसको बोलता सुनकर यहाँ पर यहाँ पर जूडी और जिसको सुनकर यहाँ पे जूडी काफ़ी हैरान होती है और कहती है लॉयड कि ऐसा बंदा जिसने कि यहाँ पर बस सीखना शुरू किया था कि यहाँ पे शॉर्ट घुमाते कैसे हैं, उसने एक साल के अंदर ही मुझसे ज़्यादा पावर गेन कर ली और मैं इतने साल से ट्रेनिंग कर रहा था पर मैं तब भी उसके लेवल पर नहीं पहुँच पाया और मैं उसका अब कैसे कर पाऊँगा मुकाबला, अब ये तो इम्पॉसिबल हो चुका है, इसीलिए अब मैं यहाँ से जा रहा हूँ। और यहाँ पे थैंक्स करता है जूडी को यहाँ लॉयड सब चीज़ के लिए, पर तभी यहाँ पर जूडी उसको रोक करके पीट देती है अच्छे से और कहती है कि तुम अगर ऐसा भागोगे यहाँ पे डरपोक की तरह तो तुम कैसे जियोगे आगे चल करके, और अगर तुम यहाँ से भाग जाते हो तो तुमको यहाँ पर एक दिन सुनने को मिलेगा कि तुमने एक ग्रेटेस्ट यहाँ पे स्वॉर्डमैन को हराया था जो कि मैं आगे चल के बनने वाली हूँ। और यहाँ पर जूडी उसको पीट पाट के चली जाती है और कहती है कि तुम्हारे लिए आज के लिए इतना बहुत अच्छा है, तुम एक बेकार के रीज़न के चलते यहाँ से जा रहे हो। और लॉयड उसको देखता ही रह जाता है और काफ़ी यहाँ पर सैड लग रहा होता है लॉयड। और जिसके बाद हमें दिखाया जाता है कुछ दिनों बाद का सीन, जहाँ पर यहाँ पर SWORDMASTER बैठे होते हैं और उसके सामने लीला लीडसन खड़ी होती है और यहाँ पे SWORDMASTER बोलते हैं कि ऐसा लगता है कि तुमको जो चाहिए था वो तुमको मिल चुका है, तो अब क्या तुम सेटिस्फाइड हो? जिस पे कि लीला बोलती है कि हाँ सर मैं सेटिस्फाइड हूँ, ये और ये इसलिए खुश नहीं हूँ कि मैं फर्स्ट प्लेस पर आई, मैं इसलिए खुश हूँ कि मुझे यहाँ पर आने का मौका मिला। तो यहाँ पे SWORDMASTER कहते हैं कि हाँ मैं देख सकता हूँ कि तुम काफ़ी खुश लग रही हो मिड टर्म से अब में। तो यहाँ पर यहाँ पे वापस थैंक करती है लीला कि आपके गार्डियंस की वजह से मैं इतना ग्रोथ कर पाई, जिसपे कि यहाँ पर फिर से थैंक्स करती है और यहाँ पे चली जाती है। और स्वॉर्ड मास्टर बोलते हैं, अहमद, अब दोबारा दूसरे बंदे को बुलाओ। और यहाँ पे तभी यहाँ पे लॉयड आ जाता है और यहाँ पे लॉयड बोलता है और यहाँ पे लॉयड से स्वॉर्ड मास्टर बोलते हैं कि तुम्हारा जो ग्रेड्स है वो काफ़ी फ्लोलेस है। मैं यहाँ पर यहाँ पे बात नहीं करूँगा फाइनल एग्ज़ाम के रिज़ल्ट के बारे में, पर तुमने जो हम लोग को ट्रेनिंग हॉल में दिखाया वो सच में आउटस्टैंडिंग था। एक इनफ था कि तुम दूसरों के मॉडल बन सकते हो। एक ऐसा बंदा जो काफ़ी अच्छे इम्प्रूव किया और साथ में बंद आके के और साथ में और बंदों को ग्रोथ करवाया। तुमने अपना जो जिद्दीनेस था उसको छोड़ दिया और तुमने अपने आप की सारी कमजोरियों को, सारे पॉइंट्स को, वीक पॉइंट्स को यहाँ पे अपनी स्ट्रेंथ में बदल दिया। और मैं पर्सनली तुमसे काफ़ी हाई एक्सपेक्टेशन रखता था, पर चलो कुछ भी हुआ। जिस पर कि यहाँ लॉयड सॉरी बोलता है और कहता है कि अब मेरे पास कॉन्फिडेंस नहीं है, जिसको सुन कर के स्वॉर्ड मास्टर बोलते हैं कि इसकी आंख देखो, ये ऐसा ही लग रही है जैसे कोई बुझी हुई कैंडल हो। और कहती है कि, और स्वॉर्ड मास्टर कहते हैं कि अब ऐसा लगता है कि मैं जो भी बोलूँगा ये बंदा सुनेगा नहीं। तो स्वॉर्ड मास्टर कहते हैं जैसा तुमको समझ में आए, जैसा तुम्हारा मन करे वैसा करो। और यहाँ लॉयड चला जाता और यहाँ स्वॉर्ड मास्टर बोलते हैं कि मैं सुन चा और मैं चाहता हूँ, स्वॉर्ड मास्टर बोलते हैं कि मैं होप करता हूँ कि ये एक ऐसी अपॉर्चुनिटी हूँ कि ये एक ऐसी अपॉर्चुनिटी ढूंढे जो इसका दिमाग बदल दे और ये वहाँ से जाए ना। जिसके बाद यहाँ पर रूम में अब आयरन आ जाता है और यहाँ पे स्वॉर्ड मास्टर बोलते हैं कि तुमने फाइनल एग्ज़ाम में काफ़ी अच्छा किया। ऑनेस्टली बताओ तो मैं काफ़ी सरप्राइज था क्योंकि तुमने जो तरह की स्वॉर्डमैनशिप दिखाई वो इतने कम टाइम में काफ़ी बहुत लोग नहीं कर पाते हैं। तो यहाँ पे थैंक्स बोलता है आयरन और यहाँ पे मास्टर बोलते हैं कि तुमको याद है ना हम लोग ने मिड टर्म में क्या बात किया था, जिसको सुन करके आयरन बोलता है कि हाँ। तो स्वॉर्ड मास्टर बोलते हैं कि मुझे ऐसा लगता है कि मैं तुमको मैं तुमको एक एडवाइस देना चाहता हूँ। उससे पहले मैं तुमसे एक क्वेश्चन पूछूंगा कि आखिरकार तुम्हारा रीज़न क्या है स्वॉर्ड को घुमाने का।